बेसिक लेवल की आखरी वीडियो बैलन्स शीट से संबन्दित थी उसमें हमने electronics house नाम की company में financial year 2020-21 में काम किया था और उस वर्ष के profit को capital account में transfer करते हुए उस वर्ष की accounting close कर दी थी यानि final accounts बना लिये थे अब हमें अगले वर्ष यानि 2021-22 जो की 1 अप्रेल 2021 से शुरू हो गया है उसमें काम करना है यहां समझने के लिए हम इसी company में आगे काम कर रहे हैं यहां आपको एक बात बता दें कि आपकी company का कोई भी financial year हो अगले financial year में काम शुरू करने का तरीका यही रहेगा चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं इसमें क्या समस्य आती है और उनको किस प्रकार से हल करेंगे सबसे पहले हम अपनी company electronics house ओपन कर लेते हैं देखिए यहां current period में 1 April 2020 से 31 March 2021 दिखाई पर रहा है यानि हम अपनी जो books close कर चुके हैं यह company उसी period में open हुई है जबकि आज तारीक है 1 April 2021 और हमने आज ही Lotus Electronics को 5000 रुपे नकत payment किया है तो आएए इसकी entry कर लेते हैं उसके लिए V प्रेस करेंगे देखिए payment voucher ही आ रहा है और हमें यही चाहिए सबसे पहले हम date में 1-4-21 यानि 1 April 2021 टाइप कर रहे है दिखिए यहां error आ रही है date cannot be above current period इसका ताथ पर यह है कि अभी इस company में जो current period है वो 31 March 2021 तक का है और आप उसके आगे की तारीख में entry नहीं कर सकते कई बार ऐसा भी हो सकता है कि आप date बदलकर पूरा transaction record कर ले और जब उस transaction को accept करने जाते हैं तब इस तरह का message आए तो इस समस्या का हल यह है कि आपको अपनी company का current period change करना होगा और यह काम आप चाहें तो यहीं पर alter और F2 keys को press करके कर सकते हैं या फिर gateway of tally पर जाकर current period change करना होगा हम यहां alter और F2 प्रेस करके from में 1 April 21 और 2 में 31 March 22 टाइप कर रहे हैं देखे current period change हो गया है हम वापस voucher पर चल कर entry कर लेते हैं date में हम 1 April 2021 ले रहे हैं DR में Lotus Electronics select कर रहे हैं amount में 5000 टाइप कर रहे हैं और यहां CR में cache select कर रहे हैं और अब यहां पर narration type कर रहे हैं अब enterprise करते हुए इस entry को accept कर लेते हैं देखे इस बार date का कोई error नहीं आया यानि हमारी entry सेव हो गई है अब हम जो भी entry करेंगे वह इसी current period यानि financial year 2021-22 में होगी यहां एक महत्वण बात का ध्यान रखें आपने current period में financial year कोई सा भी select किया हो पर reports जैसे की day book, ledgers, इत्यादी आप किसी भी financial year या किसी भी period की देख सकते हैं आये इसे दो उधारणों से समझ लेते हैं पहला उधारण हम पिछले financial year का cash का ledger open करके देखना चाहते हैं तो उसके लिए go to पर click कर रहे हैं यहां से ledger voucher select करेंगे list of ledgers में से cash select करेंगे देखे चालू वर्ष में एक अप्रेल 21 का cash का ledger open हो गया है अब F2 प्रेस करके पिछले वर्ष का period एक अप्रेल 20 से 31 March 21 टाइप करेंगे और enter press करेंगे यह देखिए cash का पिछले वर्ष का ledger open हो गया है एक और उधारण देख लेते हैं अब हम go to पर जाकर यहां से day book open कर लेते हैं alter और F2 प्रेस करें यह देखिए यहां पर तारीख एक अप्रेल 21 आ रही है जो की current financial year की है हम पिछले financial year के शुरू से लेकर इस current financial year की तारीख एक अप्रेल 21 तक की report देखना चाहते हैं तो यहां from में एक अप्रेल 20 टाइप कर रहे हैं और 2 में एक अप्रेल 21 ही रहने दे रहे हैं यानि इसमें पिछले वर्ष और चालू वर्ष दोनों की report दिखाई पढ़ रही है चलिए अब आगे बढ़ते हैं अब मान लीजिए हमें समाप्त हुए financial year में किसी voucher में कोई correction करना है या कोई नया voucher बनाना है तो यह करके देखते हैं यहाँ पर हमने पिछले financial year की तारीख 31 मार्च 21 है यह देखिए एरर आ रही है date cannot be below current period इसका तातपर यह है कि अभी इस company में जो current period 1 अपरेल 21 से शुरू हो रहा है उसके पहले की तारीख में entry नहीं कर सकते कई बार ऐसा भी हो सकता है कि आप date बदलकर पूरा transaction record कर लें और जब उस transaction को accept करने जाएं तब इस तरह का message आए ऐसे इस्थिति में आपको पिछले समाप्त हुए वर्ष का current period 1 अपरेल 20 से 31 मार्च 21 करना होगा तब ही आप यह entry कर पाएंगे अभी यह सब हमने केवल आपको समझाने के लिए किया था हमें पिछले financial year में कोई entry नहीं करना है एक और बात का ध्यान रखें नए financial year में एक भी transaction record करने के पाद आप टैली में जब भी यह company open करेंगे वो नए वर्ष में ही open होगी और आपको नए financial year में काम करने के लिए period change नहीं करना होगा यहाँ पर हम आपको trial balance और profit and loss account से जुड़ी हुई एक महत्वण बात बता देते हैं हमने आपको पहले भी कई बार बताया है कि वर्ष समाप्त होने पर हमारे income और expenses के खाते profit and loss account में चले जाते हैं और वे समाप्त हो जाते हैं यानि अगले वर्ष में नहीं आते हैं इसे समझने के लिए हम इस साल की opening trial balance open कर लेते हैं उसके लिए D प्रेस करें फिर D प्रेस करें और अब alter और F5 प्रेस करें फिर F12 प्रेस करके show opening balance को yes करें और show closing balance को no करके इस window को accept कर लें ये देखिए opening trial balance आ रही है इसमें सिर्फ liabilities और assets के ledgers के opening balances ही दिखाई पढ़ रहे हैं income और expenses के ledgers के कोई opening balance यहाँ पर नहीं आये हैं यहाँ आप ledgers के जो भी balances देख रहे हैं वे गए वर्ष के यानि पिछले वर्ष के closing balances ही हैं जो की अगले वर्ष में opening balance के रूप में आ गए हैं समझने के लिए हम आपको पिछले साल के balance sheet भी दिखा देते हैं यह देखिए सभी ledgers के नाम और उनके balance समान ही हैं कई बार accounts में ऐसा होता है कि हम एक ही nature के बहुत से transactions एक ही तारीख में अलग-अलग vouchers में record करते हैं यदि आप चाहें तो उन्हें एक साथ एक ही voucher में भी record कर सकते हैं ऐसी इस्थिती में ये compound entries यानि मिश्रित प्रविष्टियां कहलाती हैं और ऐसा करने से हमारा समय बचता है सरल शब्दों में compound entry का मतलब है कि दो या दो से अधिक transactions की entry एक ही voucher में करना इस काम को आगे हम अलग-अलग vouchers का उप्योग करते हुए समझेंगे हम 2 April 2021 को State Bank of India के अपने खाते में जमा कर रहे हैं पहला अशोक Enterprises से हमें HDFC Bank का 5000 रुपए का चेक dated 2 April 2021 प्राप्त हुआ जिसका नंबर 123456 है दूसरा आशो ट्रेडर से अलाहबाद बैंक का 2000 रुपए का चेक dated 2 April 2021 प्राप्त हुआ जिसका नंबर 456789 है तीसरा मोहन ट्रेडर से Bank of India का 11,000 रुपए का चेक dated 2 April 2021 प्राप्त हुआ जिसका नंबर 222333 है जैसा कि आप सभी जानते हैं ये तीनों एंट्रीज रिसीट वाउचर से संबंधित हैं इन तीनों में हमें चेक देने वाली पार्टीज को क्रेडिट करना होगा और बैंक अकाउंट को डेबिट करना होगा आपके जानकरी के लिए बता दें कि इस वीडियो में हम जिसे हमने पिछली वीडियो फाइनेशल एर कैसे बदलते हैं मैं बदल कर 2021-22 कर दिया है आप चाहें तो ये काम अपनी किसी पुरानी कंपनी या नई कंपनी बना कर भी कर सकते हैं टेली में वाउचर के लिए वी प्रेस करें और रिसीट वाउचर के लिए एफ सिक्स प्रेस करें एफ टू प्रेस करके डेट चेंज करें पर्टिकुलर में नीचे क्रेडिट आ रहा है हम पहली पार्टी अशोक इंटरप्राइस से सिलेक कर रहे हैं यहां credit में उससे जिस राशी का चेक प्राप्थ हुआ है वो amount टाइप करें enter प्रेस करें देखिए यहां debit आ रहा है अब चूंकि हमें दूसरी पार्टी को भी credit करना है तो यहां credit के लिए c टाइप करें और enter प्रेस करें यह देखिए cr लिखा हुआ आ रहा है अब हम दूसरी पार्टी सेलेक करेंगे उसका amount डालेंगे इसी तरह तीसरी पार्टी भी सेलेक कर लेंगे उसका amount भी टाइप कर लेंगे हमने तीनों पार्टी के account credit में ले लिये हैं अब enter प्रेस करें यहां debit आ रहा है और हमें bank को debit ही करना है enter प्रेस करके आगे बढ़ें bank account सेलेक करें देखिए bank के नाम के आगे debit में तीनों पार्टी इसका total amount आ रहा है enter प्रेस करें bank location स्क्रीन आ रही है और नीचे laser name में पहली पार्टी का नाम भी आ रहा है एंटर प्रेस करके आगे बढ़ें, अमाउंट में टोटल अमाउंट आ रहा है, हमें इसे बदल कर उस पार्टी से प्राप्त होने वाले चेक का अमाउंट डालना होगा, और फिर Enterpress करें Instrument number में Check का number डाले Instrument date डाले Bank के आगे Bank का नाम सेलेक करें देखिए ऐसा करते ही हम अगली लाइन में आगए है पर इसमें नाम पहले वाली पारटी का ही आ रहा है इसे बदलने के लिए Backspace की प्रेस करें, List of Lages में से दूसरी पार्टी का नाम सेलेक्ट कर लें, अब Check सेलेक्ट करते हुए आगे बढ़ें, अब तीसरी पार्टी से प्राप्त Check की डिटेल्स भी डालें, यहाँ Narration टाइप कर दें, अब इस ट्रांजेक्शन को सेव कर लें, अब हम देखते हैं दूसरा उदारन, हमने एक मई को दो पैमिंट्स किये हैं, पहला हमने श्रीविका सींग को मा मई 2021 का ओफिस का किराया 5000 रुपे नगत दिया है, और दूसरा अपने करमचारी पवन वर्मा को मा अप्रेल 2021 का वेतन 5000 रुपे नगत दिया है, यह तो आप जानते ही हैं कि यह दोनों एंट्रीज पेमिंट वाउजर्स की हैं, इसमें रेंट और सैलरी तोनों ही अकाउंट डेबिट होंगे और कैश अकाउंट क्रेडिट होगा, आईए इनकी भी कंपाउंट एंट्री कर लेते हैं, उसके लिए F5 प्रेस करें, F2 प्रेस करके डेट चेंज करें, डेबिट में हम पहले रेंट पेज सेलेक्ट करेंगे, अमाउंट डालेंगे, अब एंटर प्रेस करके आगे बढ़ने से पहले हमें इसकी नरेशन डालनी होगी, उसके लिए More Details पर क्लिक करें, Show More पर जाकर एंटर प्रेस करें, List of More Details में से लेजर नरेशन सेलेक्ट करें, यहाँ पर रेंट से संबंधित नरेशन टाइप करें, एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ें, यहाँ क्रेडिट आ रहा है, हम दूसरे अकाउंट को भी डेबिट करना चाहते हैं, तो उसके लिए D प्रेस करके एंटर प्रेस करें, ऐसा करते ही DR आ जाएगा, यहाँ Salary का लेजर सेलेक्ट करें, Amount डालें, और पहले बताए तरीके से नरेशन टाइप करें, और आगे बढ़ें, अब यहाँ पर CR आ रहा है और हमें यही चाहिए, एंटर प्रेस करके आगे बढ़ें, कैश सेलेक्ट करें, देखें एक रेडिट में टूटल अमाउंट आ रहा है, आप चाहें तो उपर दोनों अलग-अलग नरेशन्स डालने की बजाए, यहाँ दोनों की इकठी नरेशन भी डाल सकते हैं, अब इस ट्रांसिक्शन को सेव कर लेते हैं, अभी हमने लेजर के साथ जो नरेशन डाली है, वो कैसे दिखाई पड़ती हैं, आइए देख लेते हैं, गोटू पर क्लिक करें, अब यहाँ लेजर वाउचर्स सेलेक करें, यहाँ से रेंट पेट सेलेक करें, एफट्वल प्रेस करके, शो नरेशन को यस करें, और विंडो को एक्सेप कर लें, यह देखिए, हमने जो नरेशन डाली थी, वो यहाँ दिखाई पड़ रही है, अब देख लेते हैं तीसरा उधारन, 31 मई 2021 को व्यापार के स्वामी ने अपने व्यापार में एक लाख रुपए नकद लगाए, साथ ही वो आफिस में उप्योग के लिए 50,000 रुपए का फरनीचर भी लाया, ध्यान रखें व्यापार का स्वामी नकदी या फरनीचर जो भी व्यापार में लगाता है, वो उसकी क्यापिटल होती है, आई अब देखते हैं कि ये ट्रांजिक्शन्स किन वाउचर में रिकॉर्ड होना है और क्यूँ, व्यापार का स्वामी जो नकदी लाया है, उसकी एंट्री तो हम रिसीट वाउचर में कर सकते हैं, अब सवाल है, जो फरनीचर लाया है, उसकी एंट्री कौन से वाउचर में होगी, फरनीचर लाया है, तो क्या इसकी एंट्री पेमिंट वाउचर में हो सकती है, नहीं हो सकती, क्योंकि पेमिंट वाउचर में एक लेजर कैश या बैंक का होता है, और यहां हमने किसी तरह का payment नहीं किया है दूसरी बात क्या इसकी entry purchase voucher में हो सकती है नहीं क्योंकि purchase voucher में सिर्फ उन items की entry होती है जिनका हम व्यापार करते हैं हम तो ये furniture office उप्योग के लिए लाए है अब सवाल ये कि इसकी entry कौन से voucher में होगी तो आपको याद होगा हमने बताया था कि जिस entry को हम tally के किसी voucher में नहीं कर पाते हैं वो entry journal voucher में होती है तो अब यहां पर ये निश्चित हो गया कि हम cash की entry receipt voucher में और furniture की entry journal voucher में कर सकते हैं पर यदे आप इन दोनों की entry एक साथ करना चाहते हैं तो जर्नल वाउचर में कर सकते हैं तो F7 प्रेस करके journal voucher पर चलते हैं ये देखिए journal voucher open हो गया है F2 प्रेस करके date change करें चूंकि cash और furniture दोनों business में आ रहे हैं हमें cash account और furniture account दोनों को debit करना होगा और capital account को credit करना होगा अब यहां हम narration type करके इस entry को accept कर लेते हैं अब देखते हैं चौथा उधारण 2 जून 2021 को व्यापार के स्वामी ने अपने personal यानि नीजी उपयोग के लिए 5000 रुपए cash और एक sony tv 20 इंच जिसका खरीद मुल्य 20,000 रुपए है लिए यहां पर हम आपको बता दें कि जब व्यापार के स्वामी अपने नीजी खर्च के लिए नकदी या व्यापार की कोई वस्तू जिसका की वो व्यापार कर रहा हो या फिर कोई assets जैसे की office का पुराना furniture भी हो सकता है नीजी उपयोग के लिए लेते हैं तो उसका amount drawing account में debit किया जाता है और वर्ष के अंत में drawing account का जू भी balance होता है उसे इकठा capital account में transfer किया जाता है यानी capital account को debit करके drawing account को credit किया जाता है ध्यान रखे drawing account का ledger capital account group की अंतरगत बनाया जाता है चलिए अब आपस transactions पर चलते हैं यदि हम चाहें तो इसके दू transactions अलग-अलग record कर सकते हैं पहला व्यापार के स्वामी ने जो cash withdraw की है उसके लिए drawing account debit और cash account credit होगा और ये entry payment voucher में होगी दूसरा स्वामी ने टीवी लिया है तो इस entry में एक तो drawing account debit होगा पर सवाल ये है कि दूसरा account कौन सा है जो हमें credit करना होगा तो यहां हम आपको बता दे कि यदि हम जिस वस्तू का व्यापार करते हैं उसको personal use के लिए लेते हैं तो उसको purchase में से कम करना होता है यानि कि यहां purchase account को credit करना होगा अब इसी transaction में दूसरा सवाल उठता है कि ये entry कौन से voucher में होगी हम purchase account तो credit करना चाहते हैं पर purchase voucher में सिर्फ आए हुए माल की entry होती है गए हुए की नहीं ऐसे इस थिति में इस entry को हमें journal voucher में करना होगा अब यदि आप ये दोनों entries अलग-अलग करने की बजाए एक साथ करना चाहते हैं तो journal voucher में कर सकते हैं और वो entry इस प्रकार होगी जर्नल वाउचर पहले से ही open है एफ टू प्रेस करके date चेंज करें डेबिट में हमें drawing account चाहिए जो की बना हुआ नहीं है तो हम alter और c प्रेस करके drawing account बना लेते हैं ये बनेगा capital account group के अंतरगत यहाँ debit amount में हमें दोनों का total amount डालना होगा credit में पहले सेलेक करेंगे cash account पर cash का पहला अक्षर टाइप करने के बाद भी यहाँ cash account नहीं दिख रहा है उसका कारण है कि prior journal voucher में cash या bank account का उप्योग नहीं होता है इसके लिए हमें show more पर जाकर enterprise करना होगा यह देखिए अब cash account दिखाई पढ़ रहा है हम इसे सेलेक कर लेते हैं यहाँ amount डाल देंगे enterprise करें यहाँ credit ही रहने दें यहाँ purchase account सेलेक करें देखिए ऐसा करते ही inventory allocation screen आ रही है यहाँ name of item में space bar प्रेस करें अब हमने जो item अपने नीजी उपयोग के लिए लिया है उसका नाम सेलेक करेंगे इसके बाद यहाँ उसकी quantity डालें ध्यान रखें जिस rate से आपने माल खरीदा होगा आपको वही rate यहाँ पर डालना चाहिए यह देखिए यहाँ वही rate आ रहा है जिसमें हमने माल खरीदा था enterprise करते हुए आगे बढ़ें narration type करें अब इस screen को accept कर लें इस तरह के कई ऐसे transactions होते हैं जिनने आप एक साथ इकठा record कर सकते हैं और अपने transaction record करने की गति को बढ़ा सकते हैं व्यापार या website में जब भी कोई वित्तिय यानि financial transactions होते हैं तो उनका record रखने के लिए हमें उन्हें कहीं लिखना होता है संसार भर में इसके लिए अलग-अलग पथतियां हैं जिनमें सबसे महतपून और scientifically proven है double entry system यानि दोहरा लेखा प्रणाली जैसा कि नाम से ही सपष्ट है इसमें प्रत्येक लेंदेन दो खातों को प्रभावित करता है एक खाता पाने वाला होता है और दूसरा खाता देने वाला और इसमें प्रत्येक लेंदेंग के लिए समान राशी एक खाते के नामपक्ष यानि debit side और दूसरे खाते में जमापक्ष यानि credit side में लिखी जाती है जैसे हमने 2 मई 21 को lotus electronics को 10,000 रुपए नकद दिये इस transaction में दो खाते प्रभावित हुए हैं lotus electronics और cash का खाता जब हम इस transaction की entry करेंगे तो वो इस प्रकार होगी यहां आप देख रहे हैं दो खाते प्रभावित हुए हैं जिसमें पाने वाला lotus electronics है और देने वाला cash account है एक खाते को debit किया गया है और दूसरे खाते को credit किया गया है साथ ही दोनों पक्षों में जो राशी लिखी गई है वो भी समान है आपको याद इला दें कि double entry system के आधार पर ही हमने receipt voucher, payment voucher और journal voucher में transactions record करना सिखाया है आगी समझने के लिए इसी entry को हम payment voucher में करके देख लेते हैं यहां पर हमने अपनी company electronics house open कर ली है आप चाहे तो ये काम अपनी किसी पुरानी company में या नई company बना कर कर सकते हैं वाउचर के लिए V प्रेस करें अब payment voucher के लिए F5 प्रेस करें date change करें यहां DR में lotus electronics लेंगे अब CR में cash लेंगे वाउचर में अभी हमने जो entry की वो double entry mode कहलाता है इसे हम change mode पर click करके confirm कर लेते हैं यह देखें double entry selected है अब हम single entry पर जाकर enter press कर रहे हैं अब आप देख सकते हैं कि यह voucher single entry mode में आ गया है यहां पर भी दोनों लेजर्स के नाम आ रहे हैं सिर्फ पहले जो DR और CR लिखा हुआ दिखाई पढ़ रहा था अब वो दिखाई नहीं पढ़ रहा है हम वापस control और H प्रेस करके double entry सेलेक कर रहे हैं यह देखें हम वापस पहले वाली स्थिती में आ गए हैं अब इस entry को save कर लेते हैं कहने का ताथ पर यह है कि single entry mode और double entry mode दोनों एक ही हैं दोनों में दो पक्ष प्रभावित होते हैं दोनों double entry system पर आधारित हैं सिर्फ दिखाने का तरीका अलग-अलग है अब सवाल यह उठता है कि फिर इससे फायदा क्या है तो चलिए वो भी देख लेते हैं जब आपके सामने कोई transaction होता है जैसे हमने Lotus Electronics को 10,000 रुपए नगत दिये यहाँ पर यह तो आसानी से समझ में आ रहा है कि दो खाते प्रभावित हुए हैं Lotus Electronics और Cash का पर यह समझ नहीं आ रहा कि इसमें कौनसा पक्ष डेबिट करना होगा और कौनसा credit Double Entry Mode में यह मालूम होना ज़रूरी है तब ही आप Entry कर सकते हैं बस इसे समस्या का समाधान है Single Entry Mode इसमें डेबिट क्रेडित का जंजट नहीं होता यहाँ हम आपको एक महतुपून बात बता दें कि Single Entry Mode सिर्फ Receipt Voucher, Payment Voucher और Contra Voucher में ही होता है आईए इस पर काम करके देखते हैं समझने के लिए हम कुछ transactions को एक एक करके देख लेते हैं पहला transaction है 2 June 2021 को हमने श्री विकास सींग को माह जून 2021 का ओफिस का किराया 5000 रुपे नकत दिया पहली बात इस transaction से सपश्ट है कि यह Payment से संबंधित है दूसरी बात इसमें प्रभावित होने वाले दो पक्ष है cash account और rent paid आया single entry mode में यही entry कर लेते हैं यहां अभी Payment Voucher open है और यही हमें चाहिए अब Ctrl और Edge प्रेस करेंगे और Single Entry सिलेक कर लेते हैं सबसे उपर date में दो जून टाइप कर रहे हैं account के आगे blank आ रहा है हम Space बार प्रेस कर रहे हैं यह देखे list of ledger accounts आ रही है इसमें सिर्फ cash और bank के ledger से दिखाई पड़ रहे हैं debit और credit कहीं लिखा नहीं है इसलिए कोई confusion नहीं हम cash सिलेक कर रहे हैं देखिए ऐसा करते ही हम particular में आ गये हैं यहां Space बार प्रेस करें यह देखिए list of ledger accounts आ रही है हम इसमें से rent paid सिलेक कर रहे हैं यहां पर amount डालें अब यहां narration type करें अब इस entry को save कर लें दूसरा उधारन हमने 1 जुलाई को दो payments किये हैं पहला अपने कर्मचारी पवनवर्मा को माह जून 2021 का वेतन 5000 रुपे नकद दिया है और दूसरा हमने श्रीविकास सिंग को जुलाई माह 2021 का ओफिस का किराया 5000 रुपे नकद दिया है पहली बात ये दोनों transactions payment से संबन दिते हैं दूसरी बात इन दोनों में payment नकद किया गया है तथा जिन्हें payment किया गया है उनमें एक लेजर salary का और दूसरा rent का है आए इसके भी entry कर लेते हैं entry करने से पहले हम आपको कुछ बताना चाहते हैं इस entry को हम यहां compound entries की तरह कर रहे हैं इसके अधिक जानकारी के लिए आप हमारी इससे पहले वाली compound entries की वीडियो देख लें compound entries के बारे में सीख कर आप तेजी से transactions record कर पाएंगे चलिए entry कर लेते हैं उसके लिए सबसे उपर date में एक जुलाई टाइप कर रहे हैं account के आगे blank आ रहा है हम space bar press कर रहे हैं यह देखे list of ledger accounts आ रही है और इसमें सिर्फ cash और bank के ledger से दिखाई पड़ रहे हैं debit or credit का कोई confusion नहीं हम cash select कर रहे हैं particular में space bar press करें list of ledger accounts आ रही है हम इसमें से salary select कर रहे हैं यहाँ पर amount डालें enter press करें यहाँ rent paid select करें उसका amount डालें यहाँ पर narration type करें अब इस entry को save कर लें तीसरा उदारन हम दे मालवा trading company देवास का जो माल बिकवाया था 2 अगस 2021 को हमें उसका commission 5000 रुपए HDFC bank के check number 616161 dated 2 अगस 2021 से प्राप्त हुआ जिसको हमने clearing के लिए अपनी bank of India में deposit किया पहले बात इस transaction से इस पर्ष्ट है यह receipt voucher से संबंदित है दूसरी बात इसमें प्रभावित होने वाले दो पक्ष है bank account और commission receive आए single entry mode में यह entry कर लेते हैं receipt voucher के लिए F6 प्रेस करें date change करें account के आगे blank आ रहा है space bar प्रेस करेंगे यह देखें list of ledger accounts आ रही है और इसमें सिर्फ cash और bank के ledgers दिखाई पड़ रहे हैं debit और credit का कोई confusion नहीं हम bank of India select कर रहे हैं particular में space bar प्रेस करें list of ledger accounts आ रही है हम इसमें से commission received select कर रहे हैं यहाँ पर amount डालें अब enter प्रेस करते हुए आगे पढ़ें यह देखें bank allocation screen आ रही है यहाँ पर जरूरी details दे दें अब यहाँ narration type करें और इस entry को save कर लें चौथा उदारण 1 सितंबर 2021 को हमने 5000 रुपए state bank of India में नकट जमा किये पहली बात इस transaction से सपश्ट है यह contra voucher से संबंदित है दूसरी बात इसमें प्रभावित होने वाले दो पक्षें cash और state bank of India आये single entry mode में यह entry कर लेते हैं Contra voucher के लिए f4 प्रेस करें date change करें Account के आगे blank आ रहा है space bar प्रेस करेंगे यह देखें list of leisure accounts आ रही है इसमें cash के साथ bank के सभी ledgers भी दिखाई पड़ रहे हैं आप confusion यह कि यहां कौन सा ledger select करेंगे cash का या bank का तो यहां आपको ध्यान रखना होगा कि जिसको हम दे रहे हैं वो ledger यहां select करना होगा जो कि यहां पर state bank of India का है particular में space bar प्रेस करें list of ledger accounts आ रही है इसमें हमें वो ledger select करना होगा जो दे रहा है जो कि यहां पर cash का है ध्यान दें अभी bank का balance 20,000 आ रहा है जैसे ही हम यहां amount डाल कर enterprise करेंगे तो bank का balance बढ़ जाएगा क्योंकि हम bank में रुप्या डाल रहे हैं और इसी के साथ cash का balance कम हो जाएगा क्योंकि cash कम हो रहा है हम यहां amount डाल कर enterprise कर रहे हैं देखिए bank का balance बढ़ गया है और cash का balance कम हो गया है इससे ये स्पष्ठ हो गया कि हमने दोनों ledger सही select किये हैं अब enterprise करते हुए आगे बढ़ें bank location screen आ रही है और उपर उसी bank का नाम आ रहा है जिसमें हमने रुप्या जमा किया है और नीचे transaction type में cash लिखा है enterprise करें यह देखिए cash denomination screen आ रही है इसमें आपने जिस तरह के note bank में जमा किये हैं उनकी details देना है जैसे कि हमने 100 रुपय वाले 50 note जमा किये हैं तो हम enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे और 100 के आगे 50 type कर देंगे और फिर enterprise करते हुए आगे बढ़ जाएंगे यहाँ narration type करें अब इस entry को save कर लें मालीजे आपके computer को आपके अलावा और भी कई लोग उप्योग करते हैं और आप चाहते हैं कि teleprime में बनाई हुई किसी company को बगेर आपकी अनुमती के कोई open ना कर सके तो उसके लिए आपको उस company में security control अक्टिवेट करना होगा ऐसा करने से जिसको भी आप password देंगे केवल वही उस company को open कर पाएगा security control हम teleprime में नई company बनाते समय या पहले से बनी हुई किसी भी company में enable कर सकते हैं आईए पहले देखते हैं कि नई company बनाते समय security control कैसे देते हैं हमने tally open कर लिया है अब यहां नई company बनाने के लिए create company पर जाकर इंटरप्रेस करें हम national traders के नाम से company बना रहे हैं नई company कैसे बनाते हैं यह हम आपको company creation वाली वीडियो में बता चुके हैं देखिए इस screen पर हमें कहीं भी security control का option नहीं दिख रहा है उसके लिए हम F12 प्रेस करके configuration पर जाएंगे यह देखिए हमारे सामने configuration window आ गई है इसमें हमें तीसरे option use user access control को yes करना होगा अब इसे control और A keys प्रेस करके accept कर लेते हैं देखिए अब हमें security hiding के अंतरगत control user access to company data option दिखाई दे रहा है इसे भी हम yes कर लेते हैं ऐसा करते ही हमें कुछ और options दिखाई देने लगे हैं इसमें सबसे पहले username दिखाई दे रहा है इसमें हम जो भी username रखना चाहते हैं वो हमें type करना होगा हम admin type कर रहे हैं इसके बाद password वाला option है इसमें आप जो भी password बनाना चाहते हैं वो type करें हम ABCD type कर रहे हैं अब enter press करें confirm password में उपर दिये गए password को फिर से type करके enter press करें enter press करते ही देखे एक warning आ रही है जिसमें कहा गया है कि अगर आप अपनी company का password भूल जाते हैं तो आप इस company के data को access नहीं कर सकेंगे ध्यान रखें username या password दोनों में से कुछ भी भूल जाने पर आप company open नहीं कर पाएंगे इसलिए username और password ऐसा दे जो आपको हमेशा याद रहे अब enter press करते हुए आगे बढ़ें और इस screen को accept कर लें एसा करते ही आपके सामने एक pop-up window आ गई है जिसमें ऊपर आपको company का नाम दिखाई दे रहा है और नीचे username और password मांगा जा रहा है हमने जो username और password बनाया है वो डाल देते हैं अब enter press करेंगे देखे company created successfully का message दिखाई दे रहा है अब हम control और A keys को press करके इस screen को accept कर लेते हैं यह देखे company open हो गई है और हम gateway of tally पर आ गए हैं अब यदि आप कुछ काम करना चाहते हैं तो कर सकते हैं तो इस तरह आपने जाना कि नई company बनाते समय security control कैसे activate करते हैं अब माल लिजे आपकी company पहले से ही बनी हुई है और उसमें security control enable नहीं है तो देखते हैं उस company में security control कैसे enable करेंगे सबसे पहले आपको उस company को open करना होगा जिसमें आपको security control enable करना है समझने के लिए हम alter और F3 keys को press करके अपनी पुरानी company electronics house को open कर रहे हैं अब security control के लिए यहाँ पर company menu पर click करना होगा या alter और K keys को press करना होगा अब यहाँ से configure के अंतरगत security option पर जाकर enter press करें या फिर इसकी shortcut की e-press करें ऐसा करते हैं आपको tally में जितनी भी company खुली हुई होगी उनकी list दिखाई देगी हम electronics house को select कर रहे हैं company select करते ही security and user access की एक छोटी window दिखाई देगी इसमें control user access to company data जो की अभी no है उसे yes करना होगा अब enter press करें ऐसा करते ही username और password पुछा जाएगा हम पहले की तरह ही इस company के लिए भी username और password बना लेते हैं अब enter press करेंगे यहाँ email id for browser access में none select करके आगे बढ़े और enter press करते हुए इस screen को accept कर लें चले अब इस company को पहले control और F3 press करके shut कर देते हैं और फिर alter और F3 press करके company को open करके देख लेते हैं कि password set हुआ है या नहीं देखे company select करते ही username और password मागा जा रहा है इसका मतलब यह कि इस company में भी security control ठीक से काम कर रहा है चले हमने जो username और password बनाया है वो डाल देते हैं अब enter press करेंगे यह देखे company open हो गई है और हम gateway of tele पर आ गए हैं चले अब हम आपको बताते हैं किसी company के security password को change करना माल लेजिए किसी भी कारण से आप अपना password change करना चाहते हैं तो देख लेते हैं कि यह काम कैसे किया जा सकता है अब हम gateway of tele पर हैं पासवर्ट चेंज करने के लिए हमें company menu पर जाना होगा उसके लिए alter और k कीज को press करेंगे यह देखें यहां पर user management के अंतरगर change password दिखाई दे रहा है उस पर जाकर enter press करें या उसका shortcut p press करें देखें change password की screen आ गई है इसमें old password में आप अभी जो password है वो डालें enter press करें अब new password में आप जो नया password बनाना चाहते हैं वो type करें अब enter press करें अब यहां confirm new password में confirmation के लिए फिर से नया password डालें और इस window को accept कर लें अब आप चाहें तो इस company को shut करके फिर से नया password से open करके देख सकते हैं और confirm कर सकते हैं कि password change हुआ या नहीं चलिए अब हम आपको बताते हैं कि यदि आप किसी कारण से username और password एक साथ change करना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं उसके लिए आपको अपनी company के screen पर रहते हुए alter और k की इसको press करना होगा फिर security option पर जाने के लिए e press करना होगा यहां पर company select करें हम national traders select कर रहे हैं तेखे ऐसा करते ही security and user access की window open हो गई है जिसमें हमारे द्वारा से लेक के गई company का नाम भी आ रहा है अब यहां से हमें backspace press करते हुए username पर जाना होगा अब यहां हम नया username type कर देते हैं enter press करके आगे बढ़ें पासवर्ड में नया पासवर्ड टाइप करें उसके बाद confirm पासवर्ड में भी नया पासवर्ड डालें अंत में old पासवर्ड में आपका जो पुराना पासवर्ड है वो टाइप करेंगे यहां email id for browser access में none select करके आगे बढ़ें और enter press करते हुए इस screen को accept कर लें अब आप जाए तो इस company को shut करके फिर से नय यूजर नेम और पासवर्ड से open करके confirm कर सकते हैं कि वो ठीक से काम कर रही है या नहीं चलिए अब देखते हैं कि किसी company में security control enable है यानि चालू है तो उसे कैसे remove कर सकते हैं अभी हम gateway of tally पर है security control remove करने के लिए हमें company menu पर जाना होगा उसके लिए alter और k की इसको press करें अब यहां configure के अंतरगत security option के लिए उसकी shortcut की e press करें ऐसा करते ही tally में जितनी भी company खुली हुई होंगी उनकी list दिखाई देगी हम उस company को select कर लेंगे जिसका security control remove करना चाहते हैं company select करते ही security and user access की screen दिखाई देगी इसमें control user access to company data जोकी अभी yes है उसे no कर दे और अब enter press करें ऐसा करते ही आपसे current यानि existing password पुछा जाएगा password डाल कर enter press करें यहां email id for browser access में none select करके enter press करते हुए इस screen को accept कर लें आप चाहें तो इस company को shut करके फिर से open करके देख सकते हैं ऐसा करते समय आपको password नहीं डालना होगा जिसका आरत होगा password remove हो गया है इस topic को समझनी के लिए हमने अपनी एक company open कर ली है इसमें हम जिस तरह काम करके बता रहे हैं ठीक उसी तरह आप भी अपनी company में काम कर सकते हैं चलिए पहले समझते हैं कि groups और subgroups की आवशक तक क्यों होती है पहले हमारा website छोटा था तो हमारे पास कुछ ही customers थे पर अब हमारा website बड़ा होता जा रहा है अब हमारे customers उत्तरप्रदेश, मध्यप्रदेश और महराश्र में भी है शुरू से हम अपने सभी customers के ledgers sundry data group के अंतरगत बना रहे हैं आए पहले एक बार group समरी के द्वारा sundry data यानि सभी देंदारों की report देख लेते हैं अभी हम gateway of tally पर हैं Reports के अंतरगत, display more reports के लिए d press करें यहां account books के लिए a press करें अब group summary के लिए g press करें लिस्ट of groups आ रही है यदि आप सभी groups की report एक साथ देखना चाहते हैं तो primary select करें या फिर जिस group की report देखना चाहते हैं उससे select करें हम sundry data select कर रहे हैं देखें sundry data's group के report आ रही है यहां हम आपको बता दें कि समझने में आसानी हो इसलिए हमने अपनी सभी customers के नाम के साथ उनकी city और state के नाम भी लिख दिये हैं नाम के आखिर में उनके closing balance भी दिखाई पढ़ रहे हैं इस report के बारे में हम आपको आगे विस्तार से समझाएंगे अभी हम इस report में सिर्फ मध्य प्रदेश की customers की details चाहते हैं तो उसके लिए हमें इस report में से मध्य प्रदेश के customers की details को चाट कर अलग कहीं लिखना होगा ऐसी स्थिती में हमें इस काम को करने में समय लगेगा और यदि कर भी लेंगे तो गलती होने की संभावना बनी रहेगी यदि हम इस तरह के काम को बगैर गलती के शिगरता से करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें sundry data's group के अंतरगत उत्तरप्रदेश, मध्यप्रदेश और महराश्र के अलग-अलग groups बनाने होंगे और उनके अंतरगत customers के ledgers बनाने होंगे और यदि पहले से ही ledgers बने हुए हैं तो उन ledgers को alter करके उन्हें संबंधित प्रदेश के ग्रुप के अंतरगत लाना होगा आये इसे हम एक चार्ट की सहयता से समझ लेते हैं यहां हमने sundry data's group के अंतरगत, UP customers, MP customers और महराश्र customers के state-wise तीन अलग-अलग groups बनाए हैं और उनकी अंतरगत हमें संबंधित क्षेत्र के customers के ledgers भी लाना होंगे ध्यान रखे हम जिस तरह से state के groups बना रहे हैं आप चाहें तो अपने area के salesmen के हिसाब से भी अलग-अलग groups बना सकते हैं इसे ये होगा कि हम आसानी से ये देख सकेंगे कि किस salesmen के द्वारा कितनी उधारी आना है आगे बढ़ने से पहले हम आपको यात इला दें कि हमने basic level की video number 25 में बताया था कि inventory यानि stock के लिए stock group और subgroup के आवशकता क्यों होती है और इन्हें कैसे बनाते हैं और video number 26 में बताया था कि stock groups को alter और delete कैसे करते हैं ठीक उसी तरह आप lasers के लिए बनाए गए groups पर भी काम कर सकते हैं तो आएए पहले groups बना लेते हैं groups बनाने के दो तरीके हैं पहला है single group बनाना इसे हम इसी वीडियो में आगे समझेंगे और दूसरा है multiple groups बनाना इसके द्वारा हम एक बार में बहुत से groups बना सकते हैं उसके लिए master के अंतरगत चार्ट ओफ अकाउंट्स पर जाएं group पर जाकर enter प्रेस करें यहां multi master के लिए alter और h प्रेस करें multi create selected है enter प्रेस कर दें under group में sundry data select करें क्योंकि हमें इसी group में subgroup बनाने है यहां name of groups में उन groups के नाम टाइप करें जो आप बनाना चाहते हैं इसी तरह आप उपर select किये गए group में कितने भी subgroups बना सकते हैं आखिर में control और A प्रेस करके screen को accept कर लेते हैं देखे स्क्रीन को accept करते ही हम chart of accounts पर आ गए हैं यहां हमारे द्वारा बनाये गए सभी groups sundry data group के अंतर का दिखाई दे रहे हैं अब हमें पहले से बने सभी customers के layers को alter करके संबंधित group में लाना होगा layers में alteration करना हम आपको detail में अपनी video number 17 में बता चुके है layers में एक साथ alteration करने के लिए chart of accounts पर जाएं यहां layers selected है एंटर प्रेस करें यहां multi master के लिए alter और h प्रेस करें अब multi alter पर जाकर एंटर प्रेस करें अब यहां हमें वो group से लेक्ट करना होगा जिसके अंतरकत बने layers में हम alteration करना चाहते हैं हम sundry data select कर रहे हैं यहां multi laser alteration screen आ रही है और name of laser में सभी customers के नाम आ रहे हैं और उनके आगे under में वे किस group में बने हैं उस group का नाम आ रहा है हमें group change करना है तो एंटर प्रेस करके आगे बढ़ेंगे अब अंडर में जिस state का वो customer है वो group select करेंगे जैसे कि अक्षे enterprises महराष्ट का customer है तो यहां हम महराष्ट customers select कर रहे हैं इसी तरह हम सभी customers के group बदल लेते हैं देखिए हमने सभी customers के groups बदल दिये है अब इस screen को accept कर लेते हैं आए अब फिर से sundry data's group की report देख लेते हैं डीटेल रिपोर्ट देखने के लिए alter और F5 कीज को प्रेस करें यह देखिए sundry data's की report आ रही है इसमें किस state में किस customer से क्या लेना है यह सपश्ट दिखाई पढ़ रहा है अब यदि आप सिर्फ किसी एक ही state की report देखना चाहते हैं तो F4 प्रेस करके उस group का नाम सेलेक करें हम MP customers group सेलेक कर रहे है देखिए ऐसा करते ही हमें सिर्फ MP customers की details मिल गई है अमान लीजिये हम चाहते हैं कि हमारे मुंबई में बहुत से customers हैं इसलिए उनकी यानि मुंबई customers की report अलग से भी दिखे और महराश्र customers के साथ भी दिखे तो उसके लिए हमें मुंबई customers के नाम से एक सब ग्रुप महराश्र कस्टमर्स ग्रुप के अंतरगत बनाना होगा चलिए बताते हैं कैसे ये काम हम सिंगल ग्रुप creation की साहता से कर रहे हैं हम Gateway of Tally पर हैं Master के अंतरगत create पर जाएं ग्रुप already selected है, enter press करेंगे नाम में आप जो ग्रुप बनाना चाहते हैं उसका नाम टाइप करें हमने टाइप किया Mumbai customers enter press करके आगे बढ़ें अंडर में वो ग्रुप सेलेक्ट करें जिसके अंतरगत आप ये ग्रुप बनाना चाहते हैं हम महराश्र कस्टमर्स सेलेक कर रहे हैं अब control और a प्रेस करके इसे accept कर लेते हैं Mumbai customers ग्रुप बनाने के पाद हमें पहले बताए अनुसार हमारे Mumbai के सभी customers के जो lasers हैं उनके ग्रुप बदलना होंगे हम सिर्फ Mumbai के customers के lasers के ग्रुप महराश्र कस्टमर्स से बदल कर Mumbai customers कर रहे हैं एक विशेश बात यह अब हम जब भी नए customers के lasers बनाएंगे तो उन्हें Sunry Dates की जगह UP customers, MP customers, महराश्र कस्टमर्स या Mumbai customers ग्रुप के अंतरगत बनाएंगे या अपनी ज़रुरत के अनुसार इस तरह के और भी ग्रुप बनाकर उनके अंतरगत बनाएंगे आए फिर से रिपोर्ट देखते हैं F2 प्रेस करके हम पूरे वर्ष का पीरियड ले रहे हैं अब डीटेल रिपोर्ट के लिए अल्टर और F5 प्रेस करें यहां मुबई कस्टमर्स की डिटेल नहीं आ रही है उसके लिए F12 प्रेस करके यहां Expand All Levels in Detailed Format को Yes करके इस स्क्रीन को Accept करें यह देखे पूरी रिपोर्ट आ रही है अब यदि आप सिर्फ किसी एक स्टेट या अकेले मुबई के कस्टमर्स की रिपोर्ट देखना चाहते हैं तो F4 प्रेस करके उस ग्रूप का नाम सेलेक करें हम मुबई कस्टमर्स सेलेक कर रहे हैं यह देखे सिर्फ मुबई कस्टमर्स की रिपोर्ट आ रही है वैसे तो हम आपको group summary देखना बता चुके हैं, पर यदि आप अपने customers की ज्यादा details देखना चाहते हैं, जैसे कि उनका opening balance क्या था, उसको कितना माल गया, उसका कितना payment आया, अब क्या लेना बागी है, तो उसके लिए इस screen को configure करना होगा, उसके लिए हम F12 प्रेस कर रहे हैं और यहाँ show opening balance को yes, और show transaction को yes कर रहे हैं, यह देखिए show closing balance पहले से yes है, इसे हम ऐसा ही रहने देंगे और इस screen को accept कर लेते हैं, देखिए ऐसा करते ही पूरी detail आ गई है, इस वीडियो में हमने जिस तरह से groups create करना बताया, उसी तरह से आप अपनी जरूरत के अनुसार, टैली में पहले से बने हुए किसी भी ग्रूप के अंतरगत groups बना सकते हैं, यहाँ एक और मातुपून बात बता दें, वैसे तो टैली ने हमें 15 primary groups पहले से ही बना कर दिये हैं, और इसके अलावा कोई primary group बनाने की जरूरत प्राया नहीं होती, फिर भी यदि आप कोई primary group ब group already selected है, enter press करें, जिस नाम से आप group बनाना चाहते हैं वो नाम टाइप करें, enter press करते हुए under में primary select करें, ऐसा करते ही nature of groups की list दिखाई पड़ेगी, इसमें आप अपनी जरूरत अनुसार group का nature select कर सकते हैं, अब इस screen को accept कर लें, ऐसा करते ही आपका नया primary group बन जाएगा जैसा कि आप जानते ही हैं, किसे भी goods को measure करने, यानि मापने की कोई value होती है, जिसे हम unit कहते हैं, अलग-अलग प्रकार के goods के लिए, अलग-अलग units of measure होती हैं, जैसे kilogram, meter, liter, piece, number, ton, dozen, इत्यादी प्रत्यग व्यापारी अपने माल के हिसाब से उसको measure करने के लिए, अपनी आवशक्ता नुसार अलग-अलग units का उप्योग करता है इसके पहले हम आपको टैली प्राइम की video number 27 में stock items के लिए simple unit बनाना और उनका उप्योग करना सिखा चुके हैं लेकिन जब हमारा व्यापार बड़ा होता है तो हम ज्यादा मात्रा में एक साथ माल खरीते हैं और थोड़ी-थोड़ी मात्रा में उस माल को बेशते हैं जैसे हमने 10 क्विंटल चावल खरीदा यहां हम आपको बता दें कि एक क्विंटल में 100 किलो होता है यानि हमने 1000 किलो चावल खरीदा जिसे 10 क्विंटल कहेंगे और इस चावल को हम 25, 50 या 100, 100 किलो करके बेचेंगे सरल शब्दों में कह सकते हैं कि हमने क्विंटल में माल खरीदा और किलो में बेच रहे हैं यानि खरीदने और बेचने की यूनित्स अलग-अलग हैं और यही कारण हैं कि हमें टेली में हिसाब रखनी के लिए भी अलग-लग यूनित्स की आवश्कता होगी साथ ही वो एक दूसरे से जुड़ी हुई भी होनी चाहिए इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि एक साथ दो यूनिट्स पर काम कैसे करते हैं इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको compound units यानि एक साथ तीन यूनिट्स पर काम करना बताएंगे और ये भी बताएंगे कि आप इनकी रिपोर्ट्स कैसे देख सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं हम Demo Tally UOM के नाम से एक नई कंपनी बना रही हैं जिसमें Billwise Entry और GST को No रखा है क्योंकि अभी हमने इन options पर काम नहीं किया है कंपनी बनाने के बाद हमने इस कंपनी में सेल्स, पर्चिस, सप्लायर और कस्टमर के कुछ लीजर्स भी बना लिये हैं अब हम किलोग्राम की एक सिंपल यूनिट बना लेते हैं अभी हम Gateway of Tally पर हैं Masters के अंतरगर्द Create option पर जाएं अब यहां Inventory Masters में यूनिट को सिलेक करें यह देखिए यूनिट क्रियेशन की एक छोटी स्क्रीन ओपन हो गई है यहां पर यूनिट टाइप सिंपल ही रहने दे इसके बाद सिंबल में अगर कोई यूनिट का शॉट फॉर्म है तो वो यहां पर टाइप करें हम KGS टाइप कर रहे हैं Enterprise करके आगे बढ़ें अब Formal Name में किलोग्राम्स टाइप करें अब बात करते हैं Number of Decimal Places की यदे आप इस यूनिट को बनाने के बाद दूसरी जो Alternate यूनिट बनाने वाले हैं वो इस से छोटी यूनिट होती जैसे की 1 किलोग्राम में 1000 ग्राम्स होते हैं और हम किलोग्राम में माल खरीद कर किलोग्राम के साथ साथ ग्राम में भी बेशते हैं जैसे की 1.8 किलो या 550 ग्राम तो यहाँ पर किलोग्राम के साथ ग्राम को भी दर्शाने के लिए Number of Decimal Places में 3 लेते क्योंकि ग्राम अधिक्तम 3 डिजिट्स तक ही होते हैं 1000 ग्राम यानि 4 डिजिट होने पर वो 1 किलोग्राम बन जाता है लेकिन यहाँ हमें किलोग्राम से उपर की यूनिट जैसे क्विंटल में जाना है तो यहाँ Number of Decimal Places में 0 ही रहने देंगे अब हम इस स्क्रीन को एक्सप्ट कर लेते हैं अब जिस तरह से हमने किलोग्राम के लिए यूनिट क्रियेट की थी उसी तरह हम क्विंटल की यूनिट भी बना लेते हैं यहाँ हमने क्विंटल के लिए QTL लिख लिया है फॉर्मल नेम में अब हम क्विंटल लिख लेते हैं अब बात करते हैं Number of Decimal Places की हम क्विंटल में माल खरीद कर किलो में बेचने वाले हैं और एक क्विंटल में 100 किलोग्राम सोते हैं तो यहाँ Number of Decimal Places में हम टाइप करेंगे 2 अब हम इसे Accept कर लेंगे अब हमें Stock Item क्रियेट करना होंगे हम नेम में Rice टाइप कर रहे हैं Enterprise करके आगे बढ़ेंगे और Under में Primary ही रहने देंगे यह हम Units पर आगए हैं पर आगे बढ़ने से पहले कुछ समझना जुरूरी है इसके पहले हमने एक ही यूनिट पर काम किया था जिस यूनिट में हम माल खरीते थे उसी यूनिट में बेचते थे पर अब हम दो यूनिट पर काम करने जा रहे हैं हम क्विंटल में माल खरी देंगे और क्विंटल और किलोग्राम्स दोनों में बेच सकते हैं और इसके लिए हमें स्टॉक क्रियेशन स्क्रीन पर रहते हुए एफ ट्वल प्रेस करके कुछ कॉन्फिगरेशन करना होगा यहाँ पर प्रोवाइड यूनिट फॉर मेजरमेंट फॉर स्टॉक आइटम्स को यस ही रहने दें और उसके नीचे यूज अल्टरनेटिव यूनिट्स ओप्षन दिखाई पड़ रहा है उसे यस कर दें और कॉन्फिगरेशन विंडो को एक्सेट कर ले अभी हम यूनिट्स पर हैं और यहाँ हमारी बनाई हुई सभी यूनिट्स दिखाई दे रही हैं हमें इसमें से वो यूनिट्स सिलेक करना हैं जिसमें हम सबसे ज्यादा काम करने वाले हैं आएए इसको समझ लेते हैं हम इकठा माल खरी देंगे क्विंटल में और उसे थोड़ा-थोड़ा करके बेचेंगे किलोग्राम में यानि हमारा ज्यादतर काम होगा किलोग्राम में, इसलिए हम यहाँ पर किलोग्राम को सिलेक करेंगे, और अब यहाँ alternate unit में सिलेक करेंगे दूसरी unit यानि क्विंटल को, अब यहाँ वेर में हमें दोनों units के बीच क्या संबंध है वो टाइप करना होगा, जैसे कितने क्विंटल में कितने किलोग्राम सोते हैं, तो हम यहाँ पर एक क्विंटल बराबर 100 किलोग्राम टाइप कर रहे हैं, और अब enterprise करते हुए इसे accept कर लेते हैं, हमने stock item create कर लिया है, अब हम purchase की एक entry कर लेते हैं, यहाँ पर हमने purchase voucher open कर लिया है, party account name में supplier A select कर रहे हैं, और purchase ledger में purchase account select कर लिया है, अब item में हम rice select कर रहे हैं, हमने चार क्विंटल राइस खरीदा है, इसलिए quantity में four type करके enterprise कर रहे हैं, यह देखिए जैसे ही हमने enterprise किया, यहाँ चार किलोग्राम लिखा हुआ आ रहा है, इसका कारण यह है कि हमने stock item बनाते समय primary unit में किलोग्राम लिया था, चलिए इसको ठीक कर लेते हैं, इसके लिए पहले backspace key से वापस item पर आएं, फिर quantity के column में फिर से quantity type करें, और उसके साथ ही अपनी जो ultimate unit बनाई है, उसका पहला अक्षर, जैसे कि यहाँ पर quintal के लिए Q type करेंगे, और enterprise कर दें, देखिए ऐसा करते ही quantity में उपर किलोग्राम और नीचे quintal लिखा हुआ आ रहा है, हमने यह चावल 4,000 रुपए प्रती quintal के हिसाब से खरीदा है, इसलिए rate में 4000 टाइप कर रहे हैं, enterprise करें, देखिए पर में किलोग्राम लिखा हुआ आ रहा है, चुकि यह भाव प्रती quintal के हिसाब से है, इसलिए यहाँ पर में Q टाइप करके enterprise करें, अब इस voucher को save कर लेते हैं, जिस तरह से हमने quintal में माल की खरीद दिखाई, उसी तरह से आप इस माल को quintal या किलोग्राम में बेच सकते हैं, अभी हमने rice को लेकर जो transaction record किया था, उसमें quintal और किलोग्राम का उप्योग किया था, और हमें पता है कि एक quintal में 100 किलो होते हैं और यह एक निर्धारित पैमाना है, लेकिन ये भी हो सकता है कि आप biscuits का व्यापार करते हों, जिसमें अलग-अलग biscuits के कार्टन में अलग-अलग quantity में packets हों, जैसे पारले जी के एक कार्टन में 20 packs आते हैं, और गुड़े के एक कार्टन में 30 packs आते हैं, तो आईए, ऐसे इस्थिती में क्या समस्यां आ सकती हैं और उनका क्या समाधान है ये संक्षित में समझ लेते हैं, पहले हम दो units बना लेते हैं, पहले unit हम बना रहे हैं pack की, ध्यान दे, इसमें हमने number of decimal 0 ही रहने दिया है, दूसरी unit cartons की, ध्यान दे, इसमें भी हमने number of decimal 0 ही रहने दिया है, आईए अब हम stock item बना लेते हैं, यहां हम stock item का नाम टाइप कर रहे हैं, पारले जी, अंडर में हम primary ही रहने देंगे, अब चूंकि यहां पर हम carton में biscuits खरी देंगे, और pack में बेचेंगे, इसलिए हम basic unit में pack select कर रहे हैं, और alternate unit में carton को select कर रहे हैं, अब जैसा कि हमने आपको बताया था कि पारले जी के एक box में 20 packs आते हैं, तो यहां पर हम type करेंगे one carton is equal to 20 packs, अब इस screen को save कर लेते हैं, इसे तरह हम दूसरा stock item बना लेते हैं, नाम में type करेंगे good day, अंडर में primary ही रहने देंगे, यहां भी basic unit pack ही लेंगे और alternate unit में carton लेंगे, लेकिन यहां पर one carton is equal to 30 packs type करना होगा, अब हम purchase की एक entry कर लेते हैं, party account name में supplier A select करेंगे, और purchase leisure में purchase account select करेंगे, अब यहां name of item में पार ले जी, हमने 10 cartons 300 रुपए प्रती carton के हिसाब से खरीदे हैं, इसलिए quantity में हम 10 type करके, उसी के साथ carton के लिए C type करेंगे, और इसी तरह rate में 300 लिखकर enterprise करेंगे, और पर में carton के लिए C type करेंगे, इसी तरह हमने गुद्डे के भी 10 cartons 400 रुपए प्रती carton के हिसाब से खरीदे हैं, उसके भी entry कर लेते हैं, देखें हमने दोनों items 10-10 खरीदे थे, पर वे packs में convert होकर 200 और 300 दिखाई पड़ रहे हैं, क्योंकि हमने अलग-अलग cartons में 20 और 30 packs लिए थे, अब control और A की इसको प्रेस करके इसको accept कर लेते हैं, अब हम एक cell bill बना लेते हैं, F8 की प्रेस करेंगे, party account name में customer A select करेंगे, sales leisure में sales account लेंगे, अब item में पारलेजी लेंगे, यहां हमने 5 packs बेचे हैं, इसलिए 5 टाइप करेंगे, देखें ऐसा करते ही नीचे carton की quantity 0 दिख रही है, जो की impossible है, यहां problem इसलिए आ रही है, क्योंकि हमने carton की unit of measure बनाते समय, decimal number नहीं लिया था, तो पहले हम इस गलती को सुधार लेते हैं, उसके लिए escape की दबा करके पाहर आ जाते हैं, और आएए, अब हम carton की unit में alteration कर लेते हैं, यहां पर हमने decimal place में 3 डाल दिया है, आप चाहें तो 2 भी डाल सकते हैं, एक बात का ध्यान रखें, अभी number of decimal places में जो number है, उससे बड़ा number तो डाल सकते हैं, पर उससे छोटा number नहीं डाल सकते, जैसे अभी हमने यहां पर 3 ले लिया, तो भविश्य में आप इसे 4 या उससे अधिक तो कर सकते हैं, पर 3 से कम, यानी 2 या 1 नहीं कर सकते, एक और बात ध्यान रखें, अगर आपने किसी unit को लेकर कोई transaction record कर लिया है, तो आप उस unit को delete नहीं कर सकते, अब हम फिर से cells की entry कर लेते हैं, देखिए, 5 packs डालते ही कार्टन में 0.25 आ गया है, और इसी तरह से दूसरे item में 10 pack डालते ही 0.333 आ गया है, क्योंकि हमने कार्टन में number of decimal places में 3 लिया है, अब हम इस entry को save कर लेते हैं, alternate unit वाली वीडियो में आपने देखा कि हमने quintal में सामान खरीदा और kilogram में बेचा, और इसके लिए हमने दो simple units को alternate unit बना कर उप्योग किया, अब हमारे business की और growth हो रही है, हम बड़े पैमाने पर business कर रहे हैं, तो निश्यत रूप से और ज्यादा quantity में माल खरीदेंगे, पहले हम quintal में माल खरीद रहे थे, अब ton में माल खरीदेंगे और उसे quintal और kilogram में बेचेंगे, इसके लिए हमें तीन units की जरूरत होगी, ton, quintal और kilogram, यहाँ पर हम आपको बता दें कि एक ton में 10 quintal होते हैं, और हमने बताया था, एक quintal में 100 kilogram होते हैं, और इस तरह एक ton में हुए 1000 kilogram, अभी हमारे पास quintal और kilogram की unit पहले से ही बनी हुई है, अभी हम ton की unit और बना लेते हैं, हम ton की simple unit बना रहे हैं, number of decimal place में हम 3 ले रहे हैं, ऐसा इसलिए क्योंकि एक ton में 1000 kilogram होते हैं, और जब हम items को kilogram में sell करें, तो tally उसे accept कर ले, अब हमारे पास 3 units हो गई है, ton, quintal और kilogram, stock items बनाते समय हमें, quintal और kilogram की alternate unit बनाना तो पहले से ही आता है, अब हम ton और quintal को आपस में जोड़ना भी सीख लेते हैं, उसके लिए हमें compound unit बनाना होगी, अभी हम unit creation screen पर हैं, compound unit बनाने के लिए पहले हमें unit type को, simple से change करके compound करना होगा, उसके लिए हम backspace key को press कर रहे हैं, और types of units में से compound सिलेक कर रहे हैं, अब यहाँ पर हमें ton को quintal से जोड़ना है, इसलिए यहाँ पर first unit में लेंगे ton, जैसा कि यहाँ आप उपर example में देख सकते हैं, कि 1 kilogram बराबर 1000 gram होता है, इसी तरह conversion में हमें ton और quintal दोनों का संबंध पताना होगा, हमें पता है कि 1 ton में 10 quintal होते हैं, तो यहाँ conversion में हम type करेंगे, 10 और second unit में हमें quintal से लेक करना होगा, इसके बाद हम इस screen को accept कर लेंगे, हमने पिछली वीडियो में इसी company में अपने stock item rice के लिए alternate unit का उप्योग करते हुए transactions record किये थे, और जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया था, कि जब हम किसी unit को लेकर transactions कर लेते हैं, तो उस stock item की unit में कोई भी alteration नहीं हो सकता, इसलिए हम एक नया stock item wheat और बना लेते हैं, जिससे इन तीनों units को एक साथ उप्योग करके देख सकें, देखें stock item creation screen आ रही है, हम name में ले रहे हैं wheat, under में primary, units में हमारी basic unit है kilograms, alternate unit में हम select करेंगे ton of 10 quintal, अब जैसा कि आप जानते हैं, एक quintal में 100 kilo होते हैं, अब हम wear में type करेंगे, 1 quintal is equal to 100 kilograms, ये देखिए, इस तरह से यहां सभी units आपस में link हो गई हैं, 1 ton बराबर 10 quintal और 1 quintal बराबर 100 kilo, अब आप इस item को किसी भी unit में खरीदें या बेचें, इसका conversion automatically हो जाएगा, हम इस screen को accept कर लेते हैं, आईए, अब हम एक purchase voucher बना लेते हैं, पार्टी अकाउंट नेम में supplier एस सिलेक करेंगे, पर्चिस लेजर में purchase अकाउंट, और यहां नेम आफ आइटन में लेंगे wheat, हम पाँच टन गेहूं खरीद रहे हैं, इसलिए यहां quantity में पाँच टाइप करके, उसके साथ टन के लिए tea टाइप करेंगे, यह देखें पाँच टन टाइप करते ही unit convert होकर, पाँच हजार किलो अपने आप आप आगया है, रेट में ले लेते हैं 20,000 रुपए प्रति टन, उसके लिए 20,000 लिखकर एंटर प्रेस करें, और पर में टन के लिए tea टाइप करें और एंटर प्रेस करें, देखें अमाउंट में 5 टन का अमाउंट आ गया है, अब इसे control A से accept कर लें, अब हम एक sales voucher बना लेते हैं, यहाँ पर party account name में हम customer A सेलेक्ट कर रहे हैं, यहाँ sales ledger में sales account सेलेक्ट करेंगे, और यहाँ item में wheat सेलेक्ट कर रहे हैं, हमने 12.5 quintal माल बेच रहे हैं, तो यहाँ 12.5 के बाद टाइप करेंगे Q, और इंटर प्रेस करेंगे, और अब इस voucher को accept कर लेंगे, अभी हमने जो sales voucher बनाया, यदि आप उसका printout alternate unit के साथ चाहते हैं, तो उसके लिए पहले page up key प्रेस करें, अब control और P प्रेस करें, यहाँ हमें कुछ configuration करना होगा, उसके लिए F12 या C प्रेस करें, अब यहाँ show quantity with alternate unit, और show alternate unit in separate column, यदि yes है तो ठीक, और यदि no है तो उन पर जाकर एंटर प्रेस करें, ऐसा करते ही यह option यह सो जाएंगे, इसके बाद इस window को accept करें, अब प्रिव्यू के लिए आई प्रेस करें, फिर जूम करें, देखें यहाँ पर हमारा बिल किलोग्राम में, और उसके साथ ही टान और कुइंटल में भी दिखाई दे रहा है, चलिए अब हम इस stock item की report भी देख लेते हैं, stock item monthly summary आ रही है, हम यहाँ एंटर प्रेस कर रहे हैं, अब यहाँ F12 प्रेस करके, alternate unit को yes करके, इस window को accept कर लेते हैं, यह देखें पूरी report, टन, क्विंटल और किलोग्राम में दिखाई पड़ रही है, टेली में alias option है तो बहुत छोटा सा, लेकिन आपके व्यापार के लिए बहुत ही मरत्वपून है, यदि आप alias option का उप्योग करते हैं, तो टेली में इससे काम करना बहुत सरल हो जाता है, साथ ही आपके काम करने का समय भी कम हो जाता है, alias का उप्योग सभी master के लिए किया जा सकता है, यहां हम आपको समझाने के लिए इसका उप्योग layers और stock items में करके दिखाएंगे, पहले हम आपको बता दें कि alias का अर्थ होता है उप्योग या कह सकते है निक्नेम, सरल शब्दों में हम यूं कह सकते हैं कि किसी का भी ऐसा दूसरा नाम जो हमें बोलने और याद रखने में आसान हो, आईए पहले हम लेजर में alias के उप्योग को एक उधारण से समझ लेते हैं, हमारे एक बड़े customer हैं जो दिन भर में हमसे कई बार माल मंगवाते हैं और उनकी दुकान का नाम है मोहनलाल गंगाराम, पर हम जब भी अपने किसी कर्मचारी को उनके यहां पर सामान देने के लिए भेशते हैं तो कहते हैं कि मोहन की दुकान पर जाना, या कहते हैं कि mg के यहां जाना, यहां पर mg मोहनलाल गंगाराम का short form है, बस टैली में काम करते समय भी हम मोहन या mg टाइप करें और मोहनलाल गंगाराम का लेजर आ जाए, यही काम है L.A.S. का, आए टैली में काम करते हुए से समझते हैं, यहां हमने अपनी एक कमपनी ओपन कर ली है, अब हम मोहनलाल गंगाराम का एक cell bill बना रहे हैं, वाउचर के लिए V प्रेस करें, अब F8 की प्रेस करें, अब मोहनलाल गंगाराम के लिए हमने टाइप किया M, यह देखिए चार नाम हाइलाइट हो रहे हैं, हमने M के बाद टाइप किया O, H, A, N, यानि मोहन, देखिए अभी भी चार नाम हाइलाइट हो रहे हैं, इसमें से हमें एक सेलेक करना होगा और इसके लिए पहले हमें सभी नाम को ध्यान से पढ़ना होगा क्योंकि दिखाई दे रहे नामों में काफी समानता है तब ही हम सही नाम सेलेक कर पाएंगे आईए हम इस नाम को यहीं पर ऑल्टर करके इसमें ऐलियस जोड़ देते हैं बेक स्पेस की से हम वापस नाम पर आ गए हैं यहाँ पर हम आपको याद दिला दें कि हमने आपको पहले बताया था कि यदि आप कहीं कोई काम कर रहे हैं और उसी दौरान किसी मास्टर में कुछ अल्टर करना हो तो आप कंट्रोल और एंटर एक साथ प्रेस करें यह देखे ऑल्टरेशन स्क्रीन आ रही है हम अलियस में मोहन टाइप करके एंटर प्रेस कर रहे हैं देखे हम अगली लाइन में आ गए हैं यहां हम दूसरा नाम भी दे सकते हैं इसी तरह आप चाहें तो और भी उपनाम दे सकते हैं अब हम इस स्क्रीन को एकसप्ट कर लेते हैं अच्छे से समझने के लिए हम वापस गेटवे आफ टैली पर आ गए हैं अब फिर से बिल बनाने की प्रक्रिया दोहराते हैं यहां पर मोहन लाल गंगाराम के लिए चाहें तो मोहन टाइप करें औ आमने शिगरता से सही नाम सेलेक्ट कर लिया है क्या ध्यान रखिए, यदि आप कोई नय मास्टर बना रहे हैं तो उसमें भी नाम के नीचे ऐलियायज उप्षण होता है आप नया मास्टर बनाते समय ही उपनाम दे सकते हैं और यदि आपकी कंपनी में यह ऑप्षण नही दिख रहा है तो आप F12 प्रेस करके यहां प्रोवाइड एलियस फॉर नेम को यस करके स्क्रीन को एक्सेप्ट कर ली ऐसा करते ही यह उप्शन आ जाएगा यहां हम आपको एक और बात बता दें कि एलियस का फायदा सिर्फ वाउचर एंट्री में ही नहीं मिलता इसकी सहायता से आप शीगरता से रिपोर्ट भी देख सकते हैं कि हम किट्वे ओफ टेली पर हैं यहां से D प्रेस किया फिर A प्रेस किया फिर L प्रेस किया फिर MG टाइप किया और एंटर प्रेस किया यह देखिए मोहनलाल गंगाराम का लेजर उपन हो गया है अब समझते हैं कि stock item में इसका क्या उप्योग है stock item में इसके उप्योग के मुखितर दो तरीके हैं और वे भी laser से थोड़ा हट कर है चली पहला तरीका देखते हैं यहां हम आपको एक list बता रहे हैं इसमें हमने उन सभी products के नाम लिखे हैं का हम व्यापार करते हैं इस list में हम दो तरह के alias के नाम भी लिख रहे हैं जो हम बनाने वाले हैं पहले तो हम सभी stock items को serial number दे रहे हैं और दूसरा उन्हें short code दे रहे हैं आइए नहीं थोड़ा समझा देते हैं हमने Dell laptop model 111 में से laptop के लिए L लिया, Dell company के लिए D लिया और product किस तरह का है उसके लिए model number 111 ले लिया इस तरह हमारा code हो गया LD111 इसी तरह हम सभी के code बनाते हुए जब sony TV पर आए तो समस्या ये थी कि हमने पहले ही TS को लेकर code बना लिया था अब sony TV के लिए क्या करें तो हमने इसके लिए TS O ले लिया आई अब इस list के आधार पर हम stock items में alteration कर लेते हैं अभी हम gateway of tally पर हैं यहां chart of accounts के लिए H प्रेस करें list of masters में stock items पर जाएं यह list of stock items आ रही है यहां stock item view के लिए F5 प्रेस करें अब यहां से एक एक stock item पर जाकर पहले बताए अनुसार alias जोड़ना है इसी तरह हमने सभी stock items में alias डाल दिये हैं इस list of stock items में वे update तो हो गएं पर दिखाई नहीं पड़ रहे हैं नाम के साथ alias देखने के लिए हम F12 प्रेस करेंगे यह यहां पर display name for masters में name only selected है इस list में आप अपनी जरूरत के अनुसार जो चाहें select कर सकते हैं हम name के साथ alias लिखा है इसे select करके enter press कर रहे हैं यह देखिए ऐसा करते ही पहले नाम और उसके बाद alias आ रहा है यहां पर ध्यान रखें यदि आप एक से ज़ादा alias उप्योग करेंगे तो नाम के साथ सिर्फ पहले वाला alias ही दिखाई पड़ेगा चले आगे बढ़ते हैं और एक cells की entry कर लेते हैं हम name of item पर आ गए हैं अब lg tv 20 inches के लिए हम list में देख लेते हैं इसका number 5 है और code TL20 है आईए हम इन दोनों को एक एक करके try कर लेते हैं अब है हमने देखा कि दोनों alias में से हम कोई भी लें lg tv 20 inch ही आता है अब देखते हैं कि stock item में alias का दूसरा उप्योग क्या है माल लिजे हमने electronics के व्यापार के साथ ही dry fruits का व्यापार भी प्रारम कर दिया है और हमने cashew यानी काजू खरीदे हैं और हम चाहते हैं कि cashew के नाम के साथ ही हिंदी में काजू भी लिखा हुआ आए जिससे हमारे कम पढ़े लिखे कर्मचारी भी बिल देखकर माल delivery करवा सके इसके लिए भी हम alias का उप्योग कर सकते हैं तो आए पहले हम stock item बना लेते हैं नाम में हमने टाइप किया cashew अब alias हिंदी में लिखना है तो उसके लिए f12 प्रेस करें provide language alias for name को yes करके इस screen को accept कर लें ऐसा करते ही इस तरह की screen आएगी हम backspace प्रेस करके English पर जाएंगे ऐसा करते ही list of languages आ रही है हम इसमें से हिंदी सेलेक करेंगे और enterprise करते हुए alias पर आ जाएंगे और काजू के लिए kwa jw टाइप करें अब अंडर में primary और unit में kilogram सेलेक करते हुए इस screen को accept कर लेते हैं आए अब आगे बढ़ते हैं हमने अशोक ट्रेडर से 1000 रुपए प्रति किलो के हिसाब से 50 किलो का जू उधार खरीदे हैं इसका bill number है 651 इसका purchase voucher बना लेते हैं अब हमें एक cell की entry भी कर लेते हैं हमने मोहनलाल गंगा राम को 1100 रुपए के भाव से 25 किलो काजू उधार बेची अब हम bill का print preview देखना चाहते हैं तो पहले तो page up की press करें यह देखे हमारा बनाया हुआ bill दिखाई पड़ रहा है अब print preview के लिए control और P प्रेस करें चूँकि हम bill में alias का भी नाम चाहते हैं हम C प्रेस करके configure पर चलते हैं अब यहां पर हमें display name of stock items पर जाकर enter प्रेस करना होगा और यहां से name के साथ alias पर जाकर enter प्रेस करेंगे फिर दो बार escape की press करें अब preview के लिए i प्रेस करें अब zoom के लिए alter और z प्रेस करें यह देखिए यहां कैश्यू के साथ काजू भी लिखा दिखाई पढ़ रहा है stock category के बारे में हम कह सकते हैं कि इसकी उप्योगिता भी stock group की उप्योगिता से काफी मिलती जुलती है पर हम stock group और stock category का एक साथ उप्योग करके stock items की report को ज्यादा उप्योगी बना सकते हैं यहां हमने काम करने के लिए company open कर ली है इसमें हमारा electronic items का व्यापार है और इस company में हमने पहले से ही stock groups और stock items बनाए हुए हैं इन्हें बनाना हम आपको वीडियो नंबर 25 और 28 में सिखा चुके हैं आप चाहें तो अपनी पहले से बनी किसी भी company में या नई company बनाकर हम जो सिखा रहे हैं वो काम कर सकते हैं stock category को समझने के पहले आपको एक बार फिर से stock group और stock group summary को short में समझना होगा stock group वाली वीडियो में हमने आपको बताया था कि stock groups क्यों बनाते हैं आया आपको फिर याद दिला देते हैं टैली में हम अपनी सभी stock items के खाते बगैर stock group के खोल तो सकते हैं पर यदि हम report में जाकर एक साथ शिगरता से ये देखना या जानना चाहते हैं कि हमारे पास कुल कितने air conditioners, laptops, televisions और washing machines हैं या हम ये जानना चाहें कि हमारे पास कौन सी company के कितने air conditioners, laptops, televisions और washing machines हैं तो इस तरह की जानकारी प्राप्ट करने के लिए हमें stock groups और subgroups बना कर उनमें stock items के खाते खोलना होते हैं यहां हम आपको समझाने के लिए एक चार्ट दिखा रहे हैं आईए अब बात करते हैं stock summary की हमने आपको वीडियो नमबर 41 में stock group summary के बारे में विस्तार से समझाया था अभी हम gateway of tally पर हैं आगे पढ़ने के लिए पहले हम एक बार वापस stock summary देख लेते हैं उसके लिए S प्रेस करें देखे हमारे पास कुल कितने air conditioners, laptops, televisions और washing machines हैं ये दिखाई पढ़ रहा है अब detailed report देखने के लिए alter और F5 प्रेस करें ऐसा करते ही हमें ये मालुम पढ़ रहा है कि हमारे पास कौन सी company के कितने air conditioners, laptops, televisions और washing machines हैं जैसे कि हमारे पास Sony के कुल 32 TV हैं अब F12 प्रेस करके कुछ configuration कर लेते हैं यहां expand all levels in detailed format को yes करके इस screen को accept कर लेते हैं देखे ऐसा करते ही अब हमें ये भी मालुम पढ़ रहा है कि हमारे पास किस company के कौन से size के कितने air conditioners, laptops, televisions और washing machines हैं जैसे कि Sony के 20 inch वाले 12 TV हैं और इसी तरह Sony के 30 inch वाले 20 TV हैं बस यहां एक समस्या रह जाती है कि हम से कोई पूछे कि आपके पास किसे निश्यत size या color के कितने TV हैं जैसे कि हम से किसी ग्राहक ने आकर कहा कि आपके पास 20 inch वाले TV कौन कौन सी company के हैं और किस company का कितना stock है? मैं सभी एक साथ खरीदना चाहता हूँ तो हमें इसका जवाब इस report में तुरंत नहीं मिलता है यहां इसका जवाब ढूनने के लिए हमें इस report में 20 inch वाले TV एक एक करके छांटना होंगे और फिर उनका total लगाना होगा तब जाकर हम ग्राहक को बता सकेंगे बस इसी का समाधन है stock category stock category बनाने से हमें इस तरह की कोई calculation नहीं करना होगी तो चलिए पहले stock category की परिभाशा देख लेते हैं stock category विशेश रूप से stock items के आकार, रंग, कार्यों को परिभाशित करती है stock category मूल रूप से विभिन stock groups से समबंधित समान विशेशताओं के stock items का वर्गी करन है आये शुरू करते हैं और समझने के लिए टीवी की 20 इंच और 30 इंच वाली कैटिगरी बना लेते हैं मास्टर्स के अंतरगत create पर जाएं यहां inventory master में stock category पर जाकर enter press करें stock category creation screen आ रही है name में हमें वो नाम टाइप करना होगा जिस नाम से हम stock category बनाना चाहते हैं हम TV 20 इंच टाइप कर रहे हैं under में primary ही रहने दें अब इस screen को accept कर लें इसे तरह हम TV 30 इंच की भी एक category बना लेते हैं आप अपनी जरूरत अनुसार कितनी भी stock categories बना सकते हैं आये अब हम अपने 20 इंच और 30 इंच वाले जितने भी TV हैं उनमें stock category डाल देते हैं उसके लिए हमें stock items में alteration करना होगा और इस काम के लिए chart of accounts में जाना होगा यहां stock items पर जाएं और enter press करें अब multi masters के लिए alter और edge press करें यहां multi alter पर जाएं list of stock groups आ रही है आप चाहें तो यहां all items select करें या फिर tv group select कर सकते हैं हम tv group इसलिए select कर रहे हैं क्योंकि हमने अभी केवल tv से संबंधित category ही बनाई है और हमें tv group के अंतरगत बने हुए stock items में ही alteration करना है देखिए multi stock item alteration screen आ रही है जिसमें सभी तरह के tv के नाम दिखाई पढ़ रहे हैं पर यहां category का कोई option दिखाई नहीं पढ़ रहा है उसे enable करने के लिए f12 प्रेस करें यहां show stock category details को yes करके इस screen को accept कर लें देखिए ऐसा करते ही category का option आ गया है अब हमने जिन stock items के लिए category बनाई है एक एक करके उन पर चलते हैं और उनमें category डाल देते हैं ध्यान रखे जब भी आप stock items में इस तरह का alteration करने जाएंगे तो आपको हर बार f12 प्रेस करके show stock category details को yes करना होगा अब इस screen को accept कर लेते हैं आई अब देखते हैं कि नया stock item बनाते समय उसमें category कैसे select करते हैं create के लिए c प्रेस करें stock item पर जाएं यह देखिए stock item creation screen आ रही है जिसमें category option भी दिखाई पड़ रहा है पर ऐसा भी हो सकता है कि आपके सामने इस तरह की screen आए जिसमें category option ना दिखाई पड़े तो ऐसी इस्थिती में आपको यहां f12 प्रेस करना होगा अब यहां show more configuration को yes करके enter प्रेस करें ऐसा करते ही इस तरह की screen आ जाएगी इसमें आपको inventory detail के अंतरगर use stock category for stock item को yes करना होगा फिर इस screen को accept कर लें देखिए यहां category option आ गया है चलिए अब आगे बढ़ते हैं नेम में हम lg tv 40 inch type कर रहे हैं एंटिप्रेस करते हुए आगे बढ़ें अंडर में group select करें category में वो category select करें जिसमें आप इस stock item को रखना चाहते हैं हमारे पास इस item की category बनी हुई नहीं है इसलिए alter और c press करके category बना लेते हैं अब unit select करें वैसे तो हमारे पास कोई opening balance नहीं है पर समझने के लिए हम 5 type कर रहे हैं rate में 40,000 type कर रहे हैं अब enterprise करते हुए इस screen को accept कर लेते हैं आई अब समझते हैं कि stock category की report कैसे देखते हैं display more reports के लिए d press करें यहां inventory books के लिए i press करें फिर stock category summary के लिए c press करें यदि आप सभी categories के report एक साथ देखना चाहते हैं तो primary select करें अब detailed report के लिए alter और f5 press करें देखें यहां हमारे द्वारा बनाई गई सभी categories के नाम आ रहे हैं और उनके आगे उनकी quantity भी आ रही है और उनके नीचे उन stock items की details आ रही हैं जो उस category में बने हैं नीचे की और आप कुछ stock items के नाम भी देख रहे हैं यह वो items हैं जिनकी हमने कोई category नहीं बनाई हैं आप चाहें तो इनकी भी stock category बना सकते हैं आएए अब हम किसी A category की report देख लेते हैं उसके लिए F4 प्रेस करें और जिस category की report देखना चाहते हैं वो select करें हम TV 20 inch select कर रहे हैं देखें हमारे ग्रहक के प्रश्न का जवाब तुरंत मिल गया अब हम ग्रहक को बता सकते हैं कि हमारे पास 20 inch वाले TV कौन कौन सी company के हैं और कितने कितने हैं जब किसी company का व्यापार बड़ा और फैला हुआ होता है तो वो company बहुत ज्यादा quantity में माल को खरीती है और बेशती है और इस कारण से उसे माल का stock भी ज्यादा रखना होता है माल का stock रखने के लिए उसे अलग-अलग go down की ज़रूरत होती है अब सवाल उठता है कि किस go-down में कब कौनसा कितना माल आया और किस go-down से कब कौन सा माल कितना गया और अब किस go-down में कौन सा माल कितना बचा है अब ये जानकारी कैसे प्राप्थ हो इसलिए tally में प्रत्ते go-down का हिसाब अलग-अलग maintain किया जाता है यहां हम आपको एक महतुपून बात बता दें कि कई टैली सॉफ्ट वेयर में यह option go down के स्थान पर location के नाम से मिलता है वास्तों में यह दोनों एक ही हैं आप चाहें तो location का नाम बदल कर go down कर सकते हैं यह कैसे कर सकते हैं? यह हम आपको इस वीडियो के end में बताएंगे चले आगे बढ़ते हैं यहां हमने काम करने के लिए अपनी एक company open कर ली है इसमें हमारा electronic items का व्यापार है आप चाहें तो अपनी पहले से बनी किसी भी company में या नई company बना कर हम जो सिखा रहें वो काम कर सकते हैं अब हम gateway of tally पर हैं go down create करने के लिए हमें masters के अंतरगत create पर जाना होगा यहां inventory masters के अंतरगत go down option दिखाई पड़ रहा है हम go down पर जाकर enterprise कर रहे हैं ऐसा करते ही एक pop-up window आ रही है जिसमें लिखा है कि tally में पहले से ही इस company के लिए एक main location बनी हुई है क्या आप इस main location में परिवर्थन करना चाहते हैं या एक नया go down बनाना चाहते हैं यहां हमें आगे बढ़ने से पहले main location का अर्थ समझना होगा जब हम कोई व्यापार करते हैं तो prior हमारी एक दुकान होती है जहां हम ग्रहकों को तुरन दिलिवरी देने के लिए कुछ माल भी रखते हैं टैली का आशय इसी तरह के स्थान से है आप चाहें तो इसे main location के नाम से ही रहने दें और चाहें तो कोई अन्य नाम भी दे सकते हैं में लोकेशन का नाम बदलने के लिए alter existing पर माउस से क्लिक करें या ए प्रेस करें और अपनी जरूरत अनुसार दूसरा नाम दें हम इसका नाम बदल कर warehouse one कर रहे हैं अब इस screen को accept कर लेते हैं अभी हमने main location का नाम बदल कर warehouse one कर लिया है अब हम कुछ go-downs बना लेते हैं यह देखिए अभी हम master creation screen पर हैं यहां से go-down पर जाना होगा जो की selected है हम enterprise कर रहे हैं देखिए फिर से उसी तरह का message आ रहा है जिसमें लिखा है कि आप warehouse one में alteration करना चाहते हैं या एक नया go-down बनाना चाहते हैं यहां पर एक बात का ध्यान रखें कि इस तरह का message तभी तक आता है जब तक आपकी company में एक ही location बनी हुई होती है और जब आप एक से ज्यादा locations यानि go-downs बना लेते हैं तो फिर इस तरह का message नहीं आता है हम नया go-down बनाना चाहते हैं उसके लिए हमें create new पर mouse से click करना होगा या see press करना होगा देखे ऐसा करते ही go-down creation screen आ गई है यहां आप go-down का जो भी नाम देना चाहते हैं वो type करें हम type कर रहे हैं warehouse 2 और enter press कर रहे हैं यह list of go-downs आ रही है जिसमें हमें under में select करने के लिए दो options दिखाई पढ़ रहे हैं आए पहले इन्हें समझ लेते हैं यदि हम warehouse 1 select करते हैं तो जो नया go-down बनेगा वो पहले से बने warehouse 1 यानि main location के अंतरगत होगा जैसे कि हमारा एक go-down हमारी दुकान के बिलकुल पास है और हम दुकान के साथ ही उसका निरंतर उप्योग करते हैं तो उसे हम warehouse 1 के अंतरगत बना सकते हैं ऐसा करने से हम उस go-down की अकेले और warehouse 1 के साथ stock report देख सकेंगे पर यदि हम इस go-down का पूरा हिसाब किताब अलग से रखना चाहते हैं तो हमें primary select करना होगा अंडर में हम primary select कर रहे हैं अब इस screen को accept कर लेते हैं इसे तरह हम एक और go-down warehouse 3 के नाम से अंडर में primary select करके बना लेते हैं इस तरह से हमारे पास कुल तीन इस्थान हो गए हैं या कह सकते हैं कि तीन go-downs हो गए हैं warehouse 1, warehouse 2 और warehouse 3 जहांपर हम माल रखेंगे आईए हम इन go-downs की report देख लेते हैं उसके लिए हमें reports के अंतरगर display more reports में जाना होगा उसके लिए D press करें अब यहां inventory books के लिए I press करें अब go-downs के लिए G press करें देखें list of go-downs आ रही है यदि आप सभी go-downs की report एक साथ देखना चाहते हैं तो primary select करें देखें यहां पर एक दिक्कत आ रही है हमने primary select किया था जिससे सभी go-downs की report देख सकें पर यहां सिर्फ warehouse 1 ही दिखाई पड़ रहा है इसका कारण यह है कि जिस go-down में stock नहीं होता है उसकी report नहीं आती है हम इस report को detail में देखने के लिए alter और F5 प्रेस कर रहे हैं अब आप देख सकते हैं warehouse 1 की detailed report आ रही है एक बात ध्यान रखें जब हम tally में go-down बनाते हैं तो हमारे पास पहले से जो भी mall stock होगा वो अपने आप tally ने जो main location पहले से बना कर दी थी जिसका आपने चाहे कोई भी नाम दिया हो उसमें आ जाता है यानि जो main location पहले से बना कर दी थी उसमें दिखाई पड़ता है जासा कि आप यहाँ भी देख रहे हैं हमारा जो भी stock पहले से था वो main location यानि warehouse 1 में दिखाई पड़ रहा है आईए अब हम purchase की एक entry कर लेते हैं हमने अशोक traders की bill number 265 dated 1 November 20 से सोनी टीवी 20 इंच वाले 15 नग 20,000 रुपए प्रती नग से और LG टीवी 40 इंच वाले 15 नग 40,000 रुपए प्रती नग से उधार खरीदे इन दोनों तरह के 15-15 टीवी में से हमने अपनी तीनों location यानि go-downs पर 5-5 टीवी रख दिये हैं तो आएए अब इस transaction को record कर लेते हैं हम अपने report को बंद किये बगेर ये transaction record करना चाहते हैं इसलिए go-to पर जाकर mouse से click कर रहे हैं अब create voucher पर जाकर enter press कर रहे हैं अब purchase voucher के लिए F9 press कर रहे हैं purchase voucher में entry करना हम आपको पहले ही सिखा चुके हैं stock item का नाम select करते ही stock item allocation screen आ रही है और इसमें उपर की और उस item का नाम दिखाई पड़ रहा है जो हमने select किया था अब हम space bar press करके go-down select करेंगे देखिए यहां हमारे सब भी go-downs के नाम आ रहे हैं अब select किये गए go-down में जितनी quantity रख रहे हैं वो type करेंगे quantity type करने के बाद हमें rate डालना होंगे अब enterprise करते हुए आगे बढ़ें और इसी तरह जिस go-down में जो भी quantity रख रहे हैं वो डालते हुए आगे बढ़ें हम वापस name of item पर आ गए हैं यहां दूसरी item का नाम select करें और अभी बताई हुई प्रक्रिया को दोराएं अब हम इस screen को accept कर लेते हैं चलिए अब हम एक cell के entry कर लेते हैं उसके लिए F8 प्रेस करें हमने 1 नमंबर 2020 को बालाजी ट्रेडर्स को 20 इंच वाले Sony TV पाच नग 25,000 रुपे प्रतिनग से उधार पेची और यह पूरा माल हमने उसे warehouse 1 जो कि हमारी main location है वहां से दिया तो आईए इस transaction को record कर लेते हैं, sales voucher में entry करना हम आपको पहले ही सिखा चुके हैं stock item का नाम select करते ही stock item allocation screen आ रही है और इसमें उपर की और उस item का नाम दिखाई पड़ रहा है जो हमने select किया था हम space bar press कर रहे हैं देखिए यहां हमारे सब भी godowns के नाम आ रहे हैं साथ ही किस godown में कितना stock है यह दिखाई पड़ रहा है हम वो godown select करेंगे जहां से हम अपने customer को माल दे रहे हैं यहां quantity type करें quantity type करने के बाद हमें rate डालना होंगे अब enter press करते हुए आगे बढ़ें और इस screen को accept कर लें हम escape की press करके वापस report पर चलते हैं यहां पर हम आपको एक बात बता दें कि यदि आपकी कोई report पहले से open है और आप कोई भी transactions record करते हैं जैसे अभी हमने purchase और sell की entry की तो वे automatically report में update हो जाते हैं देखिए यहां पर पहले सिर्फ warehouse 1 ही दिखाई पढ़ रहा था और अब जैसे ही हमने दूसरे go-downs में माल रखा उन go-downs के नाम के साथ माल की details भी यहां दिखाई पढ़ने लगी हैं यहां हम सभी go-downs की पूरी detail देखना चाहते हैं इसलिए F12 प्रेस करके कुछ configuration करना होगा यहां show opening balance, show goods, inwards और show goods outwards तीनों को yes करें अब यहां expand all levels in detail format को yes करके इस screen को accept कर लें यहां पर आप देख सकते हैं सभी go-downs की विस्वरत report आ रही है यहां आप जो report देख रहे हैं इनके बारे में हम आपको अपनी video number 40 and 41 में बता चुके हैं ध्यान रखें यह report वर्ष के प्रारंब से लेकर आपने जो आखरी transaction record किया होगा वहां तक की है हम F4 प्रेस करके warehouse 1 सेलेक कर रहे हैं ऐसा करते ही warehouse 1 की पूरी report आ रही है अब हम Sony TV 20 inches पर जाकर एंटरप्रेस कर रहे हैं यह देखिए Sony TV 20 inches की report आ रही है इसमें अभी November मा सेलेक्टेट है और हम इसी मा की report देखना चाहते हैं इसलिए हम एंटरप्रेस कर रहे हैं देखिए ऐसा करते ही हमने जो आइटम और गोडाउन सेलेक्ट किया था उसकी November मा की डिटेल्स आ रही है और इसमें स्पष्ट दिखाई पढ़ रहा है कि warehouse 1 में November मा की शिरुवात में हमारा opening balance कितना था हमने जो माल खरिद कर रखा था वो कितना था जो माल बेचा वो कितना था और अब अंत में हमारे पास कितना माल शेश है यहां ध्यान देने के बात यह है कि हमने अशोक ट्रेडर से सोनी टीवी 20 इंचेज वाले 15 नग खरीदे जबकि यहां 5 ही दिखाई पढ़ रहे हैं इसका कारण यह है कि हमने खरीदे तो 15 हैं पर वेर हाउस वन पर 5 ही रखी थे हम इस पर्चेस वाउचर की डिटेल देखना चाहते हैं यह अल्रेडी सेलेक्टेड है हम एंटर प्रेस कर रहे हैं देखिए यहां खरीद 15 की ही दिखाई दे रही है अब हम वापस पीछे चलते हैं यदि आप इसी स्क्रीन से किसी और आइटम और गोडाउन की रिपोर्ट देखना चाहते हैं तो F4 प्रेस करें यहाँ Backspace प्रेस करें अब दूसरे आइटम का नाम सेलेक्ट करें अब यहां से दूसरा गोडाउन सेलेक करें और एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ जाएं तेखिए अभी जो आइटम और गोडाउन हमने सेलेक किया था उसकी नवंबर माहा की रिपोर्ट आ रही है अब यदि हम अपनी किसी गोडाउन का नाम बदलना चाहते हैं या किसी गोडाउन को अन्य कोडाउन के अंतर गत ले जाना चाहते हैं तो वो कैसे बदल सकते हैं? आईए देखते हैं अभी हम गेटवे आफ टैली पर हैं, आल्टर के लिए A प्रेस करें यहान Go Down पर जाकर Enter प्रेस करें, लिस्ट ईफ Go Downs आ रही है, जिस Go Down में आप Changes करना चाहते हैं, उस पर जाकर Enter प्रेस करें, देखें ऐसा करते ही Go Down Alteration Screen आ रही है, इसमें यदि आप नाम चेंज करना चाहते हैं, तो वो यहां से कर सकते हैं, और यदि अंडर में चेंजिस करना चाहते हैं, तो लिस्ट अफ गोडाउंस में से वो सिलेक कर सकते हैं, यहां हमें कोई चेंजिस नहीं करना है, यह तो हमने सिर्फ आपको समझाने के लिए किया था, यदि आप टैली में कुछ काम कर रहे हैं और उसे बंद किये बगैर पर जाएं, देखिए यहां कॉमन रिपोर्ट के अंतरगत गोडाउं समरी ओप्शन दिखाई पड़ रहा है, आप इसकी साहता ले सकते हैं, आई अब देखते हैं कि यदि आपके टैली में गोडाउं की जग़ लोकेशन ओप्शन आ रहा है तो आप उसे कैसे बदल सकते है उसके लिए गेटवे ओफ टैली के स्क्रीन पर टॉप मेन्यू बार में हेल्प आप्शन में जाना होगा, हेल्प के लिए या तो यहां माउस से क्लिक करें या एफवन की प्रेस करें, ऐसा करते ही एक छोटा सा मेन्यू ओपन होगा, इसमें सेटिंग्स पर जाकर एंटर प कॉन्फिगरेशन में दूसरे ओप्शन यूस अकाउंटिंग टर्मिनलोजी ओफ जिसके आगे इंटरनेशनल लिखा हुआ है, उसे बदल कर इंडिया या सार्क करना होगा, उसके लिए उस ओप्शन पर जाएं, अब एंटर प्रेस करें, देखिए इंडिया और सार्क आ ग काम बदल गया है, हम आपको बस यही बताने वाले हैं कि ये काम कैसे करते हैं, यहां हमने वही कंपनी ओपन की हुई है, जिसमें हमने इसके पहले वाली वीडियो में गोडाउंस बनाए थे, सबसे पहले हम अपने सभी गोडाउंस की रिपोर्ट देख लेते हैं, उसके लिए हमें के लिए I प्रेस करें और Go Downs के लिए G प्रेस कर रहे हैं यह देखें लिस्ट ओफ गोडाउंस आ रही है अब हम सभी Go Downs की रिपोर्ट एक सा देखना चाहते हैं इसलिए Primary सिलेक कर रहे हैं अब Detail Report देखने के लिए Alter और F5 प्रेस करें देखें सभी Go Downs की Detailed Report आ रही है इस रिपोर्ट को विस्तरत रूप से देखने यानि Expand करने के लिए F12 प्रेस करें और यहां Expand All Levels in Detailed Format को Yes करके इस स्क्रेन को Accept कर लेते हैं अब जैसा कि आप देख रहे हैं हमारे पास Warehouse 1 पर Sony TV 30 इंचेज वाले 20 नग हैं जबकि हमारे Warehouse 2 और Warehouse 3 में इसका कोई Stock नहीं है तो हम Warehouse 1 से 55 TV उठाकर दूसरे दोनों Go Downs में रख देते हैं आईए अब देखते हैं इस Transiction को कैसे Record करेंगे यह काम हम इस Report को बन किये बगैर ही करना चाहते हैं इसलिए Go To पर जाएंगे यहां Create Voucher पर जाकर Enterprise करेंगे Accounting Voucher Creation Screen आ रही है Stock Journal Voucher के लिए यहां पर माउस से क्लिक करें और फिर यहां Stock Journal पर क्लिक करें या फिर सीधे Alter और F7 प्रेस करें देखे ऐसा करते ही Stock Journal ओपन हो गया है और इसमें उपर Transfer of Material लिखा हुआ है यह स्क्रीन दो भाग में दिखाई पड़ रही है एक है Source जिसके अंतरगर्थ हम जो माल जिस लोकेशन से दे रहे हैं उसकी डिटेल आएगी और दूसरा है Destination इसके अंतरगर्थ हम जो भी माल जिस लोकेशन पर भेज रहे हैं यहां उसकी डिटेल आएगी सबसे पहले Date Change करना हो तो वो कर ले हमें यही Date चाहिए हम Enter प्रेस करते हुए Source वाले कॉलम में Name of Item पर आ गए है यहां हमें उस Item का नाम सेलेक करना होगा जिसे हम Transfer कर रहे हैं हम Space Bar प्रेस करके List of Stock Items में से Sony TV 30 इंचिस सेलेक कर रहे हैं अब यहां हमें वो Location सेलेक करनी होगी जहां से हम माल दे रहे हैं उसके लिए Space Bar प्रेस करके List of Go Downs में से Warehouse 1 सेलेक कर रहे हैं यहां वो Quantity टाइप करें जो जा रही है हम Warehouse 1 से 5-5 TV दो स्थानों पर भेज रहे हैं यानि कुल 10 TV भेज रहे हैं इसलिए यहां पर 10 टाइप कर रहे हैं एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ें देखिए Rate और Amount अपने आप आ गए हैं अब हम वापस Source के अंतरगत Name of Item में आ गए हैं अब यदि आप कोई और Item ट्रांसफर करना चाहते हैं तो इसी तरह उसकी Detail भी दे सकते हैं हम कोई दूसरा Item ट्रांसफर नहीं कर रहे हैं इसलिए End of List सेलेक करके आगे बढ़ रहे हैं ऐसा करते ही हम Destination वाले कॉलम में आ गए हैं यहां हम जो Item जिस Go Down में ट्रांसफर कर रहे हैं यानि भेज रहे हैं उसकी Detail देना है हम Sony TV 30 inches वाले 5 नग वेरहाउस 2 में ट्रांसफर कर रहे हैं यहां हमें वो रेट टाइप करना होंगे जो Source में दिखाई पड़ रहे हैं Enter प्रेस करते हुए आगे बढ़ें अब हम 5 टीवी जो की वेरहाउस 3 में भेज रहे हैं उसकी भी डिटेल इसी तरह डाल देते हैं अब इस स्क्रीन को Accept कर लेते हैं और Escape की प्रेस करते हुए वापस Go Down समरी पर चलते हैं ये देखे वेरहाउस 2 और वेरहाउस 3 दोनों जगहों पर पहले Sony TV 30 इंचिस का कोई स्टॉक नहीं था पर अब दिखाई पड़ रहा है इसी तरह वेरहाउस 1 पर पहले Sony TV 30 इंचिस के 20 नग स्टॉक में थे जो अब कम होकर 10 ही रह गए हैं Stock Query Stock की सबसे महतपून समरी है जो आपके व्यावसाई कामों को सरल बनाती है साथ ही आपके काम को गती प्रदान करती है Stock Query का शाब्दिक अर्थ है Stock से संबंधित प्रश्न सरल शब्दों में हम कह सकते हैं कि Stock Query एक ऐसी रिपोर्ट है जिसमें हमें किसी स्टॉक से संबंधित सभी प्रश्नों के जवाब एक ही इस्थान पर मिल जाते हैं यदि हम इस रिपोर्ट को जादूई रिपोर्ट कहें तो भी कोई अतिश्योक्ति नहीं होगी इसके पहले हम आपको वीडियो नंबर 40 और 41 में Stock Item Report और Stock Group समरी देखना बता चुके हैं लेकिन ये दोनू Stock को देखने की Basic Reports हैं इनसे हमें किसी भी एक Stock Item की पूरी जानकारी नहीं मिलती जैसे कि Stock Item किस Group और Category का है उसकी Cost Price क्या है Standard Selling Price क्या है Last Purchase किस भाव की है Last Sell किस भाव से किया था अभी कौन से Go Down में कितना Stock है समान Category या समान Group का कौन सा माल कितना Stock है इस माल के सबसे बड़े Supplier और Customer कौन कौन से है यानि Top Buyers और Sellers कौन है इत्यादी यदि आप किसी Stock Item की इन सभी जानकारीों को एक सा देखना चाहते हैं तो आपको Stock Query का उपयोग करना होगा यहां हमारे आप से एक निवेधन है कि इसके उपयोग को अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंते तक जरूर देखें तो चलिए Tally में काम शुरू करते हैं यहां हमने अपनी एक Company ओपन कर ली है आपको याद दिला दें कि यह वो ही Company है जिसमें हमने Go Downs और Categories पर काम किया था आप चाहें तो अपनी किसे भी Company जिसमें आपने Stock Items पर काम किया हो उसे Open करके हमारे बताय अनुसार काम कर सकते हैं Tally Prime में Stock Query को देखने के तीन तरीके हैं जिने हम एक एक करके बताएंगे अब हम Gateway of Tally पर हैं Stock Query के लिए हमें Display More Reports पर जाना होगा उसके लिए D प्रेस करेंगे Statements of Inventory के लिए E प्रेस करेंगे अब Stock Query के लिए D प्रेस करेंगे ऐसा करते ही List of Stock Items आ रही है इसमें से हमें वो Stock Items सेलेक करना होगा जिसके हम रिपोर्ट देखना चाहते हैं हम Sony TV 20 Inches सेलेक कर रहे हैं देखें यहां हमारे सामने Sony TV 20 Inches की Stock Query Report ओपन हो गई है इसमें सबसे उपर हमें आइटम से संबंधित सभी महतपून जानकारी प्राप्त होती है जैसे Stock Item का नाम, उसका Group, उसकी Category, उसका Closing Balance, Closing Value, Cost Price, Standard Selling Price, इत्यादी यदि आपने अपनी कंपनी में GST Enable किया हुआ है तो आप इसी स्क्रीन पर इस आइटम पर GST की जानकारी भी प्राप्त कर सकते हैं उसके लिए हम F12 प्रेस करेंगे, यहां Show, State & 4 को Yes करके इस स्क्रीन को Accept कर लेते हैं देखिए यहां पर GST की Detail तो आ रही है पर GST के Rate में 0 आ रहा है वो इसलिए क्योंकि हमने इस Company में GST तो Enable किया हुआ है पर GST की कोई Detail नहीं दी है यदि आपने GST Enable करके उसकी कोई Details दी होंगी तो वो भी यहां पर दिखाई पड़ेंगी हम वापस F12 प्रेस करके Show, State & 4 को No कर देते हैं इस रिपोर्ट में आप नीचे की और चार भाग देख रहे हैं इसमें पहला भाग है Purchase का, दूसरा है Cells का, तीसरा है Go Down का और चौथा है Category का चलिए इन चारों को एक एक करके समझा देते हैं पहला भाग है Purchase का, इसमें सबसे उपर Last Purchase On के आगे इस आइटम की आखरी Purchase की डिटेल आ रही है और उसके नीचे एक लिस्ट दिखाई पड़ रही है, जिसमें सबसे उपर आखरी Purchase है और उसके बाद एक एक करके उसके पहले वाली Purchase दिखाई पड़ रही है यानि ये जो लिस्ट है, वो Descending Order में है, यानि घटते क्रम में है इस लिस्ट से ये सपश्ट हो रहा है कि ये आईटम हमने किस तारिक को, किस पार्टी से, कितना खरीदा और किस भाव में खरीदा यदि आप किसी Purchase का Voucher देखना चाहते हैं, तो उस पर जाकर Interpress करके देख सकते हैं आई अब बात करते हैं Cells वाले भाग की, Purchase की तरह ही इसमें Cells की डिटेल्स आ रही है यहाँ पर एक बाद ध्यान दे, Purchase और Cells में By Default अधिक्तम 5-5 Transactions ही दिखाई पड़ते हैं आप चाहें तो अपनी जरूरत के हिसाब से इन्हें कम या ज्यादा कर सकते हैं उसके लिए F12 प्रेस करें अब यहाँ Number of Last Transactions to Show के आगे वो Number टाइप करें जितने Transactions आप देखना चाहते हैं हम 10 टाइप करके इस स्क्रीन को Accept कर रहे हैं देखे ऐसा करते ही यहाँ कुछ Transactions और बढ़ गए हैं पर यह 10 नहीं हैं क्योंकि अभी हमारी कमपनी में कुल इतने ही Transactions हुए हैं अगर हमारी कमपनी में 10 से अधिक Transactions होते तो यहाँ पर उसमें से आखरी के 10 दिखाई देते चले अब बात करते हैं तीसरे भाग की यदि आपने अपनी कमपनी में Go Down बनाए हुए हैं तो यहाँ उनकी Detail दिखाई पड़ती है जैसे कि हमने अपनी कमपनी में Go Downs बनाए हुए हैं तो यहाँ दिखाई पड़ रहा है कि हमारे किस Go Down में Sony TV20 इंचिस का कितना Stock है अब हम बताते हैं चौते भाग के बारे में इसमें हम जिस आइटम की रिपोर्ट देख रहे हैं यदि हमने उसे कोई कैटेगरी बना कर उसमें रखा है तो उस कैटेगरी में जितने भी Stock आइटम्स होंगे उनके नाम, Available Quantity, Cost और Sell Price यहाँ पर दिखाई पड़ेगी अब हम आगे बढ़ते हैं हम जिस आइटम की रिपोर्ट देख रहे हैं उसे हमने जिस भी ग्रूप में बनाया है यदि हम उस ग्रूप में बने सभी Stock आइटम्स की रिपोर्ट देखना चाहते हैं तो F12 प्रेस करेंगे अब Show Stock Items of the Same Stock Group को Yes करेंगे और इस स्क्रीन को Accept कर लेंगे देखे ऐसा करते ही Same Category वाले आइटम की जगह पर उस ग्रूप के अंतरगत बने सभी Stock Items के नाम, Available Quantity, Cost और Sell Price दिखाई पड़ रही है अब हम वापस पहले वाली स्थिती में चलते हैं उसके लिए फिर से F12 प्रेस करेंगे और Show Stock Items of the Same Stock Group को No कर देंगे और इस स्क्रीन को Accept कर लेंगे इसे रिपोर्ट पर रहते हुए आप कुछ अन्य रिपोर्ट भी प्राप्त कर सकते हैं उसके लिए Change View पर माउस से क्लिक करें या फिर उसकी शॉटकट की Ctrl और H प्रेस करें देखे रिलेटेड रिपोर्ट के अंतरगत कुछ नाम दिखाई पड़ रहे हैं आप जो भी रिपोर्ट देखना चाहते हैं उस पर जाकर एंटर प्रेस करें हम टॉप बायर्ज और सेलर्ज पर जाकर एंटर प्रेस कर रहे हैं यहां आप देख सकते हैं ऐसा करते ही Based on Value यानि मूली के आधार पर इस आइटम के लिए टॉप बायर्ज और सेलर्ज तोनों की Purchase और सेल्स की रिपोर्ट आ रही है चलिए पहले बात करते हैं Purchase की हमने जिससे सबसे ज्यादा रुपे का माल खरीदा है उसका नाम, क्वांटिटी और वैल्यू सबसे उपर आ रहे हैं और उसके बाद क्रमश उससे कम अमाउंट की Purchase जिस पार्टी से की है उसकी डिटेल आ रही है इसी तरह Cells में भी हमने सबसे ज्यादा अमाउंट का माल जिसे बेचा है उसकी डिटेल सबसे उपर आ रही है और उसके बाद क्रमश उससे कम अमाउंट वाले कस्टमर्स की डिटेल आ रही है यानि ये भी घट्ते क्रम में है इस रिपोर्ट को यदि आप Based on Value की बजाए Based on Quantity यानि Quantity के आधार पर देखना चाहते हैं तो F12 प्रेस करें Quantity wise पर जाकर एंटर प्रेस करें देखिए ऐसा करते ही रिपोर्ट Based on Quantity आ रही है इसमें सबसे ज्यादा Quantity वाली पार्टी की डिटेल उपर आ रही है और उसके बाद उससे कम Quantity वाली पार्टी की डिटेल्स आ रही है यदि आप वापस Based on Value वाली रिपोर्ट चाहते हैं तो F12 प्रेस करके कर सकते हैं इस तरह की लिस्ट का सबसे बड़ा फायदा हमें Cells में मिलता है मान लीजिए हमने कोई आइटम बड़ी मात्रा में खरीद लिया है और हम उसे बेचना चाहते हैं तो उसके लिए हम इस लिस्ट में से बड़ी-बड़ी कस्टमर्स के नाम देखकर उनसे संपर्क कर सकते हैं और उन्हें अपना माल आसानी से बड़ी मात्रा में बेच सकते हैं अब यदि आप किसी दूसरे स्टॉक आइटम की रिपोर्ट देखना चाहते हैं तो इसी स्क्रीन पर रहते हुए F4 प्रेस करें अब लिस्ट आफ स्टॉक आइटम्स में से दूसरे आइटम को सिलेक कर लें ये देखिए सिलेक किये गए आइटम की रिपोर्ट आ रही है चलिए अब आपको इस रिपोर्ट का सबसे महत्पून उप्योग बता देते हैं इसे हम एक उदारण से समझ लेते हैं हमारे एक पुराना ग्रहक बालाजी ट्रेडर से आया और इसने हमसे कहा कि 20 इंचिस वाले सोनी टीवी के दोनक देती जी हमने बिल बनना शुरू किया हमने आइटम का नाम सेलेक किया और उसने हमसे कुछ सवाल जवाब किये उसने पूछा सोनी टीवी 20 इंचिस का क्या रेट है हमने कह वही है जो पिछली बार था उसने पूछा पिछली बार क्या रेट था अब हमें या तो पार्टी का लेजर खुल कर देखना होगा या स्टॉक आइटम की रिपोर्ट खुल कर देखनी होगी तब जाकर हम उसको पिछली बार का रेट बता सकेंगे पर यदि आप ये काम शिखरता से करना चाहते हैं तो बैक स्पेस की प्रेस करके स्टॉक आइटम के नाम पर आ जाएं और अब आल्टर और एस प्रेस करें देखें उस आइटम की स्टॉक क्वेडी रिपोर्ट आ रही है इसमें सेल्स वाले भाग में सेल्स के आगे उसी पार्टी का नाम आ रहा है जिसका हम बिल बना रहे हैं साथ ही पहले हमने उसे कब, कितना और किस भाव में ये आइटम बेचा है उसकी डिटेल आ रही है हमने पिछला भाव देखकर उसे आसानी से बता दिया उसने फिर पूछा, अभी आपके मेन लोकेशन यानि वेर हाउस वन पर 20 इंचेस वाले सोनी टीवी कितने हैं, बताएं मैं सभी ले लूँगा हमने अपना स्टॉक बता दिया, उसने हमसे फिर एक प्रशन किया, आपके पास और कौन-कौन सी कंपनी के 20 इंचेस वाले टीवी अविलेबल हैं, हमने आइटम आफ सेम केटिगरी में देखकर अन्य कंपनियों के नाम बता दिये उसने फिर एक प्रशन किया, सोनी के और कौन-कौन सी साइस के टीवी आपके पास हैं, हमने F12 प्रेस किया और शो स्टॉक आइटमस अब दे सेम स्टॉक ग्रूप को येस करके अन्य साइस के सोनी टीवी की जानकारी दे दी इसे तरह कस्टॉमर किसी अन्य आइटम के बारे में भी जानकारी मांगे, तो आप F4 प्रेस करके यहीं से उसे दूसरे आइटम की भी पूरी जानकारी दे सकते हैं यहां हमारा कहने का तात पर यह है कि बिल बनाते समय ही हम किसी भी स्टॉक आइटम से संबंधित सभी जानकारी इस स्टॉक क्वेरी रिपोर्ट की साहता से प्राप्त कर सकते हैं चलिए अब स्टॉक क्वेरी देखने का एक तरीका और बता देते हैं जब आप Tally में कोई काम कर रहे होते हैं और उसे बंद किये बिना आपको Stock Query देखना हो तो आप Go To पर माउस से क्लिक करें या Alter और G प्रेस करें देखिए Common Report के अंतरगत Stock Query Option दिखाई पड़ रहा है टैली में हम जितने भी Transactions Record करते हैं उन सब की एक साथ Report पर यदि आपने Cells या Purchase के जो Transactions Record किये हैं सिर्फ उनकी Report देखना चाहते हैं तो टैली ने उसके लिए Cells Register और Purchase Register का Option अलग से दिया है तो चलिए Cells Register और Purchase Register के बारे में जान लेते हैं Cells Register में हमें Cells यानि विक्रे से संबंदित सभी जानकारी एक साथ मिल जाती है जैसे दिनांक, Customers का नाम, पताव, Voucher Number, Item का नाम, उसकी Quantity, Rate, Total Bill, Amount, इत्यादी इसी तरह Purchase Register में Purchase यानि खरीट से संबंदित सभी जानकारी एक साथ मिल जाती है जैसे दिनांक, Suppliers का नाम, पताव, Voucher Number, Item का नाम, उसकी Quantity, Rate, Total Bill, Amount, इत्यादी संब्षिप में हम ये कह सकते हैं कि इन रजिस्टरों में हमने Party का लेजर बनाते समय और Cell Purchase के Transactions record करते समय जो भी Details दी होंगी वे सभी एक साथ एक ही इस्थान पर देखने को मिल जाती है Cells Register और Purchase Register को देखने के दो तरीके हैं तो चलिए पहला तरीका देखते हैं अभी हम Gateway of Tally पर हैं, यहाँ से हमें Display More Report पर जाना होगा उसके लिए D प्रेस करेंगे अब Account Books के लिए A प्रेस करेंगे यह देखिए यहां Registers Hiding के अंतरगत बहुत सारे Registers दिखाई दे रहे हैं जैसे Contra Register, Payment Register, Receipt Register, Cells Register, Purchase Register रित्यादी हम Cells Register देखना चाहते हैं, इसलिए इसका Shortcut S प्रेस करेंगे यह देखिए Cells Register उपन हो गया है यहां हमें Cells की Month-wise जैसे April, May, June से लेकर मार्श तक की Report दिखाई दे रही है आप जिस भी महा के सभी Cells Vouchers देखना चाहते हैं उस पर जाकर इंटरप्रेस करें हम December के सभी Cells Vouchers देखना चाहते हैं तो December पर जाकर इंटरप्रेस कर रहे हैं यह देखिए इस महा में जितनी भी Cells चाहे वे Cash में हुई हो या Credit में सभी दिखाई दे रही हैं अब हम F12 प्रेस करके कुछ Configuration कर लेते हैं यहां हम सबसे उपर Show Narrations Option को Yes कर रहे हैं ऐसा करने से यदि हमने Vouchers में Narrations दी होंगी तो वो दिखाई पड़ेंगी इसके बाद है Format of Report इसमें हम Detailed को Select कर रहे हैं अब Report में हम Stock Item की Details भी देखना चाहते हैं इसलिए Show Inventory Details को Yes कर लेते हैं इसे तरह आप अपनी जरूरत के हिसाब से Any Options को Yes या No कर सकते हैं अब इस Screen को Accept कर लेते हैं यह देखिए December मा के सभी Cells Vouchers की Detail आ रही है अगर आप चाहें तो इस Report को Column Format में भी देख सकते हैं इसके लिए F8 प्रेस करें देखें ऐसा करते ही Column Register Alteration के एक Screen आ गई है यहाँ पर बहुत सारे Options दिखाई दे रहे हैं आप इन्हें ध्यान से पढ़ लें और अपनी जरूरत के नुसार Yes या No कर लें हम सभी को Yes कर रहे हैं आखिर में Type of Column में End of List को Select करके इस Screen को Accept कर लेते हैं देखिए Report of Register Format में आ रही है और हमने जिन Options को Yes किया था वे सभी यहां अलग-अलग Columns में दिखाई दे रहे हैं सभी Columns को Right Arrow और Left Arrow Key से Scroll करके देखा जा सकता है यदि आपने Voucher बनाते समय कॉलम में दिखाई दे रहे Heading के अंतरगरत उनसे संबंधे Details दी होंगी तो वे यहां पर दिखाई देंगी हमने अधिकांश में कोई Details नहीं दी थी इसलिए ज्यादतर Columns प्लेंक का रहे हैं इस प्रकार आपने जो Cells की हैं उनकी संपुर्ण Details Cells Register के माध्यम से एक जगह पर देखी जा सकती है अब यदि आप इस report को export करना चाहते हैं यानि इस report को Excel या PDF के format में लेना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं चलिए ये भी बता देते हैं export करने के लिए यहां top bar में export पर क्लिक करें या फिर shortcut alter और E Keys को प्रेस करें अब current के लिए R प्रेस करें देखे ऐसा करते ही यहां पर सामने एक screen आ गई है जिसमें export से समबंदित सभी details दिखाई दे रही हैं जैसे report type, format of report, file format, export to, folder path और file name यदि आप इन पैसे किसी में भी कुछ परिवर्दन करना चाहते हैं जैसे file का format या file का नाम बदलना चाहते हैं तो बदल सकते हैं इसके लिए आपको इसे configure करना होगा configure करने के लिए c press करें एसा करते ही list of configuration आ गई है यहां से आप जिस option में भी alteration करना चाहते हैं कर सकते हैं हम file का format jpeg से बदल कर excel करना चाहते हैं उसके लिए down arrow से file format पर जाएंगे अब enter press करेंगे अब list of file formats में से अपनी आवशक्ता नुसार format select कर लेंगे हम excel पर जाकर enter press कर रहे हैं अब control और a keys से इसे accept कर लेंगे यह देखिए setting update हो गई है अब send पर click करें या e press करें देखिए ऐसा करते ही report export हो गई है और excel में open भी हो गई है चलिए हम इसको बंद करके फिर से टैली पर चलते हैं यदि आप इस register का print निकालना चाहते हैं तो उसके लिए control और p press करें अब यदि आप print के पहले कुछ configure करना चाहते हैं तो उसके लिए c press करें पूरी configuration list देखने के लिए show more पर जाकर enter press करें अब इस list में आपको जहां भी कोई change करना हो down arrow से उस पर जाकर enter press करें हमें कोई change नहीं करना है इसलिए हम escape key press करके वापस पहले वाली screen पर चलते हैं यदि आप सीधे print निकालना चाहते हैं तो पी प्रेस करें और यदि उसके पहले print preview देखना चाहते हैं तो आई प्रेस करें देखें हमारी सभी entries प्रिंट होने पर इस प्रकार दिखाई देंगी यहां पूरा preview देखने के लिए आप right arrow key का उप्योग कर सकते हैं preview देखने के बाद उसे बाहर आने के लिए escape key प्रेस करें अब यदि आप print करना चाहते हैं तो पी प्रेस करके कर सकते हैं हम escape key प्रेस करके फिर से register पर चलते हैं अभी आपने देखा कि cells register किस तरह देखते हैं ठीक इसी प्रकार हम F4 key प्रेस करके यहीं से purchase register यहां दिखाई दे रहे अन्य किसी भी register को देख सकते हैं चलिए अब इन registers को open करने का दूसरा तरीका भी बता देते हैं तैली में अगर आप कोई काम कर रहे हों और उस काम को बंद किये बिना ही कोई register open करना चाहते हैं तो go to की साहता से कर सकते हैं उसके लिए alter और g प्रेस करेंगे अब registers पर जाकर enter प्रेस करेंगे शो मोर पर जाकर enter प्रेस करेंगे देखे सभी registers के नाम दिखाई पड़ रहे हैं आप इन में से अपनी जरूरत की अनुसार सेलेक कर सकते हैं जब हम computer पर कोई काम करते हैं तो उसका original data computer में किसी निश्यत इस्थान पर store होता है इस original data की copy किसी अन्य इस्थान पर रखना backup कहलाता है और किसी भी कारण से original data के नश्ट हो जाने पर या corrupt हो जाने पर backup के तौर पर लिए गए data को वापस उप्योग में लाने की प्रक्रिया को restore करना कहते हैं आईए बात कर लेते हैं टैली की जब हम तैली में काम करते हैं तो हमारा जो भी original data है वो system में किसी निश्यत इस्थान पर store होता रहता है लेकिन कभी कभी गलती से हमारे system से data delete हो जाए या data corrupt हो जाए या फिर system में कोई problem हो जाए तो हमने जो काम किया है वो समाप्त हो जाता है यानि system से नश्थ हो जाता है original data नश्थ होने पर हम उसे दोबारा प्राप्त नहीं कर सकते हैं ऐसे इस्थिते में हमें पूरा काम फिर से करना पड़ेगा जिसमें बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा या ऐसा भी हो सकता है कि हम वो काम फिर से कर ही ना पाएं तो इस प्रकार की समस्या से बचने का समाधान ये है कि हम प्रते दिन टैली का काम समाप्त होने के बाद अपने data का backup ले लिया करें बैकप लेने का फाइदा ये है कि यदि किसी कारण से हमारा original data नश्ट हो जाता है तो हम backup को restore करके फिर से आगे काम कर सकते हैं बैकप का एक महतवपूर्ण उप्योग ये भी है कि हम इसे एक drive से दूसरे drive, pen drive, email और google drive आदी के माध्यम से अपने accountant, stakeholder के साथ share कर सकते हैं या फिर work from home के लिए भी उप्योग कर सकते हैं तो चलिए आपको बताते हैं company data का backup कैसे लिया जाता है हमने tally open कर लिया है company का backup लेने के लिए top menu bar में दिखाई दे रहे data option पर click करें या फिर alter और wire keys press करें ऐसा करते है एक छोटी window open होगी इसमें backup के लिए B press करें यह देखे B press करते ही हमारे सामने backup companies की screen आ गई है इसमें right side में एक list दिखाई पड़ रही है जिसमें उपर की और उस drive का नाम और folder का नाम आ रहा है जहां हमारा original data save हो रहा है और उसके नीचे उन companies के नाम है जिनका data उपरोक्त location पर save हो रहा है हमें इसी original data का backup लेना है left side में आप select companies for backup लिखा देख रहे हैं और उसके नीचे backup destination path में आपको computer की वो location डालना है जहां पर आप backup को रखना चाहते हैं location सेलेक करने के लिए back space की प्रेस करके backup destination path पर जाना होगा ये देखे ऐसा करते ही right side में list of folders आ गई है इसमें C drive में बने सभी folders दिखाई दे रहे हैं इनमें से यदि आप किसी folder में backup रखना चाहते हैं तो उसे select कर लें पर जैसा कि हमने अभी इसके पहले देखा था कि original data save drive पर save हो रहा है इसलिए C drive पर हम backup नहीं रखेंगे अब यदि आप किसी अन्य drive जैसे T, E या pen drive में backup रखना चाहते हैं तो specify path या select from drive की सहायता से उस location को select कर सकते हैं पर उसके पहले हमको इन्हें समझना होगा इसके लिए हम select from drive पर जाकर enter press करेंगे यह देखे ऐसा करते ही computer में जितनी भी drives और pen drive होंगी वो और कुछ folders दिखाई पड़ेंगे आप जिस drive या folder में backup लेना चाहते हैं उस पर जाकर enter press करें हम D drive select कर रहे हैं ऐसा करते ही D drive में बने सभी folders दिखाई दे रहे हैं आप इन में से जिस folder में backup लेना चाहते हैं उस पर जाकर दो बार enter press करें देखे ऐसा करते ही backup destination path में हम जहां backup लेने वाले हैं उस drive का और folder का नाम आ गया है चलिए अब specify path के बारे में बता देते हैं उसके लिए पहले backspace की press करके वापस backup destination path पर जाएं और अब list of folders में specify path पर जाकर enter press करेंगे यहां पर आपको वो path type करना होगा जहां पर आप इस company का backup रखना चाहते हैं हम d drive में एक नया folder बनाकर उसमें backup लेना चाहते हैं तो उसके लिए यहां हमने type किया d फिर colon और उसके बाद backslash लगा कर folder का नाम दिया अब एक बार enter press करेंगे ऐसा किरते ही हमसे कहा जा रहा है कि इस नाम का कोई folder नहीं है क्या आप नया folder बनाना चाहते हैं हम yes के लिए enter press कर रहे हैं यह देखिए list of folders में हमने जो folder बनाया था वो दिखाई पढ़ रहा है अब हम enter press करके आगे बढ़ेंगे यह देखिए backup destination path में जहां पर हम backup लेने वाले हैं उस drive का और folder का नाम आ रहा है तो इस तरह हम backup destination path यानि कि जहां पर backup रखना चाहते हैं वो location सिलेक कर सकते हैं अब हम company name पर आ गए हैं यहां हमें list of companies में से उन companies को सिलेक करना है जिनका हम backup लेना चाहते हैं पहले हम A to Z traders को सिलेक कर रहे हैं देखिए ऐसा करते ही हमारे दोरा सिलेक किया गया नाम company name में आ गया है इसे तरह आप जिन companies का backup लेना चाहते हैं उन्हें एक एक करके सिलेक कर सकते हैं Companies के नाम सिलेक करने के बाद अब उपर जाकर end of list सिलेक करना होगा और इस screen को अब हम accept कर लेंगे यह देखिए कुछे seconds में backup की process हो गई है चले अब d drive में चलकर देखते हैं कि backup आया है या नहीं इसके लिए हम tally की screen को minimize करके computer पर जाएंगे अब d drive पर जाएंगे यह देखिए हमारे दोरा बनाया गया folder दिखाई दे रहा है इसे open करेंगे यहां आप देख सकते हैं कि backup आ गया है ध्यान दें backup का extension हमेशा tbk900 से आरब होता है और उसके बाद company का number रहता है कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आपका backup इस तरह का दिखाई पड़े तो यह अभी आपने सीखा कि backup कैसे लेते हैं चले अब देख लेते हैं company data के backup को restore कैसे करते हैं Tally में हम जिस company में काम कर रहे हैं किसी कारण से हमारे computer से उस company का original data delete या crash हो जाता है तो हमने company data का जो backup ले रखा है हमें उसे restore करना होगा आपको समझाने के लिए हम A to Z traders delete कर देते हैं ये देखे हमारे द्वारा select की गई company इस list से चली गई है यानि delete हो गई है अमा लीजे इस तरह किसी भी कारण से हमारी company A to Z traders टैली में से delete हो गई है अब देखते हैं हमारे पास जो backup है उसके द्वारा हम company के data को restore किस तरह करते हैं company के backup को restore करने के लिए सबसे पहले top menu बार में दिखाई दे रहे data tap पर जाना होगा उसके लिए alter और Y keys press करें अब restore के लिए R press करें ये देखे restore companies की screen आ गई है जिसमें सबसे उपर select company for restore लिखा हुआ दिखाई दे रहा है इसी के नीचे restore destination path option है जिसमें टैली हमें by default एक path बता रहा है यदि आप इसी path पर backup को restore करना चाहते हैं तो आगे बढ़ जाए पर यदि किसी अन्य location पर data restore करना चाहते हैं तो restore destination path पर आना होगा उसके लिए backspace की press करें और पहले बताए अनुसार select from drive या specify path की सहता से वो location select करने जहां backup restore करना चाहते हैं हम दिखाई पढ़ रहे path पर ही backup को restore करना चाहते हैं यह enterprise करके आगे बढ़ रहे हैं यह देखे हम company name पर आ गए हैं यहां हमें वो company select करनी है जिसका हम backup लेना चाहते हैं इसके लिए हमें right side में list of companies में दिखाई पढ़ रहे specify path या select from drive की सहायता से उस location पर जाना होगा जहां हमने backup लिया था हम specify path पर जाकर enterprise कर रहे हैं और यहां d, फिर colon और उसके बाद back slash लगाकर folder का नाम backup 16, 10, 21 टाइप करके enterprise कर रहे हैं देखे हमने जिन companies का backup लिया था उनके नाम दिखाई पढ़ रहे हैं यहां हमें A to Z traders का backup restore करना है तो हम उसके नाम पर जाकर enterprise करेंगे यहां आगे बढ़ने से पहले आपको एक बात बता दें कि कभी-कभी ऐसा भी होता है कि हमने जहां backup लिया है उस location को select करने के बाद भी हमें company के नाम दिखाई नहीं पढ़ते हैं ऐसी स्थिति में पहले हमें दो बार escape की प्रेस करके वापिस पिछे आना होगा अब alter और Y की इस प्रेस करके data tap पर जाएंगे अब data path के लिए depress करेंगे देखिए यहां हमें company backup path में एक path दिखाई दे रहा है हमें इस path को बदल कर उस location का path देना है जहां पर हमने company का backup लिया है ऐसा करने के लिए इस पर जाएं और enter प्रेस करें अब यहां से select from drive पर जाकर enter प्रेस करें हमने d drive में backup लिया है तो यहां से d drive पर जाएंगे अब जिस folder में backup लिया था उस folder को select करेंगे और enter प्रेस करेंगे एक बार फिर enter प्रेस करें अब Ctrl और A की इस को प्रेस करके इस configuration को accept कर ले चलिए अब company को restore कर लेते हैं data tap पर जाएं अब restore के लिए R प्रेस करें देखें हमने जिन companies का backup लिया था list of companies में अब उनके नाम दिखाई पढ़ रहे हैं हमें A to Z traders का backup restore करना है तो हम उसके नाम पर जाकर enter प्रेस करेंगे ऐसा करते ही company name में select की गई company का नाम आ गया है और हम अगली line में आ गए हैं इसी प्रकार अगर आप चाहें तो एक ही बार में एक से ज्यादा company select करके उन्हें भी restore कर सकते हैं हमें एक ही company चाहिए थी जो हमने select कर ली है अब हम end of list select कर लेंगे और इस screen को accept कर लेंगे ये देखिए backup restore हो गया है पर अभी भी हमारी company नहीं दिखाई पढ़ रही है इसके लिए एक दो बार escape की press करें और फिर भी company ना दिखाई पढ़े तो tally बंद करके फिर से चालू करें ये देखिए list of companies में A to Z traders restore हो गई है हम A to Z traders पर जाकर enterprise करके इसे open कर लेते हैं तो इस तरह हमने company को successfully restore कर लिया है यहाँ पर हम आपको दो महत्पुन बातें बता दें पहली backup की एक copy computer के बाहर pen drive या google drive या mail के द्वारा कहीं और भी रखनी चाहिए क्योंकि यदि किसी कारण से पूरा computer खराब हो जाता है तो हमने किसी अन्य जगर जो backup लिया होता है उसका उप्योग करके किसी नए computer में अपनी company restore कर सकते हैं दूसरी बात backup restore को सीखने के लिए टैली में पहले से बनी किसी कंपनी का उप्योग ना करते हुए उसकी जगह पर एक नई company बना लें उसका backup लें उस company को delete करें और फिर backup के द्वारा उस company को restore करें करें मानली जिए हमने अपने ग्राहक आजँट TV को एक अप्रेल को पचासजार रुपए का माल बेचा और कहा कि इस बिल का payment आप 10 दिन बाद यानी 11 अप्रेल को कर दें इसी तरह दो अप्रेल को 25,000 का माल बेचा और कहा कि इस बिल का पेमेंट आप 20 दिन बाद यानि 22 अप्रेल को कर दें इसी तरह हमने तीसरा बिल 2 मई को 75,000 रुपे का बनाया और कहा कि इस बिल का पेमेंट आप 5 दिन बाद यानि 7 मई को कर दें 31 मई को वो ग्रहक आया और बोला, भाई साब, आपके 3 बिल का पेमेंट ड्यू है. उसमें से जो बिल 7 मई को ड्यू हुआ है, आप उसका पेमेंट ले लीजिए. बाकी का पेमेंट भी में जल्दी ही कर दूँगा. 7 मई को उस पार्टी का कौन सा बिल ड्यू हुआ है, ये देखने के लिए हमने उसका लेजर ओपन किया. यहां ये तो मालुम पढ़ रहा है कि किस तारिक का कौन से बिल का कितना पेमेंट लेना है. पर ये सपष्ट नहीं हो रहा है कि कौन सा बिल किस तारिक को ड्यू हुआ है बस इसी समस्या का समाधान है Bill-wise Entry जब हम Bill-wise Entry Option का उप्योग करके Transactions Record करेंगे और फिर उसके आधार पर हमें जो Report प्राप्त होगी उसमें हमें आसानी से पता चल जाएगा कि किस Bill की Due Date क्या थी यानि हमें ग्राहक से किस तारिक को कौन से Bill का Payment प्राप्त होना था तो ये तो था पहला कारण जिसकी वज़र से हम Bill-wise Entry Option के बिना Accounts Maintain करने का नहीं सोच सकते अब हम बात करते हैं दूसरे कारण की हमें किसी एक ग्राहक से कितना Payment लेना है ये तो हम उसका लेजर ओपन करके देख सकते हैं पर यदि हम सभी ग्राहकों की लेंदारी एक ही जगह पर देखना चाहते हैं और वो भी Due Dates के साथ तो वो हम इस Option को यानि Bill-wise Entry Option को Enable करने के बाद Outstanding Reports द्वारा देख सकते हैं इसके बारे में हम डिटेल में आगे बताएंगे अभी यहाँ पर आपको समझाने के लिए उस रिपोर्ट का एक चित्र बता रहे हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं इस चित्र में सपष्ट हो रहा है कि हमें किस ग्रहक से, किस Bill-number के, कितने रुपए लेना है और हमने उसे किस तारिख को पेमिंट करने का बोला था और अभी उस तारिख से कितने दिन ऊपर हो गए हैं और उसने हमें पेमिंट नहीं दिया है जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया था ये व्यवसाय के लिए बहुत ही महत्वपून आप्शन है आप इस पर अच्छे से काम करना सीख सके उसके लिए हम इस टॉपिक पर 6 वीडियोस बना रहे हैं इन में से 4 वीडियोस Bill-wise Entry पर काम करने से संबंधित है और दो वीडियोस इस पर आधारित रिपोर्ट्स के बारे में हैं आपको इस ओप्शन का सही महत्व रिपोर्ट्स देखने पर ही पता चलेगा इसलिए हमारा आपसे निवेदन है कि इन सभी वीडियोस को जरूर देखें तो आएए सबसे पहले हम टैली में एक कंपनी Bill-wise Entry के नाम से ही बना लेते हैं यह देखिए Company Created Successfully का मैसेज आ रहा है इसमें अकाउंटिंग के अंतरगरत Maintain Accounts और Enable Bill-wise Entry ऑप्शन बाई डिफॉल्ट यस दिखाई पढ़ रहा है हम इने यस ही रहने देंगे Enter प्रेस करते हुए हम आगे बढ़ रहे है यह देखिए Enable Goods and Service Tax अभी Yes है पर अभी हम इस पर काम नहीं करना चाहते हैं इसलिए इस उप्शन को No कर देते हैं और Ctrl प्लस A से इस स्क्रीन को Accept कर लेते हैं यहाँ एक महतुपूर्ण बात पर ध्यान दें यदि आपकी कंपनी पहले से बनी हुई है तो F11 प्रेस करके कंपनी फीचर्ज में ये चेक कर लेना चाहिए कि Maintain Accounts और Enable Bill-wise Entry आप्शन Yes हो यदि ये आप्शन No हो तो इन्हें Yes करके स्क्रीन को Accept कर लें चलिए अब हम कुछ Suppliers और Customers के Legers बना लेते हैं आपको हमारी बताय अनुसार काम करने में सुविधा हो उसके लिए नीचे Description में Suppliers और Customers के नाम का एक PDF दे रहे हैं समझने में आसानी हो इसलिए पहले हम एक Customer का Leger बना रहे हैं यह देखिए Sundry Data सेलेक करते ही कुछ नए Options और आ गए हैं इसमें हमें Maintain Balance Bill by Bill को यसी रखना है इसके बाद अगला Option है Default Credit Period आईए इसको समझ लेते हैं यहाँ पर हम मान लेते हैं कि हम अपने Customers को 15 दिन की Credit यानि उधारी पर माल देंगे तो यहाँ हम 15 टाइप कर देंगे ऐसा करने से जब हम Customer का Bill बनाएंगे तो उस पर अपने आप ही यह लिखा होगा कि इस Bill का Payment Customer को 15 दिन बाद किस तारिक पर करना है आप चाहें तो Bill बनाते समय भी पहले से सेट किये गए Credit Period को कम या ज्यादा भी कर सकते हैं यह हम आपको आगे बताएंगे इसके बाद Option है Check for Credit Days During Voucher Entry इसे हम एक उधारन से समझ लेते हैं मान लिजे हमने अपने Customer खुशी ट्रेडर्स को 1 अपरेल को 25,000 रुपए में एक टीवी उधार बेचा और कहा कि इसका Payment 10 दिन बाद यानी 11 अपरेल को कर देना Payment के निश्यत तारिक 11 अपरेल निकलने के बाद वो Customer आया और बगैर पिछला Payment दिये या उसके बारे में हमसे कोई बात किये बिना वो बोला भाईस आप एक टीवी उधार दे दीजे उस समय हमें भी यह याद नहीं था कि इस Customer पर हमारे एक बिल का Payment डू है और उसकी डू डेट भी निकल चुकी है हमने बिल बनाना शुरू किया जैसे ही हम Self Voucher में उस Party का नाम सेलेक करेंगे टैली हमें एक वर्निंग देगा कि इस Party का एक बिल पहले से ही Outstanding है यानि कि बकाया है और उसकी Payment की डू डेट भी निकल चुकी है बस यही Check for Credit Days during Voucher Entry option को Yes करने का फायदा है यदि हम इसे No रखते हैं तो फिर इस तरह की Warning नहीं आएगी यहाँ एक बात ध्यान रखें कि सभी Options हमें तभी दिखाई पड़ते हैं जब हमने Under में Sundry Creditors या Sundry Datas Group सेलेक किया होगा यानि जब हम इन Groups के अंतरगत Legers बना रहे होंगे ध्यान रखें यदि आपने पहले से Leger बनाए हुए हैं और उसके बाद Bill-wise Entry Option यस किया है यानि Enable किया है तो पहले से Sundry Creditors और Sundry Datas Group के अंतरगत जो Legers बने होंगे उनमें Alteration करके आपको इन Options को अपनी जरूरत के हिसाब से Activate करना होगा अब हम इस स्क्रीन को Accept कर लेते हैं इसी तरह हमने इन तीनों Options का उप्योग करते हुए अपने सभी Customers के Legers बना लिये हैं अब हम एक Supplier का Leger भी बना लेते हैं देखिए यहाँ भी Sundry Creditors Group सेलेक करने पर पहले की ही तरह तीनों Options आ रहे हैं इन में से हम सिर्फ Maintain Balance Bill by Bill को Yes रहने दे रहे हैं और नीचे के दोनों Options को ऐसे ही छोड़ रहे हैं क्योंकि इन Options की उप्योगिता Customers के Legers बनाते समय ज्यादा होती है अब हम इस स्क्रीन को Accept कर लेते हैं इसी तरह हमने अपने सभी Suppliers के Legers भी बना लिये हैं हमने राज Electronics से 1 अप्रेल 2021 को Sony TV 20 inches के 2 नग 21,000 रुपए प्रती नग के हिसाब से उधार खरीदे जिसका Bill नंबर है 311 Supplier ने माल देते समय हमसे कहा कि इस Bill का Payment आपको 30 दिन बाद यानी 1 मई को करना है यहाँ पर हम आपको बता दें कि आगे काम करने में सुविधा हो उसके लिए हमने Purchase Account, Sells Account, Stock Item और Unit पहले से ही बना ली हैं तो चलिए अब Transaction Record कर लेते हैं सबसे पहले हम Supplier Invoice नंबर में Supplier का Bill नंबर 311 टाइप कर रहे हैं यहाँ Date में Supplier के Bill की Date टाइप करेंगे यहाँ पर Party का नाम सेलेक करेंगे यहाँ Purchase Account सेलेक करेंगे यहाँ हमें Stock Item सेलेक करना होगा अब जैसे ही हम Quantity और Rate डाल कर Enter Press करते हुए आगे बढ़ेंगे Accept की छोटी विंडो आने के पहले Bill-wise Details की स्क्रीन दिखाई पड़ेगी जिसमें Method of Adjustment के अंतरगत चार Options Advanced, Against Reference, New Reference और On Account दिखाई दे रहे हैं इनी चार Options के माध्यम से हम Bill-wise Accounts मेंटेन करते हैं एक एक करके हम इन चारों Options को समझेंगे ध्यान रखें ये चारों Options हमें Sell, Purchase, Receipt, Payment, Journal, Debit Note और Credit Note Vouchers में Entry करते समये मिलते हैं यहाँ पर एक खास बात ध्यान रखें कि कई बार Voucher बनाते समये F11 यानि Company Features में Enable Bill-wise Entry Option Enable यानि Yes होने और सभी Legers में Maintain Balance Bill-by-Bill Yes होने के बाद भी ये चारों Options दिखाई नहीं देते हैं यानि कि Bill-wise Details की Screen नहीं आती है तो ऐसी स्थिती में आपको Voucher Screen पर रहते हुए F12 प्रेस करना होगा यह देखिए यहाँ Configuration में Use Default Bill-wise Details for Bill Allocation Yes होगा उसे No कर दें और Ctrl-A से इस Configuration को Accept कर लें और Enter Press करके आगे बढ़ें ऐसा करते ही चारों Options आ जाएंगे तो चलिए इन चारों Options में से इस वीडियो में New Reference को समझ लेते हैं जैसा कि इसका नाम है New Reference New का मतलब है नया और Reference का मतलब यहाँ है Bill या Invoice इस तरह से New Reference का मतलब हुआ नया बिल जब भी हमको अपने Supplier से कोई नया बिल मिलता है और हम उसकी टैली मेंटरी करते हैं या फिर जब हम अपने Customers को माल बेचते समय कोई नया बिल बनाते हैं तो उस समय Prior New Reference Option को सेलेक करते हैं और यही कारण है कि Purchase और Sales Voucher में By Default New Reference ही सिलेक्टेड रहता है अन्य ऐसी परिस्थितियां कौन सी हैं जिसमें हम New Reference की जगह दूसरी Adjustment Method सेलेक करते हैं यह आगे की वीडियोस में बताएंगे यह यहाँ पर हम New Reference को सेलेक करते हुए आगे बढ़ गए हैं यहाँ Supplier का वो ही Bill Number आ रहा है जो हमने पहले टाइप किया था Enterprise करके आगे बढ़ें Due Date या Credit Days में Supplier ने हमें जितने दिन की उधारी पर या माल दिया है उतने दिन टाइप करें या जिस तारिक पर payment करने को कहा है वो तारिक टाइप करें हम तीस टाइप करके Enterprise कर रहे हैं देखिए ऐसा करते ही तारिक अपने आप आ गई है इसके बाद Enterprise करते हुए इस Voucher को Accept कर लेते हैं इसी तरह हमने कुछ खरी दी और की है जिनके Entry भी हमने Tally में कर ली है इस वीडियो में हम आपको जो समझा रहे हैं उसके अनुसार आपको काम करने में सुविधा हो उसके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में हम एक PDF दे रहे हैं आईए अब हम आपको New Difference के साथ एक Sales Voucher भी बना कर बता देते हैं कस्टमर को माल देते समय हमने उसे कहा कि इस बिल का payment आपको 10 दिन में करना है अब हमने कस्टमर का बिल बनाना शुरू किया यह देखिए Bill-wise Details में यहां भी New Reference Selected है और हमें यही चाहिए हम Enterprise करके आगे बढ़ रहे हैं ध्यान दे यह वही नंबर आ रहा है जो हमारे बिल का है Enterprise करके आगे बढ़ते हैं देखिए Due Date या Credit Days में पहले से ही 15 Days लिखा आ रहा है इसका कारण यह है कि हमने अपने सभी कस्टमर्स के लेजर्स बनाते समय Default Credit Period में 15 Days टाइप किया हुआ है अब चुके हमने यह माल ग्रहक को 10 दिन की उधारी पर दिया है इसलिए हम यहां पर 10 टाइप कर देते हैं यहां इस बात का ध्यान रखें कई बार Tally के Educational Version में काम करते समय एक परिशानी आती है यहां Due Date पर करसर नहीं जाता है अब एंटर प्रेस करते हुए इस Voucher को Accept कर लेंगे चार्ट में बताए अनुसार पहले Cells Bill की Entry हमने आपको करके बता दी और इसी तरह आखिरी Bill को छोड़ कर बाकी सभी Cells Vouchers की Entries भी हमने Tally में कर ली है यहां पर एखास बात बता दें जब हमने आखिरी Bill बनाना शुरू किया और जैसे ही हमने Party का नाम सेलेक करके Enterprise किया देखिए नीचे एक Warning आ रही है जिसमें लिखा है कि आप जिस Party का Bill बना रहे हैं उसके दो Bill पहले से ही Outstanding है याने की बकाया है और उनकी Payment की Due Date निकल चुकी है अब आप चाहें तो Customer को माल दें या ये कहकर वापस कर दें भाई पहले के Bill Overdue हो चुके हैं क्रप्या आप उनका Payment कर दें तभी हम आपको माल दे सकेंगे यदि आप Overdue के बाद भी Bill बनाना चाहते हैं तो Keyboard पर कोई भी Key Press करें हम Enter Press करके आगे बढ़ रहे हैं 31 मई 2021 को हमारा एक Customer आजाद TV आया और बोला कि मुझे आपके तीन Bill का Payment करना है उनमें से एक Bill 75,000 रुपे का है अभी मैं उसका Payment कर रहा हूँ हमने Receipt Voucher ओपन किया Date Change की, Party का नाम सेलेक किया Amount Type किया और Enterprise किया यह देखें Method of Adjustment के चारों Options दिखाई पड़ रहे हैं यहाँ पर हम आपको याद दिला दें कि पिछली वीडियो में हमने देखा था कि जब हम कोई भी Purchase या Sell करते हैं तो उसके Transaction को Record करते समय Prior New Reference का उपयोग करते हैं उसी तरह जब हम उसका Payment करते हैं या हमें Customer से Payment प्राप्त होता है यानि जब हम Payment Voucher या Receipt Voucher बनाते हैं तो Prior Against Reference का उपयोग होता है यहाँ पर हम आपको बता दें कि Payment Voucher या Receipt Voucher बनाते समय By Default Against Reference Select ही रहता है हम Enterprise करके आगे बढ़ रहे हैं यह देखिए ऐसा करते ही हमें उस Customer से जितने भी बिल का जो भी Amount लेना बाकी है वो दिखाई पड़ रहा है हम इन में से 75,000 वाले बिल पर जाकर Enterprise कर रहे हैं Debit में हम Cash Account सेलेक्ट कर रहे हैं और अब Enterprise करते हुए इस Voucher को Accept कर लेते हैं आईए अब Payment Voucher का भी एक Transaction Record कर लेते हैं उसके लिए पहले हम अपने Supplier राज Electronics का Leisure ओपन करके देख लेते हैं कि उसे हमें कितना रुपिया देना है यह देखिए हमें तीन बिल का Payment करना है यहां हमने मन बनाया कि हम 21,000 वाले एक बिल का तो पुरा Payment कर देते हैं और 63,000 वाले बिल में से 13,000 दे देंगे तो यह बिल Round Figure में देना रहेगा तो इस तरह हम उन्हें अभी 34,000 दे देते हैं हम Escape की प्रेस करते हुए इस स्क्रीन से बाहर आ जाते हैं अब आईए Payment Voucher ओपन करके इस Transaction को Record कर लेते हैं सबसे पहले Date Change कर लेते हैं यहां पर Party का नाम सेलेक करेंगे अब यहां पर हम Amount Type करके Enter Press कर रहे हैं यह देखिए Method of Adjustment में Against Reference Selected है हम Enter Press कर रहे हैं ऐसा करते ही Pending Bills की एक List आ रही है हम इसमें से पहले 21,000 वाले Bill पर जाकर Enter Press कर रहे हैं अब Enter Press करते हुए अगली Line में आ गए हैं अब यहां फिर से Against Reference Select करते हुए आगे बढ़ रहे हैं यह देखिए फिर से Pending Bills की List आ रही है इसमें से हमें वो Bill सेलेक करना है जिसमें हम 13,000 एजिस्स करना चाहते हैं तो यह हम 63,000 वाले Bill पर जाकर Enter Press करके आगे बढ़ रहे हैं यहां पर Cash Account सेलेक कर लेंगे अब Enterprise करते हुए इस Voucher को Accept कर लेंगे और चलिए अब हम समझ लेते हैं एजिस्मेंट की Advanced Method ये बारे में 31 मई 2021 को ही हमारे पास एक नया कस्टमर भारत Enterprises आया और उसने कहा कि मुझे Sony TV 206 का एक नक्चा हीए मैं अभी आपको 10,000 रुपए Advanced दे देता हूँ आप मुझे TV भिजवा दीजिए दो-चार दिन में आकर पाकी का पिमिंट कर दूँगा तो आईए उसकी 10,000 रुपए की Receipt बना देते हैं सबसे पहले Date Change कर लेंगे यहां हम Alter और C प्रेस करके कस्टमर का Leisure बना लेते हैं अब Credit में Amount 10,000 रुपीज टाइप करेंगे एंटरप्रेस करेंगे यह देखें यहां पर Adjustment की चारों Methods दिखाई पड़ रही हैं इनमें से हम Advanced पर जाकर एंटरप्रेस करेंगे Name में हम जो Voucher बना रहे हैं उसी का नंबर दिखाई पड़ रहा है पर यहां हम पहले की तरह Voucher नंबर का उपयोग नहीं करेंगे यहां हमें Advanced प्राप्त हुआ है उसकी अलग पहचान के लिए हम Advanced लिखकर पार्टी का नाम भारत Enterprises टाइप कर रही हैं Due Date का तो यहां पर कोई सवाल ही नहीं है क्योंकि हमें Party से कुछ लेना नहीं है यह तो Advanced है हम Enterprise करते हुए आगे बढ़ रहे हैं यहां Cash सेलेक करके इस स्क्रीन को Accept कर लेते हैं हम आज ही Customer को TV भेज रहे हैं उसके लिए हमें Advanced को Adjust करते हुए Sell Bill बनाना होगा यहां पर हम आज की Date टाइप कर रहे हैं यहां पर Party का नाम यहां Cells Account और यहां Item का नाम Quantity Rate डालते हुए आगे बढ़ रहे हैं यह देखिए Adjustment की चारों Methods दिखाई पढ़ रही हैं अब चूंकि हमें Advanced प्राप्त हो चुका है और पहले हम Receipt Voucher में उसके Advanced का Reference दे चुके हैं इसलिए हमें New Reference की जगह Against Reference पर जाकर Enterprise करना होगा यह देखिए ऐसा करते ही हमें वह reference दिखाई पढ़ रहा है जो हमने Advanced का Receipt Voucher बनाते समय दिया था हम उस पर जाकर Enterprise कर रहे हैं अमाउंट में हमें Advanced का अमाउंट टाइप करना होगा जो कि अब दिखाई नहीं पढ़ रहा है तो हम Backspace की प्रेस करेंगे यह देखिए Advanced अमाउंट दिखाई दे रहा है हम वापस Enterprise करके आगे बढ़ रहे हैं और यहां अमाउंट में 10,000 टाइप कर रहे हैं अब देखिए जैसे ही हमने Enterprise किया वापस Adjustment की चारों मेथर्स दिखाई पढ़ रही हैं और अमाउंट में TV का बचा हुआ अमाउंट दिखाई दे रहा है यहां हमें बिल के बचे हुए अमाउंट के लिए एक नया reference बनाना होगा अभी New Reference selected है तो हम Enterprise कर रहे हैं यह देखिए New Reference में वही नंबर आ रहा है जो हमारे Sell Bill का है अब हम Enterprise करते हुए इस voucher को Accept कर लेते हैं आईए सबसे पहले समझते हैं कि Outstanding Reports क्या हैं इस रिपोर्ट से हमें एक ही जगह पर यह पता लग जाता है कि हमें किस पार्टी से किस तारीक को क्या लेना है या किस पार्टी को किस तारीक को क्या देना है शॉट में ये रिपोर्ट हमें अपनी लेंदारी और देंदारी के बारे में डीटेल में बताती है इसकी ज्यादा डीटेल्स हम आगे काम करते समय समझेंगे आगे बढ़ने से पहले हम एक पर्चेस का और एक सेल्स का ट्रांसेक्शन रिकॉर्ड कर लेते हैं एक जुन को हमने साई सेल्स से सोनी टीवी 20 इंचिस का एक नक 21,000 के भाव से उधार खरीता इस ट्रांसेक्शन का बिल नंबर है 51 इसका पैमिन्ठ हमें 15 दिन बात करना है आईए इसका पर्चेस वाउचर बना लेते हैं इसी तरह हमने एक जुन को ही भारत एंटरप्राइजेस को सोनी टीवी 20 इंचिस एक नक 25,000 के भाव से 10 दिन की उधारी पर बेचा आईए अब इसका सेल्स वाउचर बना लेते हैं अब दीखते हैं Outstanding Report Gateway of Tally पर Display More Reports के लिए D press करें अब Statements of Accounts के लिए S press करें अब Outstandings के लिए O press करें ये दिखें Outstanding की विंडो आ रही है इसमें अलग-अलग Options दिखाई पड़ रहे हैं इन्हें हम एक एक करके समझेंगे सबसे पहले बात करते हैं Receivables की यदि हम अपनी पूरी लेंदारी की जानकारी चाहते हैं तो इस option से देख सकते हैं हम इसका shortcut R प्रेस कर रहे हैं ये देखें Bills Receivables की स्क्रीन आ रही है जिसमें हमें किस तारिक का किस reference number यानि बिल नंबर का किस party से कितना pending amount किस तारिक को आना था और वो due date के बाद कितने दिन overdue हो चुका है यानि हमने उसे उधार देते समय payment देने के लिए जो अवधी दी थी उससे कितने दिन ऊपर हो चुके हैं ये सभी details यहाँ पर दिखाई पढ़ रही है हमने अभी बनाया था इस report में सिर्फ overdue ही नहीं मालूम पड़ते बलकि पहले से ही ये भी मालूम पड़ जाता है कि हमें भविश्य में किस तारिक को किस party से कितना payment प्राप्त होना है जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं हमने एक जून को जो माल बेचा है उसका payment हमें 11 जून को प्राप्त होना है यदि हम पहले से ही सतर्क रहे तो सही समय पर party से payment प्राप्त कर सकते हैं इस report में सबसे नीचे हमारी कुल कितनी लेंदारी है ये भी दिखाई पढ़ रहा है अभी आप जो report देख रहे हैं ये bill wise report है इसमें हमें bill की तारीख के क्रम में report दिखाई पढ़ रही है यदि आप leisure wise report देखना चाहते हैं तो F at प्रेस करें ये देखे अब जो report आ रहे हैं उसमें प्रत्ते एक party में जितने भी bill का amount pending होगा वो एक जगह पर दिखाई पढ़ेगा साथ ही ये भी मालुम पढ़ रहा है कि हमें उस party से कुल कितना लेना है वापस bill wise report के लिए F at प्रेस करें Receivable report का सबसे बड़ा फाइदा ये है कि इस से हमें जिन लोगों से रुपया लेना है उन पर हम recovery यानि वसूली के लिए दवाब बना सकते हैं अब देखते हैं payables के बारे में उसके लिए यहाँ पर P press कर रहे हैं ये देखिए bills payable की screen आ रही है इसमें हमें bills receivable की तरह ही जिन parties को payment देना है उनकी पूरी details जैसे हमने जिस तारिख में transaction record किया है वो तारिख उसका reference number, party का नाम, party का pending amount, payment किस तारिख को देना था और यदि वो तारिख निकल गई है तो कितने दिन उपर हो गए हैं ये सब कुछ दिखाई दे रहा है आई अब बात करते हैं, अभी हमने जो purchase voucher बनाया था उसके बारे में ये देखें, यहाँ हमें पहले से ही मालूम पढ़ रहा है कि हमें इस bill का payment 16 जुन को करना है इस report में सबसे नीचे हमारी कुल देनदारी कितनी है, ये भी दिखाई पढ़ रहा है ध्यान रखें, यदि आप इस report को देखकर अपने suppliers को सही समय पर payment करेंगे तो आपको वापस उन पार्टियों से माल खरीदने में आसानी होगी और आप अपने business की goodwill यानी साख को बनाये रख सकेंगे यहाँ हम आपको एक बात और समझाना चाहते हैं कि outstanding की receivable report केवल customers की नहीं होती और नहीं outstanding की payable report केवल suppliers की होती है बलकि receivable report हमारी लेंदारी की होती है और payable report हमारी देंदारी की होती है इसे हम एक उधारन से समझ लेते हैं 2 जून 2021 को हमारे पास एक नया ग्रहक OKTraders आया और उसने कहा मुझे सूनी TV 20 इंचेज वाला एक नक चाहिए अभी मैं आपको 5000 इडवांस दे देता हूँ आप TV भीश दें बाकी के 20,000 में 4 दिन बात दे दूँगा अब हम इसका एक receive voucher बना लेते हैं यह देखिए इस पेबल रिपोर्ट में पहले हम जो नाम देख रहे हैं वे सभी सप्लायर्स के थे और अब इसे रिपोर्ट में हमें कस्टमर से जो एडवांस प्राप्त हुआ है वो भी दिखाई पढ़ रहा है क्योंकि जब तक हम उसे माल नहीं दे देते यह हमारी liabilities यानी देंदारी है और यह payable report में दिखाई पढ़ेगी और जब हम उसे टीवी का उधार का बिल बना देंगे तो उसका balance amount हमें receivable report में दिखाई पढ़ेगा क्योंकि तब यह हमारी लिंदारी होगी इसी तरह किसी supplier को दिया गया advance receivable report में दिखाई पढ़ता है और जब supplier advance को adjust करके हमें उधार माल दे देता है तो वो payable report में दिखाई पढ़ता है अभी हमने receivable report और payable report के बारे में जानकारी दी इनके बारे में हम short में ये कह सकते हैं कि वेफसाई को सुचारू रूप से चलाने में ये report सबसे महतोपून है इस report से ही हम अपने customer से सही समय पर पैसा वसुल कर पाते हैं और जब हमारे पास सही समय पर पैसा आएगा तभी हम अपने suppliers को समय पर पैसा दे सकेंगे चले अब आगे बढ़ते हैं इस report को येदि आप detail में देखना चाहते हैं तो alter और F5 प्रेस करें ये देखे detailed report आ रही है कई बार ऐसा भी होता है कि इस report में overdue by days वाला option दिखाई नहीं पड़ता है तो उसके लिए F12 प्रेस करके show overdue days औबलेक bill age in days option को yes करना होता है ऐसा करते ही overdue by days वाला option आ जाएगा यहां हम overdue by days देख रहे हैं इसमें हमें जिस तारिख को उधारी का payment करना था उससे हम कितने दिन लेट हो चुके हैं ये दिखाई पड़ रहा है पर इसकी जगह यदि आप ये देखना चाहते हैं कि जिस तारिख का ये bill था उससे कितने दिन ऊपर हो चुके हैं तो F12 प्रेस करके यहां पर शो ओवर्ड्यू डेस फ्रॉम बिल डेट को यस कर दें ये देखे ओवर्ड्यू बाइडेस की जगह पर एज ओफ बिल इंडेस आ रहा है आपको समझने में असानी हो उसके लिए हम दोनों रिपोर्ट्स एक साथ दिखा रहे हैं इसी तरह यदि आप कुछ कॉन्फिगरेशन और करना चाहते हैं तो F12 प्रेस करके यहां से कर सकते हैं इन सभी ओप्षिन्स को अच्छे से समझने के लिए एक एक करके ट्राइज जरूर करें चलिए अब जानते हैं आउटस्टेंडिंग में लेजर ओप्षिन के बारे में इसके लिए L प्रेस करेंगे देखें यहां पर हमें सभी पार्टियों के नाम दिखाई दे रहे हैं अब आप जिस पार्टी की आउटस्टेंडिंग रिपोर्ट देखना चाहते हैं उस पार्टी के नाम पर जाकर एंटर प्रेस करें यह देखिए यहाँ पर हमारे द्वरा से लेक की गई पार्टी की पूरी डिटेल जैसे वाउचर की डेट, रेफरेंस नंबर, ओपनिंग अमाउंट जिसमें हमें बिल का अमाउंट दिखाई पड़ रहा है, पैंडिंग अमाउंट यानि जो अभी हमें उस बिल का देना या लेना बाकी होगा, वो दिखाई पड़ेगा, उसके बाद due on में वो तारिक दिखाई देती है, जिस दिन हमें पैसा देना या लेना होता है, और आखिर में overdue by days में, यदि पेमेंट देने या लेने की कोई अबधी निश्यत थी, तो उससे कितने दिन उपर हो चुके हैं, ये दिखाई पड़ेगा, आएब आउटस्टेंडिंग के आखरी ओप्शन ग्रुप के बारे में जान लेते हैं, उसके लिए जी प्रेस करेंगे, अब यहां से आप जिस ग्रुप की रिपोर्ट देखना चाहते हैं, उसकी नाम पर जाकर एंटर प्रेस करें, ये देखिए इस ग्रुप की आउटस्टेंडिंग रिपोर्ट आ रही है, इसमें यानि सिलेक किये गए ग्रुप में जो भी लेजर बने होंगे, उनसे जो भी लेना या देना होगा, वो दिखाई पड़ेगा, इसमें से आप किसी भी पार्टी को सिलेक करके उसकी डिटेल देख सकते है अभी हमने जिन भी रिपोर्ट्स के बारे में समझा, यदि आप टैली में कुछ काम कर रहे हैं और उस बीच ये रिपोर्ट्स देखना चाहते हैं, तो उन्हें गोटू पर जाकर दो तरीकों से देख सकते हैं हम गोटू पर माउस से क्लिक कर रहे हैं, देखिए कॉमन रिपोर्ट में बिल्स रिसीवेबल और बिल्स पेबल दिखाई पड़ रहा है ये तो हुआ पहला तरीका, अब दूसरा तरीका देख लेते हैं, उसके लिए हम सर्च पार में टाइप कर रहे हैं, आर ऐसा करते ही, लिस्ट ओफ रिपोर्ट में, रिसीवेबल और पेबल रिपोर्ट के अंतरगत वो सभी नाम दिखाई पड़ रहे हैं, जिनके बारे में हमने आपको इस वीडियो में बताया था एजिंग अनालिसिस को समझने के लिए, पहले हम आउटस्टेंडिंग रिपोर्ट के अंतरगत रिसीवेबल रिपोर्ट ओपन कर रहे हैं देखे इस रिपोर्ट से पता चल रहा है कि हमें किस बिल नंबर का, किस पार्टी से कितना पेंडिंग अमाउंट किस तारिक को लेना था या लेना है और ये भी पता चल रहा है कि जो pending amount हमें लेना था, वो प्राप्थोने में निर्धारिक तारिक से हमें कितने दिन अधिक हो गए हैं। यहाँ पर एक खास बात समझने के लिए ये है कि हमने जो बिल बनाए हैं, वो तो तारिक के क्रम में दिखाई पड़ रहे हैं पर उनकी due date क्रम में नहीं हैं। क्योंकि हमने सभी कस्टमर्स के लिए उधार की, कोई एक निश्यत अवधी तय नहीं की है। ये तो हर कस्टमर और उसके भी हर बिल के लिए अलग-अलग है। जैसा कि आप देख रहे हैं, एक ही दिन बने बिल्स की due date अलग-अलग है। और इसी कारण से due date के आधार पर निकाले गए overdue by days भी अलग-अलग है। और यही वज़ा है कि हम बिल की तारिख या बिल नंबर के अनुसार वसूली नहीं कर सकते। यहां हमें due date या overdue by days की सहायता से ये देखना होगा, कि ऐसे overdue कौन से हैं जिने अभी कम समय हुआ है और ऐसे overdue कौन से हैं जिने अधिक समय हो चुका है। जैसे कि यहां हम देखना चाहते हैं कि 15 दिन से कम समय के overdue कौन से हैं। 15 से 30 दिन के overdue कौन से हैं, 30 से 45 दिन के बीच के overdue कौन से हैं, और 45 दिन से ज्यादा पुराने overdue कौन से हैं। जितने अधिक दिन overdue हो चुके होंगे, उसे के अनुसार हम वसुली के लिए अपने customers पर दवाब बना सकेंगे। इस काम को करने के लिए हमें इस report का ध्यान से अधियन करना होगा। तब जाकर हम पता कर सकेंगे कि कौन से payment ऐसे हैं, जिनकी due date निकल चुकी हैं, और वे due date के बाद कितने दिन overdue हो चुके हैं। चलिए ये काम कर लेते हैं। ये देखिए इन payments को overdue हुए 45 या उससे अधिर दिन हो चुके हैं। ये 30 से 45 दिन के बीच का है। ये 15 से 30 दिन के बीच के हैं। और ये 0 से 15 दिन के बीच का है। अब यहां एक सवाल ये है कि ये तो बहुत छोटी रिपोर्ट है। यदि रिपोर्ट कई पेज की होगी तो इस तरह sorting के काम में बहुत समय लगेगा और फिर भी गलती की संभावना बनी रहेगी। बस इसी का समाधान है एजिंग अनालिसिस। यदि हमें इस तरह की एजिंग अनालिसिस रिपोर्ट प्राप्त हो जाती है तो हमारी समस्या दूर हो जाएगी। इसमें हमें सपश्ट दिखाई पड़ रहा है कि कौन से पेमेंट डू डेट से कितने दिन अधिक यानि कितने दिन ओवरड्यू हो चुके हैं। जैसे कि हमें इन बिलों के बारे में मालुम हो रहा है कि इनके पेमें डू डेट से भी 45 दिन से अधिक की देरी हो चुकी है। और ये पेमेंट डू डेट से 30 से 45 दिन के बीच की अवधिक हैं। तो चलिए अब हम एजिंग एनालिसिस के बारे में अच्छे से समझ लेते हैं। ये हमें आउटस्टेंडिंग रिपोर्ट में ही मिलता है। उसके लिए या तो एजिंग मेथड पर माउस से क्लिक करें या F6 प्रेस करें। ऐसा करते ही एजिंग की दो मेथड दिखाई पर रही हैं। इसमें पहले हम एजिंग बाई डू डेट पर जाकर एंटर प्रेस कर रहे हैं। यह देखें कमपनी एजिंग अल्टरेशन स्क्रीन आ रही है। यहां हमें फ्रॉम और टू में वे दिन लिखना हैं जिसके बीच की अवधी की रिपोर्ट हम एक स्थान पर देखना चाहते हैं। हम फ्रॉम में 0 देख रहे हैं। इसे हम चेंज नहीं कर सकते। टू में हम टाइप कर रहे हैं 15। इसका मतलब यह है कि हमें पहले कॉलम में ऐसे पैंडिंग अमाउंट्स दिखेंगे जो की 0 सी 15 दिन के अंदर के होंगे। प्रेस करें। यह देखिए नीचे वाली लाइन में फ्रॉम में अपने आप 15 दिन आ रहे हैं। अब हम टू में 30 टाइप कर देते हैं। इसी तरह हमने एंटर प्रेस करते हुए नीचे 45 दिन टाइप कर दिये हैं। यह देखिए अगली लाइन में फ्रॉम में 45 अपने आगे जीरो ही रहने देना होगा अब इस स्क्रीन को एक्सेप्ट कर लेंगे देखिए बिल रिसीवेबल की ड्यूडेट के अनुसार एजिंग एनलेसिस रिपोर्ट आ रही है इसमें हमें इस पश्ट दिखाई पड़ रहा है कि हमारे कौन से पेमेंट ड्यूडेट के बाद जीरो से पंदरा दिन के अंतरगत आ रहे हैं कौन से पेमेंट ड्यूडेट के बाद पंदरा से तीस दिन के अंदर आ रहे हैं कौन सा पेमेंट ड्यूडेट के बाद तीस से पैंतालिस दिन के अंदर आ रहा है और कौन से पेमेंट ऐसे हैं जिने ड्यूडेट के बाद पैं से 15 दिन लिये हैं, उसमें एक ऐसा अमाउंट भी है, जिसकी ड्यू डेट अभी नहीं आई है, फिर भी वो यहां दिखाई दे रहा है, जैसा कि आप यहां देख रहे हैं कि यह रिपोर्ट 1 अप्रेल से 2 जून के अवधी की है, और यह आखरी पैमेंट अभी ड्यू नहीं वे भी इस रिपोर्ट में दिखाई तो पड़ते हैं, पर उनके अमाउंट सामान यक्षर में दिखाई देते हैं, और बाकी सभी जो ड्यू हो चुके हैं, उनके अमाउंट भोल लेटर्स में दिखाई पड़ते हैं, अब यदि आप इस रिपोर्ट को ड्यू डेट के स्थ पर पिल्डेट से कितने दिन अधिक हो चुके हैं और पेमेंट प्राप्त नहीं हुआ है। इस तरह से देखना चाहते हैं तो F6 प्रेस करें। देखें एजिंग बाई बिल्डेट सेलेक्टेड हैं। एंटर प्रेस करें। Company Aging Alteration स्क्रीन आ रही है। यदे आप यहां पीरेट बदलना चाहें तो पहले बताय अनुसार बदल सकते हैं। हम यही रहने दे रहे हैं और इस स्क्रीन को एकसेप्ट कर लेते हैं। देखें अब जो रिपोर्ट दिखाई पड़ रही है वो बिल्डेट के अनुसार है। और रिपोर्ट भी देख सकते हैं। यह रिपोर्ट बिल्डेट के अनुसार आ रही है। हम इसे ड्यूडेट के अनुसार कर लेते हैं। अब यदि आप सीधे प्रिंट निकालना चाहते हैं। और यदि आप प्रिंट के पहले ये देखना चाहते हैं। कि रिपोर्ट प्रिंट होने पर किस तरह की दिखाई पड़ेगी। तो प्रिंट प्रिव्यू के लिए आई प्रेस करें। पूरा प्रिव्यू देखने के लिए लेफ्ट और राइट एरो का उप्योग करें। अब आप प्रिंट के लिए पहले Escape की प्रेस करें। अब यदि आप प्रिंट निकालना चाहते हैं तो P प्रेस करें। चलिए एक और महत्वपुन आप्शन आपको बता देते हैं। हमारा एक कस्टमर आजाट टिवी आया और उसने कहा कि मेरी तरफ आपका कितना बकाया है बताईए। हमने Outstanding Report में उसका लेजर उपन किया। उसने कहा कि आपका जो ज्यादा पुराना पेमेंट ड्यू है उसमें 10,000 रुपए नगर जमा कर लीजिए। हमने Settle Bills के लिए Alter और B प्रेस किया। ये देखिए Bill Settlement स्क्रीन आ रही है। इसमें आप यहीं से अपने कस्टमर की रसीद बना सकते हैं। Voucher Type में Receipt लिखा हुआ है। Voucher Date में आप जिस तारीक में रसीद बनाना चाहते हैं वो तारीक टाइप करें। हम एक जुलाई टाइप कर रहे हैं। अकाउंट में हमें जिस तरह से पेमिंट प्राप्त हो रहा है वो लेजर सिलेक करना है। यहां Narration Type करें और फिर इस स्क्रीन को Accept कर ले। देखिए Receipt Voucher उपन हो गया है। जिसमें अभी हमने जो डिटेल्स दी थी वो दिखाई पढ़ रही है। हम एंटर प्रेस करके आगे बढ़ रहे हैं। यहां हमें जो amount प्राप्त हुआ है वो टाइप कर रहे हैं। फिर एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ें। देखिए उपर against reference आ रहा है और हम अगली line में आ गए हैं। हम backspace से amount पर जाकर amount type कर रहे हैं। फिर एंटर प्रेस करें। यह देखिए यदि against reference में जो reference आ रहा है वो सही है तो आगे बढ़ें। और यदि उससे change करना है तो वापस backspace से reference पर जाएं। यह देखिए pending bills दिखाई पड़ रहे हैं। आप जिस bill में यह amount adjust करना चाहते हैं उससे select करके आगे बढ़ें। और फिर end of list को select करते हुए इस voucher को accept कर लें। यह देखिए पहले यहाँ पर pending amount 50,000 रुपय था और अब उसकी जगह पर 10,000 कम होकर 40,000 ही रह गए हैं। इसी तरह जब आप किसी supplier का laser open करके bills settle करेंगे तो type of voucher में receipt की बजाए payment voucher open होगा जिसमें आप अभी बताए अनुसार काम कर सकते हैं। On Account का उपयोग हमें कुछ विशिश परिस्थितियों में ही करना होता है जैसे कि जब किसी party की receipt बनाते समय हमें अज़िस्मेंट के लिए कोई reference number नहीं दिखाई पड़ रहा हो। जब कोई check bounce हो गया हो। जब किसी party के ledger पर हमें कोई effect डालना हो जैसे कि किसी supplier या customer को ब्याज दिया हो या उससे ब्याज प्राप्त हुआ हो। जब lump sum amount प्राप्त हुआ हो या दिया हो या इसी तरह का कोई अन्य विशेश कारण हो तब। चलिए अब जो हमने ये मुख्य कारण आपको बताए हैं इन्हें एक एक करके अच्छे से समझ लेते हैं। सबसे पहले देखते हैं पहली condition। जब हम किसी party का payment या receipt voucher बनाते हैं, उस समय उसके amount को adjust करने के लिए हमें उस party का कोई reference number नहीं मिलता। यानि कि हमें reference number दिखाई नहीं देता तो हम on account method का उप्योग करते हैं। इसे एक उदारन से समझ लेते हैं। एक जुलाई को हमारा customer GK traders आया और बोला कि मुझे आपके तीन बिल का एक लाख रुपया देना हैं। वो ले लीजिए और receipt बना दीजिए। हमने उसका लेजर ओपन किया। ये देखिए हमें इस customer से तीन बिल के एक लाख रुपय लेना है। तो चलिए पार्टी ने हमें जो एक लाख रुपय दिये हैं। उसके रसीत बना देते हैं। उसके लिए हम लेजर रिपोर्ट पर रहते हुए वाउचर के लिए आल्टर और एप्रेस करेंगे। ये देखिए जैसा कि हमने अगेंस्ट रिफरेंस वाली वीडियो में देखा था। यहां अगेंस्ट रिफरेंस सेलक करने के बाद भी एजस्मेंट के लिए कोई रिफरेंस नमबर दिखाई नहीं पड़ रहा है। अब सवाल है कि हमने पार्टी के उधारी के भी बिल बनाए हैं और रुपए भी लेना हैं तो फिर यहां कोई रिफरेंस क्यों नहीं दिखाई पड़ रहा है। इसके कुछ कारण हो सकते हैं जिनमेंसे हम आपको दो मुख्य कारण बता रहे हैं। पहला तो यह कि आपने बिल वाइज एंट्री ऑप्शन बाद में चालू किया हो और यह बिल उसके पहले बने हो। दूसरा ये भी हो सकता है कि आपने bill-wise entry option तो पहले से ही चालू कर रखा हो पर जब party के bill बनाए थे तब party के ledger में maintain balance bill by bill option no रहा हो और आपने उसे बाद में yes किया हो इन दोनों ही परिस्थिती में जब आपने party के bill बनाए होंगे तो bill-wise details की कोई screen नहीं आई होगी जिसके कारण आपने कोई reference number भी generate नहीं किये होंगे और जब reference number ही generate नहीं किये होंगे तो वे यहां दिखाई कैसे पढ़ेंगे पस ऐसी इस्थिती में हमें यहां on account से लिख करना होगा चलिए अब बात करते हैं दूसरी condition की अगर किसी party का check bounce हो जाता है तब भी हम on account का उप्योग कर सकते हैं इसे भी एक उदारन से समझ लेते हैं हमने अपने एक नए कस्टमर प्रेम ब्रदर्स को एक जुलाई को सोनी टीवी 20 इंचिस का एक नग 25,000 के भाव से 15 दिन की उधारी पर बेचा तो आईए sales voucher बना लेते हैं यहां हमें party का लेजर बनाना होगा यहां हम new reference select कर रहे हैं देखे हमने customer का bill बना लिया है एक अगस को प्रेम ब्रदर्स आया और बुला कि मुझे आपका 25,000 रुपए का एक payment देना है मैं आपको उसका check दे देता हूँ आप मुझे receipt बना कर दे दे तो आईए receipt voucher बना लेते हैं यहां हमें against reference select करना होगा इस तरह हमने receipt voucher बना लिया हमें customer से जो check प्राप्थ हुआ था उसे हमने clearing head to bank में deposit कर दिया था एक गर्स को ही हमें bank में सुचित किया कि आपने जो check जमा किया था वो party के account में balance नहीं होने से bounce हो गया है यहां पर समझने की बात यह है कि जब हमें party से check प्राप्थ हुआ था तो हमने receipt voucher बनाते समय tally में against reference के माध्यम से बिल के pending amount को adjust कर लिया था पर हमारे bank account में तो इस party का पैसा आया ही नहीं है तो हमें इस party के against check bounce की एक entry करनी होगी याद रखें check bounce की entry हमेशा journal voucher में की जाती है journal voucher के अधिक जानकारे के लिए आप हमारी video number 34 देख सकते हैं अब हम general voucher open कर रही है यहाँ debit में party का नाम select कर लेंगे amount में हम 25,000 टाइप करेंगे अब जैसे ही हम enter press करते हैं यह देखे हमारे सामने method of adjustment की window open हो गई है अगर यहाँ हम against reference select करते हैं तो देखें यहाँ पर कोई भी reference नहीं आ रहा है अब सवाल यह है कि हम ऐसी इस्थिती में क्या करें तो ऐसी इस्थिती में हमें on account select करना होगा अब enter press करते करते आगे बढ़ते हैं और credit side में हम हमारे bank का नाम select कर लेंगी यहाँ हम narration type कर देंगे और अब इस entry को हम control और A प्रेस करके accept कर लेंगी आए अब party का laser open करके देखते हैं कि क्या इस्थिती है यह देखिए हमें party से 25,000 रुपए लेना है यह तो ठीक है आए अब bills receivable report देखते हैं यह देखिए इस report में party का नाम ही नहीं है यानि इस report के हिसाब से तो हमें party से कुछ भी नहीं लेना है जबकि वास्तव में हमें उससे 25,000 रुपए लेना है ऐसा क्यों हो रहा है यह हम आपको समझा देते हैं जब भी हम on account लेकर कोई भी entry करते हैं तो उसका प्रभाव सिर्फ लेजर पर ही पड़ता है आउटस्टेंडिंग्स की receivable या payable report में उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता यदि आप चाहते हैं कि इस तरह के check bounds की entry का effect outstanding report में भी दिखाई पड़े तो उसके लिए आपको check bounds की entry करते समय on account के स्थान पर एक नया reference check bounds का बनाना होगा चलिए हमने जो check bounds की entry की उसी को alter कर लेते हैं इसके लिए हम go to पर mouse से click कर रहे हैं यहां से laser voucher पर जाकर enter press करें यहां party का laser select करें और अब हम जिस voucher को alter करना चाहते हैं उस पर जाकर enter press करेंगी enter press करते हुए हम method of adjustment पर आ गए हैं अब हमें on account के स्थान पर new reference select करना होगा यहां पर हम type करेंगे check bounds और उसके बाद party का नाम type करेंगे फिर इस voucher को accept कर लेंगे escape की press करके हम वापस bills receivable report पर आ गए हैं यह देखिए अब report में party का नाम और amount दिखाई पढ़ रहा है कहने का मतलब यह हुआ कि check bounds की entry करते समय यदि आप चाहते हैं कि इसका effect outstanding report पर भी पढ़े तो new reference select करें और यदि नहीं चाहते हैं तो on account select करें अब हम तीसरी condition की बात करते हैं यदि हम किसी party के ledger पर कोई effect डालना चाहते हैं तो उसके लिए हम on account method का उपयोग करते हैं जैसे कि हम अपने किसी customer से interest यानि ब्याज लेते हैं या फिर अपने किसी supplier को interest देते हैं तो उस interest की entry करते समय हम on account का उपयोग करेंगे चलिए एक उधारण से समझते हैं हमने अपने एक नए customer अशुका enterprises को 1 अगस को sony tv 20 inches का एक नक 25,000 के भाव से उधारी पर बेचा और कहा कि यदि आपने हमें 16 अगस तक payment नहीं किया तो इस निश्यत तारिख से आप जितने दिन बात payment करेंगे उस अवधी का आपको ब्याश देना होगा चलिए sales voucher बना लेते हैं यहां हमें party का laser बनाना होगा यहां पर हम new reference select कर रहे हैं और due date या credit days में 16 अगस टाइप कर रहे हैं यह हमने customer का bill बना दिया एक December को अशोका enterprises आया और बोला कि आपका क्या हिसाब है बताईए हमने outstanding report में party का laser open किया period change करके एक April से एक December किया यह देखे overdue by days में 107 लिखा हुआ है याने हमने customer को जितने दिन की उधारी पर माल दिया था उससे 107 दिन अधिक हो चुके हैं हमने इस अधिका interest calculate किया ब्याज की calculation tally में कैसे करते हैं यह हम आपको आगे की वीडियोस में बताएंगे अभी समझने के लिए मान लेते हैं कि 107 दिन का ब्याज 500 रुपए हुआ तो हमें 500 रुपए party के नाम debit करना होंगे इसके लिए हम journal voucher या debit note voucher का उपयोग कर सकते हैं अभी हम journal voucher का उपयोग कर रहे हैं और आगे की वीडियो में आपको debit note voucher का उपयोग करना बताएंगे हम go to की सहायता से journal voucher बना लेते हैं सबसे पहले date change कर लेते हैं debit में party का नाम सेलेक कर रहे हैं यहां amount type करें यहां हमें method of adjustment में on account सेलेक करना होगा credit में interest receivable का account सेलेक करना है जो की बना हुआ नहीं है तो हम इसे बना लेते हैं under में हम indirect income सेलेक करेंगे यहां narration type करेंगे और अब इस entry को accept कर लेंगे हमने customer से 25,000 रुपए बिल के और 500 रुपए ब्याज के यानि कुल 25,500 रुपए देने के लिए कहा उसने हमें 25,500 रुपए नकट दे दिये अब हम इसकी receipt बना देते हैं सबसे पहले date change कर लेंगे credit में party का नाम सेलेक करेंगे यहां हमें जो amount प्राप्त हो रहा है वो type करेंगे यहां हम against reference सेलेक करेंगे यहां हमें वो pending bill सेलेक करना होगा जिससे हम payment adjust करने वाले हैं enterprise करते हुए आगे बढ़ें हमें ब्याज का amount भी प्राप्त हो रहा है इसके लिए यहां on account सेलेक करेंगे और यहां debit में cash सेलेक करके अब इस entry को accept कर लेंगे अब हम escape की press करके वापस outstanding report में पार्टी के ledger पर आ गए हैं देखिए अब यहां सिर्फ on account लिखा दिखाई पड़ रहा है और उसके आगे कोई भी amount नहीं है हम enter press कर रहे हैं यह देखिए पिल का payment प्राप्त हो गया है इसलिए वो यहां दिखाई नहीं पड़ रहा है और on account को लेकर हमने जो debit और credit के entry की थी वो दिखाई पड़ रही है अब हम चलते हैं चौथी condition पर और उससे समझ लेते हैं यदि हमें किसी customer से lump sum amount प्राप्त हुआ हो या हमने किसी supplier को lump sum amount दिया हो तो ऐसी स्थिती में भी कई बार on account का उप्योग किया जाता है चलिए उधारण देखते हैं एक जन्वरी को हमारा एक customer भारत enterprises आया और बोला कि मैं अभी जल्दी में हूँ आपके करीब दो ठाई लाख रुपए देना हैं तो ये दो लाख रख लीजिए और रसीद बना दीजिए customer के पास समय नहीं था इसलिए हमने receipt voucher बनाते समय बिल टू बिल हिसाब ना करते हुए सीधे on account लेकर receipt बना दी आईए अब party का लेजर उपन करके देखते हैं कि क्या स्थिती है ये देखे हमें party से कुल दो लाख पचास हजार रुपए लेना थे जिसमें से दस हजार पहले आ गए थे और दो लाख अभी प्राप्थ हुए हैं अब customer से 40,000 रुपए लेना बाकी है ये तो ठीक है अब bills receivable report देखते हैं देखें यहां party के सभी bill outstanding में आ रहे हैं इसका मतलब है कि ये लेना बाकी है ध्यान रखें जैसा कि हमने आपको इसके पहले भी बताया था कि जब भी हम on account लेकर कोई भी entry करते हैं तो उसका प्रभाव लेजर पर तो आता है पर outstanding की receivable या payable report में नहीं दिखाई पड़ता है हाँ यदि आप outstanding की लेजर report देखेंगे तो उसमें ये दिखाई पड़ेगा यहां पर हमारी समस्या यह है कि हमारा लेजर कुछ और बता रहा है और bills receivable report कुछ और बता रही है तो इसका हल क्या है इसका हल यह है कि जितनी जल्दी संभव हो आप customer से बात करें कि आपके जो bill outstanding है उन में से किन bills में ये amount adjust करना है और उसके बाद वापस उस record किये ट्रांसेक्शन को open करके pending bills से adjust करें चलिए हम आपको यह करके बता देते हैं हमने आउटस्टेंडिंग्स में भारत enterprises की ledger report open की आप चाहें तो इसकी जगह पर party का ledger open कर सकते हैं अब हम on account पर जाकर enterprise कर रहे हैं यहां से हमें उस transaction पर जाना है जिसे हम edit करना चाहते हैं अब enterprise करते हुए आगे बढ़ें bill wise entry की screen आने पर on account की बजाए against reference select कर लें यह देखिए ऐसा करते ही सभी pending bills दिखाई पढ़ रहे हैं हमें कस्मा ने कहा था कि मेरे एक एक लाख वाले दो bill हैं वे इस amount से adjust कर देना हमने ऐसा ही किया और आब इस voucher को accept कर लेते हैं यह देखिए outstanding report के leisure में आप सिफ वो ही बिल दिखाई पढ़ रहे हैं जिनका payment हमें उससे लेना है चले हम bills receivable report भी देख लेते हैं यह देखिए यहाँ पर भी वो ही pending bills दिखाई पढ़ रहे हैं हमें उम्मीद है इस वीडियो में हमने आपको जो समझाया वो आपको समझ में आया होगा यदि आप इस वीडियो में बताय अनुसार कारी करना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे description में एक PDF दे रहे हैं सबसे पहले हमें कस्टमर Sun Enterprises का लेजर बना लेते हैं इसमें हम default credit period में 15 टाइप कर रहे हैं हम चाहते हैं कि जब इस कस्टमर का bill print हो तो उसमें इस तरह credit days भी दिखाई पड़े आईए अब Sun Enterprises का एक sales bill बना लेते हैं अब जब हम bill save करने से पहले इसका print preview देखते हैं तो देखिए यहां पर credit days दिखाई नहीं पड़ रही हैं तो पहले हम escape की से voucher पर चलते हैं अब हम enterprise करते हुए bill save कर लेते हैं अब save किये हुए bill का preview देख लेते हैं यह देखिए अब यहां पर credit days दिखाई पड़ रहे हैं तो दूस्तू credit days प्रिंट नहीं होने का एक कारण तो यह हुआ कि यदि हम bill को save किये बगैर प्रिंट लेते हैं तो credit days प्रिंट नहीं होते हैं दूसरा कारण देख लेते हैं कई बार ऐसा भी होता है कि बिल में credit days की कोई जानकारी नहीं होती ऐसे इस्थिती में हमें बिल को प्रिंटिंग के लिए configure करना होगा उसके लिए C प्रेस करें List of configuration में देखिए Show Bill wise details option No है उस पर जाकर enter press करें अब यह देखिए यह option Yes हो गया है अब Escape की से वापस पीछे चलते हैं और preview देख लेते हैं यह देखिए अब credit days दिखाई पड़ रहे हैं चलिए अब दूसरी बात समझ लेते हैं यदि आप चाहते हैं कि बिल में उपर दिखाई पड़ रहे अब यह दिखाई पड़े तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा उसके लिए पहले हम एक नया sales voucher open कर लेते हैं अब sales voucher पर रहते हुए ही हमें F12 प्रेस करना होगा अब यदि यहां दिखाई पड़ रहे provide dispatch, order and export details और provide order details, options yes हैं तो ठीक हैं और यदि no हैं तो इन्हें yes कर लें और इस screen को accept कर लें चलिए अब sales voucher बनाते हैं यह देखें यहां पर order details आ रही हैं अब जैसा के आपको ध्यान होगा हमने Sun Enterprises का laser बनाते समय default credit period में 15 टाइप किया था अब यदि आप credit period 15 ही रखना चाहते हैं और mode term of payments के आगे अपने आप 15 days लिखा आ रहा है तो ठीक है नई तो आप खुद 15 days टाइप कर दें और यदे आप 15 की जगह मान लीजे customer को 30 days की credit देना चाहते हैं तो यहां पर आप 30 days टाइप कर दें और यदे आप चाहते हैं कि days की जगह 30 दिन के हिसाब से जो due date आती है वो दिखाई पड़े तो यहां पर वो date टाइप कर दें हम 1 January 2022 को बिल बना रहे हैं इसलिए 30 दिन के हिसाब से इस बिल की due date होगी 31 January 2022 तो यहां पर हम 31 January 2022 टाइप कर रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं यह देखिए due date और credit days में due date और days दोनों ही दिखाई पड़ रहे हैं यदि नहीं दिखाई पड़ रहे हो तो यदि आपने mode term of payments में days टाइप किये थे तो यहां भी days टाइप कर दें और यदि due date टाइप की थी तो यहां भी due date टाइप कर दें अब बिल को accept कर लें चलिए अब इस बिल का प्रिव्यू देख लेते हैं यह देखिए दोनों जगर पर due date आ रही है ध्यान रखें यदि आपने days टाइप किये होते तो दोनों जगर पर days लिखे हुए होते यहां पर हम आपको एक और खास बात बता दें कि आप चाहें तो mode, term of payments में credit days या due date की जगर पर payment से संबंदित कुछ और भी बात लिख सकते हैं जैसे कि यदि हमें इस बिल का advance payment प्राप्थ हो गया है तो हम mode, term of payments के आगे advance payment टाइप कर सकते हैं यदि आप चाहते हैं कि credit days टाइप करने पर बिल में due date automatically आ जाए तो उसके लिए आपको टैली कंपनी से एक add-on feature परचिस करना होगा चलिए सबसे पहले समझ लेते हैं कि credit limit क्या है जब हम व्यापार करते हैं तो किसी भी customer को देख कर या उसकी दुकान देख कर या फिर बाजार में उसके बारे में जानकारी प्राप्त करके उसे उधार देने की एक ऐसी राशी निशित करते हैं कि उस राशी तक का माल customer को उधार देने के बाद उसके डूबने या फ्मसने का खतरा ना हो बस ये निशित की गई राशी ही credit limit कहलाती है यदि हम customer की कोई limit ना बनाएं और उसे कितना भी माल उधार दे दें और वो समय पर हमारा पैसा वापस नहीं करता है तो हम मुश्किल में पढ़ सकते हैं क्योंकि हमने भी किसी से माल उधार लिया है और हमें भी उसे समय पर पैसा देना होगा पर जब हमारे पास समय पर पैसा आएगा ही नहीं तो हम समय पर देंगे कैसे बस यही कारण है कि हर बुद्धिमान व्यापारी अपने कस्टमर्स की लिमिट बना कर ही उन्हें उधार देता है टैली ने भी हमें इस तरह की सुविधा प्रदान की है यदि हम टैली में किसी कस्टमर की लिमिट टाई कर देंगे तो फिर जाने अंजाने में भी उससे ज्यादा अमाउंट के उधारी के बिल नहीं बना सकते हाँ आप चाहें तो नकद में उस पार्टी को कितना भी माल पेच सकते हैं तो आईए टैली में काम शिरू करते हैं पहले हम एक नए कस्टमर क्रिष्णा एंटरप्राइज़ का लेजर बना लेते हैं देखें यहां credit limit का कोई option नहीं आ रहा है उसके लिए हम F12 प्रेस कर रहे हैं अब show more configurations को yes करेंगे यह देखें provide credit limit option दिखाई दे रहा है अभी यह no है हम इसे yes कर रहे हैं और इस screen को accept कर लेते हैं अब देखें यहां पर specify credit limit का option आ गया है माल लेजे हम इस customer को 50,000 रुपए तक का माल उधार दे सकते हैं तो हम यहां पर 50,000 टाइब करके इस screen को accept कर लेंगे ध्यान रखें एक बार credit limit का option enable करने के बाद आप अपने पहले से बने हुए किसी भी customer के लेजर्स में alteration करके credit limit दे सकते हैं आइए बस party के कुछ transactions record कर लेते हैं हमने Krishna enterprises को एक फरवरी को Sony TV 20 inches वाले दो नग 22,000 रुपए प्रतिनग के हिसाब से उधार बेची आइए इस party का एक बिल बना लेते हैं यह देखे पार्टी का नाम सेलक करते ही हमारे द्वारा दी गई credit limit यहां पर दिखाई पड़ रही है इस तरह हमने customer का sales voucher बना दिया है एक मार्च को Krishna enterprises आया और बोला मुझे Sony TV 20 inches वाले दो नग दे दीजिये हमने बिल बनाना शुरू किया यह देखे जैसे ही हम voucher को accept करने गए एक error आ रही है जिसमें लिखा है कि credit limit of Krishna enterprises 50,000 debit exceeded current 88,000 debit इसका मितलब है कि Krishna enterprises की credit limit 50,000 से ज्यादा हो गई है और वो अभी 88,000 हो रही है इसके बाद भी यदि हम enterprise करते हुए आगे बढ़ते हैं तो भी accept के छोटी window नहीं आती यानि ये बिल save नहीं हो रहा है ऐसे इस्तिति में आपके पास दो options हैं पहला आप customer से माफी मांगते हुए कहें कि बाई साब आपकी तरफ मुझे पहले से ही 44,000 रुपर लेना है आपो मुझे दे दीजिए तब मैं आपको नया माल दे दूँगा और दूसरा यदि आप सोचते हैं कि इस customer की और 88,000 उधार रखने में भी कोई परिशानी नहीं है तो backspace की प्रेस करें अब party के नाम पर जाएं और control और enter कीज को प्रेस करें ये देखे लेजर alteration की screen आ रही है यहाँ पर हम party के limit चेंज करके 88,000 कर रहे हैं और अब इस screen को accept कर लेते हैं और फिर enter प्रेस करते हुए इस voucher को भी accept कर लेते हैं चलिए अब हम multiple lasers में credit limits कैसे set करते हैं ये भी बता देते हैं अभी हम gateway of tally पर हैं यहाँ से chart of accounts के लिए h press करेंगे यहाँ से lasers पर जाएंगे यहाँ multi masters के लिए alter और h press करेंगे देखिए credit limit का option दिखाई दे रहा है इस पर जाकर enter प्रेस करेंगे अब list of groups में से उस group पर जाकर enter प्रेस करेंगे जिसके अंतरगत बने lasers में हम limit set करना चाहते हैं यह देखिए sundry data's group में बने सभी lasers दिखाई दे रहे हैं इन में से आप जिस भी laser में चाहें limit डाल सकते हैं या पहले से दी हुई limit को change भी कर सकते हैं हम अशोक enterprises को 50,000 रुपय की limit देना चाहते हैं तो enterprise करते हुए उसके laser पर जाएंगे अब credit limit वाले column में 50,000 टाइप करेंगे और enterprise करके आगे बढ़ेंगे यदि आप चाहें तो यहाँ से किसी भी laser में default credit period दे सकते हैं या उसमें changes कर सकते हैं साथ ही यहाँ से check for credit days during voucher entry option को भी yes या no कर सकते हैं इनके बारे में हम आपको हमारी वीडियो bill wise details में बता चुके हैं चलिए अब इसे control और A keys प्रेस करके save कर लेते हैं cash and bank book एक तरह की समरी है जिसकी सहायता से हम शिग्रता से अपने cash तथा bank के सभी lasers के closing balance की जानकारी एक ही इस्थान पर एक साथ राप्त कर सकते हैं और यदि हम चाहें तो इसी समरी से cash तथा bank के किसी भी laser की report देख सकते हैं आईए अब हम समझते हैं कि इसकी उपयोगिता क्या है जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि किसी भी व्यापार को सुचारू रूप से चलाने के लिए हमें रोज कुछ भुकतान करने होते हैं और इसी तरह हमें कुछ पैसा भी रोज प्राप्त होता है और लेंदेन के इन सभी कामों को हम कैश और बैंक के माध्यम से ही करते हैं उदारन के लिए मान लीजिये हमें कुछ पर्चेस करना है या फिर किसी का पेमिंट करना है तो ये काम हम कैश में कर सकते हैं बैंक के माध्यम से कर सकते हैं या फिर कैश और बैंक दोनों के माध्यम से कर सकते हैं भुकतान करने के लिए हमें ये देखना होगा कि हमारे पास कितना कैश पड़ा है बैंक में हमारे पास कितना पैसा है या फिर क्या हमें कैश और बैंक दोनों को मिलाकर पेमिंट करना होगा अब सवाल ये है कि हम ये सब पता कहां से करेंगे बस इसी समस्या का समाधान है कैश और बैंक समरी तो आईए अब हम कैश और बैंक बोक ओपन कर लेते हैं अभी हम gateway of tele पर हैं, display more reports के लिए D प्रेस करें, अब account books के लिए A प्रेस करें, और cash and bank book के लिए C प्रेस करें ये देखिए, cash and bank summary आ रही है, इसमें right side में उपर company का नाम दिखाई पड़ रहा है, और उसके नीचे हमारी company में जो भी financial year चल रहा है, उसकी शुरुआत से लेकर, जिस date तक हमने काम किया है, वहां तक का period दिखाई दे रहा है ये देखिए इस summary में सपश्ट रूप से पता चल रहा है कि हमारे पास कितना cash है, कितने bank accounts है, किस bank account में कितने रुपे है, सारे bank accounts को मिला कर कुल कितने रुपे है और नीचे grand total में ये पता चल रहा है कि cash और सभी bank accounts को मिला कर हमारे पास कुल कितना रुपिया है तो इस तरह आपने देखा कि कोई भी payment करने से पहले हम इस summary से कितनी आसानी से पता कर सकते हैं कि हमारे पास cash और bank की क्या स्थिती है ध्यान रखें cash का balance हमेशा debit में ही आता है और हमारा जो पैसा बैंक में जमा होता है उसका balance भी debit में ही आता है हाँ यदि आपने bank से कोई loan या limit ली होगी तो उसका balance credit में आएगा आईए अब इस summary को और detail में देख लेते हैं अब यदि हम cash या किसी bank के माध्यम से हुए पुराने लिंदिन की जनकारी चाहते हैं तो हमें cash या उस bank के नाम पर जाकर enterprise करना होगा हम cash पर जाकर enterprise कर रहे हैं देखें यहाँ cash की मंतली समरी आ रही है जिसमें हर माह जो भी रुपिया आया है या गया है वो दिखाई पड़ रहा है जैसे कि अप्रेल माह में हमें 2,80,000 रुपे प्राप्त हुए हैं और 2,05,000 रुपे गये हैं और इसके बाद अप्रेल का closing balance 1,40,627 रुपे है जो की अगले माह carry forward हुआ है अब यदि हमें किसी माह की cash से संबंधित पूरी detail देखना हो तो उस पर जाकर enterprise करना होगा देखिए यहां cash से संबंधित वो सभी transactions दिखाई पड़ रहे हैं जो जुलाई माह में हुए हैं जो cash receive हुआ है वो debit side में और जो cash payment हमने किये हैं वो credit side में दिखाई पड़ रहे हैं यदि आप यहां दिखाई पड़ रहे किसी voucher की detail देखना चाहते हैं तो उस पर जाकर enterprise करें यह देखिए हमारे द्वारा select किया गया voucher open हो गया है अब यदि आप किसी और period का cash का ledger देखना चाहते हैं तो F2 प्रेस करके देख सकते हैं यदि आप यहीं से कोई दूसरा ledger open करना चाहते हैं तो F4 प्रेस करके देख सकते हैं वैसे हम ledger report के बारे में अपनी वीडियो नंबर 38 और 39 में detail में बता चुके हैं यदि आप tally में कुछ काम कर रहे हैं और उसे बंद किये बिना cash and bank summary देखना चाहते हैं तो go to की साहता से देख सकते हैं उसके लिए go to पर mouse से click करें या alter और जी प्रेस करें ये देखिए common reports में cash and bank book option दिखाई पड़ रहा है हम जब भी कोई माल बेशते हैं तो माल के साथ उसके bill का print भी देते हैं customer के लिए ये bill purchase का सबूत होता है और इसी के आधार पर customer अपने यहाँ purchase के entry करता है इसी तरह हम अपने record के लिए analysis करने के लिए या अन्य कई कारणों से अलग-अलग reports भी print करते हैं हमारी आज के जो वीडियो है वो इसी bill printing और report printing पर है telli company ने telli.arp9 के मकाबले telli prime में bill की printing या कह सकते हैं कि सभी vouchers की printing और बहुत सी reports की printing को बहुत आसान कर दिया है आए हम इनके बारे में step by step जनकारी आपको दे देते हैं समझने के लिए हमने एक sales voucher open कर लिया है देखिए यहाँ top menu bar में print का एक option दिया गया है इसकी विशिष्षता यह है कि इसकी सहायता से हम telli में कहीं भी काम करते हुए print option का उपयोग कर सकते हैं इसके लिए या तो हमें इस पर mouse से click करना होगा या alter के साथ P key को press करना होगा यह देखिए ऐसा करते ही तीन options दिखाई पड़ रहे हैं हम एक एक करके इन तीनों के बारे में बता देते हैं पहला है current यदि आपने कोई भी voucher या report open की हुई है जैसे कि यहाँ पर हमने excels voucher open किया है और हम इसका print लेना चाहते हैं तो यहाँ current जिसका shortcut R है उसे press करके ले सकते हैं यह देखे हम voucher printing screen पर आ गए हैं अब आप जो भी print करने जा रहे हैं जैसे कि कोई report या कोई voucher तो उससे संबंधित configuration के लिए C या F12 प्रेस करें यदि आप actually print करने के पहले यह देखना चाहते हैं कि print कैसा दिखाई देगा तो preview के लिए I प्रेस करें और यदि आप बिना preview देखे सीधे कागस पर printing करना चाहते हैं तो P प्रेस करें इन सभी के बारे में हम आगे और detail में समझाएंगी हमने जो sales voucher open किया था escape की प्रेस करके हम उससे बाहर आ गए हैं अब बात करते हैं दूसरे option others की उसके लिए हम print पर mouse से क्लिक कर रहे हैं यह देखिए पहले वाले तीनों options यहां भी दिखाई पड़ रहे हैं पर इसमें current option अभी enable नहीं है क्योंकि वो तभी enable होता है जब हमने कोई voucher या report open कर रखी हो अब बात करते हैं others की यदि आप tally में कहीं भी कुछ भी काम कर रहे हैं और किसी भी report का print लेना चाहते हैं तो सीधे वहीं से others की सहायता से ले सकते हैं हम इसका shortcut O press कर रहे हैं यह देखिए list of reports के अंतरगत multi account reports दिखाई पड़ रहा है और उसके नीचे कुछ reports के नाम आ रहे हैं यहां हम आपको बता दें कि multi account reports option केवल licensed tally में ही मिलता है यदि आप education version पर काम कर रहे हैं तो यह option उसमें नहीं मिलता है हम पूरी list of reports देखने के लिए show more पर फिर show inactive और उसके बाद expand all पर जाकर enter press कर रहे हैं show inactive से तातपर्य है list में वो topics भी दिखाई दें जिन पर अभी हमने इस company में काम नहीं किया है यह देखे सभी reports के नाम आ रहे हैं अब आप जिस report का print चाहते हैं उस पर जाकर enter press करें हमने कुछ दिन पहले आपको day book के बारे में बताया था तो आएए day book पर जाकर enter press करते हैं यह देखे day book के printing screen आ रही है हम इसमें कुछ configure कर लेते हैं उसके लिए c press करेंगे यह देखे लिस्ट of configuration आ रही है सबसे पहले show more पर जाकर enter press करें अब हम period change कर लेते हैं उसके लिए period पर जाकर enter press कर रहे हैं अब आप जिस period के report print करना चाहते हैं यहाँ पर वो period type करें और फिर enter press करें अब आपको जिस भी option को yes या no करना हो या कहीं कुछ changes करना हो तो down arrow से उस पर जाकर enter press करें हम day book के print में transactions की narrations भी लेना चाहते हैं इसलिए show narrations पर जाकर enter press करके इसे yes कर रहे हैं और इसी तरह print में हम inventory details भी लेना चाहते हैं इसलिए Show Inventory Details पर जाकर Enter Press करके इसे भी Yes कर रहे हैं। यदि आप इन सभी Options के बारे में अच्छे से जानना चाहते हैं तो इनके नाम अच्छे से पढ़ें और उसके बाद इनमें से एक-एक को Yes और No करके और जिनमें सब Options हैं उनमें भी एक-एक को सिलेक करके Try अवश्य करें। अब हमें इस Configuration में कुछ भी Change नहीं करना हैं तो हम इसे Screen को Ctrl और A प्रेस करके Save कर लेते हैं। यह देखिए हम वापस Print Screen पर आ गए हैं। अब Print Preview के लिए आई प्रेस कर रहे हैं। अब इसे Zoom कर लेते हैं। यह देखिए हमने जो Period Select किया था उसकी Day Book के Report आ रही है। और इसमें हमने Show Narrations और Show Inventory Details को Yes किया था। इसलिए यहां Narrations और Inventory Details भी दिखाई पड़ रही हैं। आई अब तीसरे Option Configuration को भी समझ लेते हैं। यहां आगे बढ़ने से पहले एक सवाल उठता है कि पहले भी जब हम Print Screen पर गए थे, तब वहां भी Configure Tap था और यहां भी Configuration Option है। तो इन में फर्क क्या है। पहले तो हम आपको यह समझा देते हैं। जब हम Current या Others किसे भी Option से Print करना चाहते हैं, तो इन दोनों के लिए यह Configuration Option Common है, यानि समान है। इसमें मुख्य रूप से Printing से संबंधित बहुत सी Settings एपलब्ध होती है। पर Print Screen पर आप जो Configure Tap देखते हैं, वो आप जो भी Report या Voucher प्रिंट करने जा रहे हैं। यह देखिए Configuration की पूरी लिस्ट आ रही है, आपको समझने में आसानी हो। इसलिए यहां हम आपको Day Book के Printing के समय हमने जो Configure Tap की सहायता से जो Configuration List ओपन की थी, वो भी दिखा रहे हैं। यह देखिए, दोनों में कुछ Options समान हैं, और कुछ अलग हैं। रिपोर्ट वाली Configuration List में रिपोर्ट का नाम और उससे संबंधित बहुत से Options हैं, जबकि दूसरी Configuration List में Printing और Advanced Configuration से संबंधित Options हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। यह देखिए, List of Configuration में अलग-अलग Headings दी हुई हैं, और उनके अंतरगत उनसे संबंधित बहुत से Options दिखाई पड़ रहे हैं। जैसे कि Printer Settings के अंतरगत कौन सा Print Format चाहिए, उसके लिए Print Format option दिया गया है। हम इस पर जाकर Enter Press कर रहे हैं। अब यहां से आप जो Format चाहें उससे Select कर सकते हैं। Paper का Type अभी Plain Paper है, यदि आप Pre-Printed Paper का उप्योग करना चाहते हैं तो इस पर जाकर Enter Press करें। हमें Plain Paper ही जाहिए तो हम फिर से Enter Press कर रहे हैं। Set Preview as Default को हम दूसरे पार्ट में समझेंगे। इसके बाद है Set Number of Copies for Printing Vouchers। हम इस पर जाकर Enter Press कर रहे हैं। देखिए यहां पर उन vouchers के नाम आ रहे हैं जिनने हम ज्यादतर प्रिंट करते हैं। जैसे कि हम Prior Cells Invoice की तीन कॉपीज प्रिंट करते हैं। एक अपने लिए, एक माल के साथ ट्रांसपोर्ट पर देने के लिए और एक सीधे कस्टमर को भेजने के लिए। तो यहां पर हम तीन टाइप कर देंगे और इस स्क्रीन को सेव कर लेंगे। ऐसा करने से जब भी हम Cells Invoice प्रिंट करेंगे तो उसकी सीधे तीन कॉपीज ही प्रिंट होंगी यानि हमें तीन बार प्रिंट कमांड नहीं देनी होगी। अब बात करते हैं कमपनी डिटेल्स की। इसके बारे में हम आपको अलग वीडियो में बताएंगे। इसके नीचे है शो कमपनी नेम और शो कमपनी अड्रेस जो की यस किया हुआ है। और इसके बाद है शो फोन नमबर और शो वेबसाइट। यदि आप चाहते हैं कि आप जो भी प्रिंटिंग करें उस पर आपका फोन नमबर या वेबसाइट का नाम भी दिखाई पड़े। तो आप इन्हें एंटर प्रेस करते हुए यस कर सकते हैं। पर ध्यान रखें ये तभी दिखाई पड़ेंगे जब आपने अपनी कंपनी बनाते समय वहाँ पर इनकी डीटेल्स दी होगी। अब इस स्क्रीन को कंट्रोल और एक इस को प्रेस करकी सेव कर लेते हैं। आई अब वापस अदर्स की सहायता से डे बुक ओपन कर लेते हैं। ये देखिए अब यहाँ उपर कंपनी नेम और अड्रेस के बाद कॉंटिक नंबर और वेबसाइट का नाम भी दिखाई दे रहा है। यहाँ हमने एक सेल्स वाउचर ओपन कर लिया है। हम इसे प्रिंट करना चाहते हैं। तो या तो आल्टर और पी प्रेस करें। और उसके बाद आर प्रेस करें। या सीधे कंट्रोल और पी प्रेस कर दें। यह देखें यहाँ पर तीन ओप्शन्स दिखाई पड़ रहे हैं जिसमें प्रिंट सिलेक्टेड है। यदि आप एंटर प्रेस करेंगे तो बिल की प्रिंटिंग शुरू हो जाएगी। पर कई बार जब हम सीधे प्रिंट कमांड दे देते हैं तो एक दिक्कत आती है। बिल के प्रिंट हो जाने पर हमें पता चलता है कि इसमें कुछ गलती रह गई है और ऐसी स्थिति में हमें उस गलती को ठीक करके दूसरा प्रिंट निकालना होता है। इसका समाधान ये है कि हम पहले प्रिव्यू देख लें और कोई गलती हो तो उसे ठीक कर लें फिर प्रिंट निकालें। इसी तरह कई बार ऐसा भी होता है कि हम सीधे कोई बिल प्रिंट कर लेते हैं और बाद में पता चलता है कि बिल तो कई पेज़ेज में प्रिंट हो गया है। पर हम अकसर प्रिव्यू देखना भूल जाते हैं और ऐसी गलती कर बैखते हैं। अब इस स्क्रीन को एकसप्ट कर लेते हैं और वापस सेल्स वाउचर पर चलते हैं। अब फिर से प्रिंट के लिए कंट्रोल और पी प्रेस कर रहे हैं। ये देखिए पहले प्रिंट सिलेक्टेड था जबकि अब प्रिव्यू सिलेक्टेड है। अब यदि हम इंटर प्रेस करेंगे तो डारेक्ट प्रिंट नहीं होगा बलकि प्रिव्यू दिखाई पड़ेगा। हम इंटर प्रेस कर रहे हैं। ये देखिए ये बिल 9 पेज का है। अब इस बिल को कम पेजिस पर कैसे प्रिंट कर सकते हैं ये थोड़ा सा ट्राइ करके देख लेते हैं। आप यहाँ पर कंसाइनी और नीचे बायर लिखा देख रहे हैं। कई बार ऐसा होता है कि जब हम अपनी किसी कस्टमर यानी बायर को माल बेशते हैं और उसके कहने पर माल उसकी दुकान पर ना भेशते हुए। किसी अन्य व्यापारी के यहां भेशते हैं। तो ऐसी स्थिति में हम जिसे माल भेशते हैं उसका नाम कंसाइनी में आता है। अब जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं कि कंसाइनी और बायर दोनों में एक ही नाम और अड्रेस आ रहे हैं। इसका कारण यह है कि हमने जिसे माल भेचा है माल उसी की दुकान पर भेचा है। तो हम बिल में से कंसाइनी को हटा सकते हैं। इसके लिए हम वापस पीछे जाकर C प्रेस करेंगे और सर्च पार में टाइप करेंगे कंसाइनी। यह देखिए शो कंसाइनी डिटेल्स का ओप्शन आ रहा है जो की यस किया हुआ है। हम इसे एंटर प्रेस करके नो कर देते हैं। यहां पर आप देख सकते हैं पार्टी डिटेल्स में और भी कई ओप्शन्स हैं। आप अपनी जरूरत के हिसाब से इन में भी चिंजिस कर सकते हैं। चलिए अब प्रिव्यू देख लेते हैं। यह देखिए एक अंसाइनी वाला बॉक्स यहां से चला गया है। और अब यहां पर नीचे पेजिस की संख्या भी नौ से घटकर साथ रह गई है। चलिए कुछ और चिंजिस करके देखते हैं। हमारी इस कंपनी में हमने गोडाउंस बनाय हुए हैं। इसलिए इस बिल में हमने जस गोडाउंसे माल डिलीवर किया है, स्टॉक आइटम के साथ उस गोडाउं का नाम भी आ रहा है। हमारे हिसाब से हम कस्टमर को जो बिल देने वाले हैं, उसमें हमें गोडाउं का नाम देने की जरुरत नहीं है। तो हम वापस कॉन्फिगर पर चलते हैं। और सर्च बार में टाइप करेंगे गोडाउं। अब इस शो गोडाउं नेम वाले आप्शन पर जाकर इसे नो कर देंगे। अब हम एक बार पूरी लिस्ट चेक कर लेते हैं। कि क्या हमें कुछ और भी चिंजिस करना है। यह देखिए कंपनी डिटेल्स में एक आप्शन है शो बैंक डिटेल्स। यदि हम बिल पर ही अपने बैंक की डिटेल्स दे दें तो कस्टमर को सीधे बैंक में पैमें ट्रांसफर करने में आसानी होती है। इसको यस कर देते हैं और डाउन एरो से नीचे चलते हैं। यहाँ पर हमें अपनी बैंक का नाम देना होगा हम एंटरप्रेस कर रहे हैं। हमारे दो बैंक में अकाउंट हैं तो हम इन में से अपनी हिसाब से किसी भी एक को सेलेक कर सकते हैं। हम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पर जाकर एंटरप्रेस कर रहे हैं। यह देखें यहाँ पर बैंक का नाम आ गया है। इसके नीचे है शो अकाउंट होल्डर्स नेम। यदि यह उप्शन यस है तो ठीक। और यदि नो है तो इसे यस कर दें। ऐसा करने पर ही हमारी बैंक डिटेल्स के ऊपर हमारा कम्पनीज बैंक डिटेल्स में अकाउंट होल्डर का नाम दिखाई पड़ेगा। यहाँ पर एक खास बात ध्यान रखें, बैंक डिटेल्स बिल में तभी दिखाई पड़ेंगी, जब आपने बैंक का लेजर बनाते समय उसमें पूरी बैंक डिटेल्स दी होंगी चलिए अब फिर से प्रिव्यू देख लेते हैं यह देखिए शो गो डाउन आप्शन को नो करने से अब बिल साथ की जगह केवल चार पेजिस का हो गया है और आखरी पेज पर बैंक की डिटेल भी दिखाई पड़ रही है टेली प्राइम में एक नया ओप्शन अप्टिमाईज प्रिंटिंग टु सेव पेपर यह आया है इसे भी समझ लेते हैं जैसा कि आप सेव पेपर नाम से ही समझ गए होंगे इससे प्रिंटिंग के समय पेपर की बचत होगी इसके लिए हम वापस कॉन्फिगरेशन पर जाएंगे यहाँ पर शो मोर पर एंटर प्रेस करेंगे अब लिस्ट में नीचे जाएंगे यह देखें यह ओप्शन होता है हमारे हैडर इंफोमेशन में इसके लिए या तो आपको आप्टिमाईज प्रिंटिंग टु सेव पेपर पर जाकर एंटर प्रेस करना होगा या सर्च बार में सेव पेपर के लिए सेव टाइप करना होगा अब एंटर प्रेस करें यह देखें यह ओप्शन एनेबल हो गया है इसके बाद इसी के नीचे choose details to show second page onwards option है इसका उप्योग समझने के लिए हम आपको अभी जो print preview हमने देखा था उसे side में बता रहे हैं यह देखिए इस preview में चारों pages पर एक जैसी company details आ रही है यदि आप चाहते हैं कि company details सिर्फ पहले page पर दिखाई दे और दूसरे page पर सीधे items के नाम आ जाएं तो उसके लिए हम इस option को yes कर देंगे यह देखिए एक नई screen आ गई है इसमें से हमें किवल उन्ही options को yes रखना है जिने हम बागी के pages पर भी print करना चाहते हैं हम यहाँ सभी options को no कर रहे हैं अब control A से इस screen को accept कर लेते हैं और फिर से preview देख लेते हैं यह देखिए पहले जो चार pages थे अब वो केवल दो ही रह गए हैं पहले page पर हमारी पूरी company details आ रही है पर दूसरे page पर सीधे items के नाम आ रहे हैं अगर आप चाहें तो यहाँ से page की margin भी set कर सकते हैं दोस्तो इस वीडियो में हमने आपको basic printing के बारे में बता दिया है अब आप अपनी जरूरत के हिसाब से इन options को उप्योग करके देख सकते हैं कई बार आपके CA या auditor आप से आपके सारे sales bill के print पांगते हैं या कई बार ऐसा भी होता है कि हम अपने customers को तो माल के साथ sales bill दे देते हैं पर उस समय अपने record के लिए हम उन bills का print नहीं निकालते हैं और फिर हर मा के या पूरे साल के आखिर में इकठे sales bills के print निकालते हैं आप सवाल ये है कि क्या हमें सारे bills के print एक एक करके निकालने होंगे तो इसके लिए आपको चिंता करने की कोई आवशक्ता नहीं है Tally ने एक option दिया है multi voucher printing इसके द्वारा आप sales, purchase, receipt, payment इत्यादी में से किसी भी एक प्रकार के voucher के सारे print एक ही बार में निकाल सकते हैं तो चलिए इसके बारे में समझ लेते हैं अभी हम gateway of Tally पर हैं यहां उपर आप top menu बार में print option देख रहे हैं हम इसका shortcut alter और P प्रेस कर रहे हैं ध्यान रखें ये option Tally में काम करते समय हर जगह पर मिलता है यानि आप Tally में कहीं भी किसी भी काम के बीच इसकी सायता से print निकाल सकते हैं यहां पर हम आपको ये बताना चाहेंगे कि यहां दिखाई दे रहे तीनो options के बारे में हम अपनी पिछली दो वीडियो में detail में बता चुके हैं अभी हम others के लिए O प्रेस करेंगे ये देखें multi account report के अंतरगत कुछ reports के नाम दिखाई पड़ रहे हैं एक बात का ध्यान रखें multi account report option education version में दिखाई नहीं पड़ता ये सिर्फ Tally के licensed version में ही मिलता है हम multi voucher option पर जाकर एंटर प्रेस कर रहे हैं ये देखें print window आ गई है टाइटल में आप payment voucher लिखा देख रहे हैं ध्यान रखें यहाँ पर किसी भी voucher का नाम हो सकता है आप इसे अपनी जरुरत के अनुसार बदल सकते हैं उसके लिए print window को configure करना होगा configure करने के लिए C प्रेस करें अब पूरी configuration list के लिए show more पर जाकर enter प्रेस करें लिस्ट में सबसे उपर है voucher type हम उस पर जाकर enter प्रेस कर रहे हैं अब name of voucher type के आगे जो voucher का नाम लिखा है उसे delete key की साहता से हटा देते हैं देखे ऐसा करते ही list of voucher types आ गई है जिसमें सभी vouchers के नाम दिखाई पड़ रहे हैं ध्यान रखें लिस्ट में दिखाई दे रहे सभी vouchers जैसे credit note, debit note, purchase, receipt, इत्यादी सभी के print निकालने का तरीका एक जैसा ही है हम sales voucher का print निकालना बता रहे हैं ठीक उसी तरह आप किसी भी voucher के print निकाल सकते हैं sales voucher का print निकालने के लिए हम sales पर जाकर enterpress कर रहे हैं इसके बाद हम down arrow से period पर जाकर enterpress कर रहे हैं यहाँ पर आप ज़स्भी period के print चाहते हैं जैसे किसी मा का, साल का या अन्य किसी period का तो वो type कर दें और enterpress करें यदि आप यहाँ दिखाई दे रहें किसी अन्य option में भी कोई changes करना चाहते हैं तो उस पर जाकर कर सकते हैं हमको कोई और changes नहीं करना हैं इसलिए हम control और A से इस screen को accept कर रहे हैं यह देखें print window पर हमने voucher type और period में जो changes किये थे वो यहाँ भी दिखाई पड़ रहे हैं हम print के पहले preview देखना चाहते हैं तो उसके लिए I press कर रहे हैं अब यह देखिए जैसे जैसे हम down arrow press कर रहे हैं अगला bill number दिखाई पड़ रहा है यानि हमने जो period लिया है उसमें जितने भी bills हैं वो सभी दिखाई पड़ रहे हैं यह अब escape की press करके हम वापस print window पर आ गए हैं अब यदे आप सभी bill का print निकालना चाहते हैं तो P press करें ऐसा करते ही सभी bill print हो जाएंगे हम आपको तीन चोटे चोटे options समझा रहे हैं पहला है all ledger accounts यदि केसी कारण से आप अपने सभी ledgers की report को एक साथ देखना चाहते हैं या वर्ष के अंत में आप अपने record के लिए सभी ledgers का print निकालना चाहते हैं तो ये काम आप all ledger accounts की साहता से कर सकते हैं दूसरा है one ledger account जब आपका कोई customer उसके और आपके बीच हुए transactions की जानकारी मांगता है तो उसके लिए आपको उसके ledger का print निकाल कर उसे देना होता है और ये काम आप one ledger account की साहता से कर सकते हैं तीसरा है group of accounts कई बार अपनी वसूली के लिए या अपनी customers से इसाब confirm करने के लिए अपनी लेंदारी यानी century data's group के सभी ledgers की report के print निकालने की जरूरत होती है तो ये काम आप group of accounts की साहता से कर सकते हैं आये देखते हैं कि ये सभी काम किस तरीके से किया जाते हैं अभे हम gateway of tally पर हैं यहां उपर top menu bar में आप print option देख रहे हैं ध्यान रखें ये option tally में काम करते हुए सभी इस्थानों पर मिलता है यानि आप tally में कहीं भी किसी भी काम के बीच इसकी साहता से print निकाल सकते हैं हम इसका shortcut alter और p press कर रहे हैं यहां पर हम आपको बताना चाहेंगे कि यहां दिखाई दे रहे तीनों options के बारे में हम पिछली दो videos में detail में बता चुके हैं यहां हम others के लिए O press करेंगे यह देखे multi account reports के अंतरगयत कुछ reports के नाम दिखाई पड़ रहे हैं इन में से आज हम इन तीन options पर काम करने वाले हैं यहां पर हम आपको एक खास बात बता दें कि multi account reports option tally के educational version में दिखाई नहीं पड़ता यह सिर्फ licensed version में ही मिलता है चलिए अब इन options को एक एक करके समझ लेते हैं पहला है all ledger accounts यदि आप अपने सभी ledgers की report एक साथ देखना चाहते हैं या उनका print एक साथ निखालना चाहते हैं तो यह option selected है हम enter press कर रहे हैं यह देखे print window आ रही है आगे बढ़ने से पहले हमें इसमें कुछ configuration करना होगा उसके लिए हम C press कर रहे हैं यहां show more पर जाकर enter press करें यह देखे पुरी configuration list आ रही है इसमें आपको जो भी changes करना हो आप down arrow से उस पर जाकर enter press करके कर सकते हैं सबसे पहले हम period पर जाकर enter press कर रहे हैं अब यहां पर वो पीरियर टाइप करेंगे जिस पीरियर के सभी लेजर्स के प्रिंट निकालने हो। हम पिछले फाइनेंशियल एर का पीरियर टाइप करके एंटरप्रेस कर रहे हैं। इसके बाद प्रिंट में जो भी दिखाना हो उसे यस करना होगा और जो नहीं दिखाना हो उसे नो रहने दें। शो नरेशन को यस करने के लिए हम उस पर जाकर एंटरप्रेस कर रहे हैं। फॉर्मेट ओफ रिपोर्ट को एंटरप्रेस करके डीटेल्ट कर रहे हैं। Show Inventory Details को Yes कर रहे हैं देखे यहाँ एक option है Start Each Account on a Fresh Page यदि आप इसे Yes रहने देंगे तो किसी भी ledger का print समाप्त होने पर दूसरे ledger का print अगले page से शुरू होगा कहने का मितलब यह है कि हर ledger का print नए page से शुरू होगा अब यदि आप चाहते हैं कि किसी भी ledger की printing के बाद दूसरे ledger की printing भी उसी page से शुरू हो जाए तो आप इसे No कर दें ऐसा करने से printing में लगने वाले page कम हो जाएंगे हम इसे No कर रहे हैं अब यहाँ पर एक option है print index page also यानि index page भी print करें कहने का मतलब यह हुआ कि आप जो ledgers के print निकाल रहे हैं क्या आप उनका index भी चाहते हैं अगर हाँ तो इसे Yes रहने दें इसके नीचे है title यदि आप report की शुरूआत में कोई title देना चाहते हैं जैसे हम लिखना चाहते हैं customer is always right तो हमने title पर जाकर enter press किया और जो title देना है वो type कर दिया फिर enter press करके आगे बढ़ जाएंगे यदि आप चाहें तो यहां से subtitle भी बदल सकते हैं हम यही रहने दे रहे हैं और enter press करके आगे बढ़ रहे हैं इसी तरह आप अपनी जरूरत के अनुसार और भी कोई changes करना चाहें तो कर सकते हैं यहां पर हमारा आपसे निवेदन है list of configuration के सभी option को अच्छे से समझने के लिए yes, no करके और यदि किसी option में कोई sub options भी हैं तो उन्हें भी एक एक करके try जरूर करें हमें अब कोई changes नहीं करना हैं तो अब हम इस screen को accept कर लेते हैं और एक बार preview देख लेते हैं उसके लिए eye press कर रहे हैं अब इसे zoom कर लेते हैं यह देखे हमने जो period लेया था उसकी पूरी report आ रही है हमने title में जो नाम दिया था वो यहां दिखाई पढ़ रहा है सभी layers alphabetically यानि ABCD के क्रम में आ रही है एक ledger की समाप्त होने पर उसी page पर दूसरा ledger शुरू हो रहा है यानि यदि आप print करेंगे तो दूसरे ledger की printing नए page से नहीं होगी साथ ही आप देख रहे हैं इसमें narrations और inventory की details भी आ रही है यदि आप सिर्फ अपने सभी ledgers की report को एक साथ देख कर कुछ study करना चाहते हैं तो इस preview की साहता से कर सकते हैं और यदि आप सभी ledgers का print लेना चाहते हैं तो दो बार escape की press करें फिर P press करें अभी हम इसका print नहीं लेना चाहते बलकि इसका index देखना चाहते हैं तो उसके लिए एक पार और escape की press कर रहे हैं ये देखें index दिखाई पड़ रहा है इस index page का फाइदा ये है कि हम इसकी साहता से ये आसानी से पता कर सकते हैं कि कौन सा ledger किस page पर है याद रखी सभी ledgers की printing के बाद index page प्रिंट होता है आई अब बात करते हैं one ledger account की उसके लिए पहले alter और P press करें अब O press करें अब यहाँ दिखाई पड़ रहे one ledger account पर जाकर enter press करें लिस्ट of ledgers आ रही है अब आप जिस ledger का print चाहते हैं सर्च बार में उसका नाम टाइप करें और फिर enter press करें ऐसा करते ही print window आएगी यहाँ से आप पहले बताए अनुसार configure कर सकते हैं और फिर print निकाल सकते हैं चले अब तीसरा option group of accounts देख लेते हैं हम group of accounts पर जाकर enter press कर रहे हैं यह देखिए list of groups आ रही है इसमें से आप कोई भी group select करके उसके अंतरगत बने ledgers के print निकाल सकते हैं इसके अंतरगत हमें मुख्य रूप से अपनी वस्रूली या customer से confirm करने के लिए अपनी लेंदारी यानि की sundry data's group के सभी ledgers के एक साथ print निकालने की जरुरत पड़ती है हम search bar में type कर रहे हैं sundry data's और enter press कर रहे हैं यह देखिए print window आ रही है इसे configure करने के लिए c press कर रहे हैं इस configuration list में से हम सभी मुख्य बातों के बारे में आपको पहले समझा चुके हैं यदि आप सिर्फ वसूली के अदेश इसे print लेना चाहते हैं तो पहले बताए अनुसार configure करके print ले सकते हैं और यदि आप parties से confirm करने के लिए print लेना चाहते हैं तो उसके लिए पहले configure कर लेते हैं पहले period change कर लें इसके बाद है report type हम इस पर जाकर enterprise कर रहे हैं और यहां से confirmation of account ले रहे हैं show narration को yes कर रहे हैं format of report को detailed कर रहे हैं और show mode of payment को yes कर रहे हैं अब हम provide confirmation statement पर जाकर enterprise कर रहे हैं यह देखे report details आ रही हैं इसमें यदि आप कुछ changes करना चाहते हैं तो कर सकते हैं यहां आप जो भी लिखेंगे वो confirmation of account प्रिंट करने पर उसमें लिखा दिखाई देगा हमें कोई changes नहीं करना है तो हम escape की से वापस पीछे चलते हैं title और subtitle में यदि आप कुछ देना चाहें तो दे सकते हैं party details में आप अपनी जरूरत के अनुसार changes कर सकते हैं और सबसे आखिर में है number of copies आपको जितनी copies प्रिंट करने की जरूरत है वो यहां type कर दें हम दो type कर रहे हैं ऐसा करने से हमें एक ही बार में सभी प्रिंट की दो-दो copies मिल जाएंगी सभी changes के बाद हम इस print configuration को accept कर लेते हैं अब print करने से पहले preview देखने के लिए i press करें और zoom करें स्क्रोल करके हम देख सकते हैं कि सभी confirmation of account प्रिंट करने पर किस तरह के दिखाई पड़ेंगे अब यदि आप print करना चाहते हैं तो दो बार skip की प्रेस करके print के लिए P प्रेस करें प्रेस करें